सो हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवम द्विवेदी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji। आ चुके हैं एक बार फिर से आप सभी का paper same to same match कराने। मेरे प्यारे बच्चों, यह है हमारी UP board special class 2024 board exam के लिए और आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं samajik vigyan के महा मैराथन। आप लोग मेरी आवाज सुन रहे होंगे, आज हमारी आवाज में थोड़ा जोर ज्यादा है और इस जोर का कारण आपका आर्ट का पेपर है, क्योंकि आपने आर्ट के पेपर में जो तबाही मचाई है उसके बाद हलचल और बढ़ गई है हमारे दिल में, आपके दिल में और बहुत सारे लोगों के दिल में। तो ये जो हलचल बढ़ी है, इस हलचल को और बढ़ाने और पूरी इस क्लास में पूरा का पूरा पेपर कल वाला मैच कराने के लिए गुरुजी एक बार फिर आप सभी के सामने हाजिर हैं। आज की इस क्लास में क्या होगा उसके पहले हम आपको कुछ छोटी-छोटी चीजें बताएंगे, लेकिन कुछ बच्चे नए हैं, उन्हें एक बात और भी बतानी है। जैसे आप लोगों ने कहा था कि गुरुजी क्या एक अं-, एक आर्ट का पेपर मॉडल पेपर भारी होगा, तो आपने देखा ना कि वही एक आर्ट का मॉडल पेपर हम लोगों का भारी हो गया और उसी मॉडल पेपर से जो 20 क्वेश्चन कराए थे घुमा फिरा के वही क्वेश्चन आ गए। कुछ क्वेश्चन हमने मुंह से बोल के बताए थे, वो सारे के सारे आए, लेकिन पेपर ओवरऑल आपका बहुत बेहतरीन हुआ, जिसकी खुशी हमें भी है, आपको भी है और हमें कुछ ज्यादा ही है। ठीक है, तो चले बच्चों आज के अपनी इस प्यारी सी क्लास को करते हैं स्टार्ट, क्योंकि आर्ट गया है बीत, अब बारी है samajik vigyan की और समय बिल्कुल है नहीं। और क्या फ्लो होगा आज हमारी क्लास का और हम क्या चीजें करेंगे, चलिए शुरू करते हैं। ठीक है मुन्ना, स्टार्ट किया जाए फटाफट। मैम कितने सारे बच्चे आ गए हमारी क्लास में? बहुत ही बढ़िया, लगभग साढ़े तीन हजार बच्चे अभी लाइव हो चुके हैं, धीरे धीरे बढ़ जाएंगे, संख्या दस हजार क्रॉस होगी, हमें पूरा यकीन है। ठीक है, स्टार्ट किया जाए। चलो भाई देखो, सबसे पहले बता दें कि एक छोटी सी लाइन आपके लिए हम लिखकर लेकर आए हैं, जरा ध्यान से सुनना कि अगर आपने एक बार ठान लिया, अगर आपने एक बार ठान लिया कि आपको जीतना है तो आपको कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि आपने क्या कर लिया है, ठान लिया है। और आपने भी अगर ठान लिया कि आज की ये क्लास पूरी देख के जाएंगे तो आपको कल पेपर के बाद खुश होने से कोई रोक नहीं सकता है, है ना। फिर क्या है कि आपको कोई रोक नहीं सकता है, चाहे वो ओलंपिक की दौड़ हो या हो जिंदगी की। कि अगर आपने एक बार ठान लिया कि आपको जीतना है तो आपको कोई रोक नहीं सकता, वो चाहे ओलंपिक की दौड़ हो या फिर जिंदगी की, आप जीतोगे जरूर।
चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। क्या होगा हमारी क्लास का फ्लो, उसको बताने से पहले बता दें कि इतिहास और मानचित्र के दो स्पेशल वीडियो आपको दिए गए थे, उम्मीद है आपने देख लिए होंगे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। उसके बाद एक मॉडल पेपर ये वाला और 200 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको दिए गए थे, तो ये भी आपने देख लिए होंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। इसके बाद लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय टॉप 20 क्वेश्चन आपने देख लिए होंगे, ऐसा हमें उम्मीद है। अब हम आज की इस क्लास में क्या करेंगे वो बताते हैं। देखो मुन्ना ध्यान से समझना, आज मैं लेकर आया हूं 41, not 40, 41 short and short and long हमारे क्वेश्चंस विथ द सॉल्यूशन। यानी कि मैं 40 ऐसे प्रश्नों को पूरी किताब से छांट कर आप सभी के लिए लेकर आया हूं, सॉरी इकतालीस, इकतालीस ऐसे क्वेश्चंस लेकर आया हूं जिनसे आपका 4 नंबर का और 6 नंबर का पेपर बनेगा। और यह गारंटी है कि जो 70 नंबर का पेपर आपका बनेगा, और सम, आपको पता है ना कि उसमें ऑप्शंस भी आते हैं कि एक को छोड़ना होता है, एक को करना होता है, है ना। तो samajik vigyan के पेपर में बहुत बढ़िया होता है, ऑप्शन होता है हर क्वेश्चन में कि आप इसको करो या दूसरे को करो, क्योंकि सिलेबस बहुत ज्यादा है, क्वेश्चन कम आता है। 8 क्वेश्चन आएगा, पता है ना आपको, 16 आएगा, 8 करना होगा। मैं दावे के साथ कहता हूं कि इन 40 क्वेश्चंस में से आपके वो आठों क्वेश्चन जो आपको 50 नंबर दिलाएंगे वो पूरे के पूरे आएंगे। वो पूरे के पूरे आठों क्वेश्चन इस 41 क्वेश्चंस में से आएंगे। किसको किसको ये बात लगता है कि 41 में से मैच करेगा? मैं 16 की बात नहीं कर रहा हूं, 16 16 भी मैच हो सकता है, बट 41 की गारंटी है मुन्ना, सॉरी 8 की गारंटी है इन 41 में से। क्यों? क्योंकि 8 ही तो कर रहे हैं और 8 की मैं गारंटी ले रहा हूं कि 8 आपको आएंगे और 8 आप कर ले जाओगे, ठीक है। अच्छा, और गुरुजी क्या लाए हो? उसके बाद इतिहास के बहुविकल्पी को छोड़कर 70 ऐसे बहुविकल्पी जिससे आपका इतिहास को छोड़कर बाकी का सारा बहुविकल्पी हो जाएगा, यानी कि 70 MCQ मैं लेकर आया हूं और 100 MCQ मैं हिस्ट्री का भी अलग से लेकर आया हूं जो मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। तो वो हिस्ट्री का मैं लेकर आया हूं, तो वो मैं आपको कराऊंगा, ठीक है मुन्ना। तो 70 MCQ वो करेंगे, 100 वाले ये करेंगे हिस्ट्री के, लेकिन ये करेंगे लास्ट में। पहले काम करेंगे हम ये 70 MCQ करेंगे, फिर 40 में से एटलीस्ट हम 25 क्वेश्चंस को करेंगे पहले, फिर 16 को रोकेंगे, फिर हम ये करेंगे, फिर वो 16 करेंगे, ताकि क्लास का फ्लो बराबर बना रहे, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे और अपनी प्यारी सी क्लास को करते हैं स्टार्ट। और 7 बजे बच्चों की संख्या ज्यादा हो जाएगी क्योंकि मोस्टली हमारी क्लास 7 बजे होती है, लेकिन ये लंबी क्लास चल रही थी तो इसलिए हमने थोड़ा देर तक आप पहले से स्टार्ट कर लिया। चलो।
पांच हजार प्लस बच्चे। चलो भाई सभी लोग शेयर कर देना दोस्तों के साथ, आज रिकॉर्ड टूटना चाहिए। क्लास खत्म होते होते पंद्रह हजार से ज्यादा बच्चे इस वीडियो को लाइक कर चुके होने चाहिए। वैसे बहुत कम बताया है, एक बार मैम की क्लास में क्लास खत्म होने पे चालीस हजार हो गया था, तो वो रिकॉर्ड तो हम कभी जिंदगी में ना तोड़ पाएंगे। चलो बच्चों, अगला पहला क्वेश्चन हमारी नजरों के सामने है कि संसाधनों का विकास निम्न में से किस पर निर्भर करता है, है ना, कि उस उनकी संभवता पर, यानी कि उनकी संभावना कितनी है आगे की, उनकी प्रौद्योगिकी पर, या फिर ए और बी दोनों, या इनमें से कोई नहीं। यानी कि आगे वो कितना मिलेंगे संसाधन, उस पर उनका जो है निर्भर करेगा विकास, या फिर उनकी उसकी प्रौद्योगिकी पर निर्भर करेगा, या इनमें से दोनों निर्भर करेगा, या इनमें से कोई भी नहीं। क्या कर रहे हैं मैम बच्चे मेरे आंसर? मोस्टली बच्चे इसका आंसर सी कर रहे हैं। तो जब बच्चे सी कर रहे हैं तो गुरुजी कैसे गलत हो सकते हैं? क्योंकि भैया देखो, अगर संसाधनों का जो विकास है उसके निर्भर होने की बात करें तो उनकी भविष्य में क्या संभवन संभावना है कि वो हमको मिलेंगे कि नहीं, इस पर तो निर्भर करेगा, और उनकी प्रौद्योगिकी पर भी तो निर्भर करेगा, दोनों पर निर्भर करेगा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी आंसर हो जाएगा। चलें आगे अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भूमि एक कैसा संसाधन है, ये दो हज़ार बीस के हैं। और एक बात मुन्ना बता देते हैं, ये जितने भी प्रश्न लाया हूं, एक भी प्रश्न ऐस, एक प्रश्न ऐसा है, सिर्फ एक है, मैं गलत नहीं कहूंगा, एक ऐसा है जो अभी तक नहीं पूछा गया है। बाकी सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो हर दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार अठारह, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार ऐसे ही पूछे गए हैं, सोलह वगैरह वगैरह में। ठीक, तो बच्चों एक ही ऐसा क्वेश्चन है जो आज तक नहीं पूछा गया, हो सकता है वो चौबीस में पूछा जाए, वो लेके आया हूं मैं। चलो, भूमि एक कैसा संसाधन है? प्राकृतिक है मुन्ना, या फिर मानव निर्मित है, या फिर सौर ऊर्जा से निर्मित है, या इनमें से कोई नहीं? तो सभी को पता है ना कि सौर ऊर्जा से तो नहीं निर्मित है ना हमारा भूमि, या फिर हमारा मानव मानव ने बनाया है भूमि को, नहीं तो भाई, तो इसका मतलब है मानव तो खुद ही भूमि से घर बना रहा है। तो भैया क्या हो जाएगा, ये हमारा करेक्ट नहीं होगा। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए उत्तर हमारा करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आपको कल क्लास में मिलेंगे। और मेरी बात गौर से सुनना, आज की इस क्लास में एक उद्देश्य याद रखना, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना मुन्ना। हमारी इस क्लास का उद्देश्य यानी हमारी इस क्लास का ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि हम क्वेश्चंस को समझ के जाएंगे, रट के नहीं, चाहे वो शॉर्ट हो चाहे वो लॉन्ग हो। और हम किसको पकड़ेंगे, हमारा उद्देश्य जो होगा वो होगा हम कीवर्ड्स को पकड़ेंगे, यानी कि हम गुरुजी के गुरुजी कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं, कैसे हम, जैसे हमने कहा भूमि एक संसाधन है, तो अभी जब हम शॉर्ट क्वेश्चंस पे जाएंगे तो एक बात का मुन्ना ध्यान रखना कि गुरुजी कैसे कीवर्ड्स का जो है उपयोग कर रहे हैं। मान लो आ जाए कि बहुउद्देशीय परियोजना, नदी घाटी परियोजना, तो मैं ऐसे बता दूंगा इसको कि भैया ऐसे आ जाए तो बना के लिख देना ऐसे, बस आप उन कीवर्ड्स पे ध्यान रखना। अगले क्वेश्चन पे चलें क्या? चलो अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा अजैवीय संसाधन है?
अब जैवी और अजैवी तो आपको पता होगा, है ना, जैवी और अजैवी। तो यहां पे हमारे पास क्या है, चट्टाने, पशु, पौधे, मछलियां। हमसे अजैवी पूछा है। तो बच्चे देखो, मछलियां, पौधे, पशु, ये जो हैं हमारे कौन से संसाधन हैं, ये हमारे जैवी संसाधन हैं। कौन से हैं, ये हमारे जैवी संसाधन हैं। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पेपर में आ सकता है कि आप जैवी संसाधन कौन सा है, तो याद रखिएगा पशु, पौधे, मछलियां जीवित हैं। उसके बाद चट्टाने, ये हमारा अजैव है। ये क्या है, अजैव संसाधन है। बोलो क्लियर, क्लियर है इतनी बात? मुझे नहीं लगता कि आपको कोई समस्या होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा, चट्टाने। और मैम मेरे बच्चे क्या कर रहे हैं आंसर ए ऑप्शन कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। देखो आपका काम है वीडियो को लाइक करके दोस्तों को बुला लेना, बता देना कि गुरुजी पेपर पढ़ा रहे हैं कल वाला, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है बच्चों हमारे पास कि ज्वारी ऊर्जा। अब यहां पे तीन है, फिर उसके बाद ये चार है, फिर अच्छा ये क्वेश्चन नंबर ओ सब में वन वन रह गया है भाई मेरे से बाय मिस्टेक, पर कोई बात नहीं, इतना मेहनत किया पर नंबर बच्चों मिस्टेक रह गई, कोई बात नहीं है ना, चलेगा। ज्वारी ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन है? क्वेश्चन नंबर है चार। कौन सा क्वेश्चन नंबर है? चार नंबर है कि ज्वारी ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन है। तो पोल में नंबर डाल के मिलेगा, ठीक है। ज्वारी ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन है? पुनः पूर्ति योग्य, अजैव या फिर मानवकृत या फिर अचक्रीय। ज्वारी ऊर्जा किस प्रकार का है? मैम बच्चे आंसर क्या कर रहे हैं चौथे क्वेश्चन में? जी बहुत ही बढ़िया, ए ऑप्शन कर रहे हो सारे बच्चे, सही बात है। क्या होगा? पुनः पूर्ति योग्य, है ना, यानी कि क्या हो सकता है, जो ज्वारी ऊर्जा है ना उसको हम रिपीट करके क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट। अगला है हमारे पास कि निम्नलिखित में से किस राज्य में, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस राज्य में मृदा रूप काली मृदा मुख्य रूप से पाई जाती है? जम्मू और कश्मीर में, राजस्थान में, या फिर झारखंड में, या फिर महाराष्ट्र में? आंसर करिए, मैं आपको बहुत अच्छे से बताता हूं। देखो काली मिट्टी ज्यादातर वहां पाई जाती है जो हमारे जो भारत के नक्शे में तटीय जो क्षेत्र है, जैसे महाराष्ट्र, है ना, तो वो साइड में पड़ता है। बात क्लियर है ना। और गुजरात, इनमें पाई जाएगी काली मिट्टी। तो गुजरात याद कर लो, महाराष्ट्र याद कर लो, इन जगह पर काली मिट्टी पाई जाएगी, याद रहेगा। गुजरात, महाराष्ट्र, समुद्री इलाका है, उधर तट है, है ना, तो याद रहेगा बच्चों। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? महाराष्ट्र इसका सही आंसर हो जाएगा। और मुझे लगता है मैम मेरे बच्चे भी इसका आंसर महाराष्ट्र ही कर रहे होंगे, 50% डी ऑप्शन। मैंने आपको तरीका बता दिया कि जो हमारा भारत का नक्शा है, इस भारत के नक्शे में, इस भारत के नक्शे में जो हमारा भारत का नक्शा है मुन्ना, इस भारत के नक्शे में ध्यान से सुनना, ठीक है, इस भारत के नक्शे में।
ठीक है, इस भारत के जो भारत का जो हमारा नक्शा है, इस भारत के जो नक्शे में जो इधर वाला तटी वाला ये जो क्षेत्र है, इधर वाला जो है ना, इसमें काली मिट्टी पाई जाएगी। याद रहेगा? चले आगे। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा जैविक संसाधनों का एक उदाहरण है? जैविक संसाधनों का एक उदाहरण है। अब इस बार हमसे जैविक पूछा है। अभी मैंने आपको तीन इनाम बताए थे, मछली, पशु, पक्षी। ये कौन है? जैविक है। तो यहां पे ऑप्शन में क्या आया कि जैविक संसाधन। ये जो चट्टान है गुरुजी ने क्या बताया? ये तो अजैविक बताया गुरुजी ने, है ना, कि भैया ये अजैविक है। लौह अयस्क ये भी कैसा है? अजैविक है, है ना बच्चों, ये भी क्या है? अजैविक है। मैम ये क्वेश्चन नंबर पांच है कि छह है? ये पांच था, ये हमारे पास छह है। मैम नंबर बताते रहना मुझे, ये अगर मैं भूल जाऊं तो। ये छह नंबर क्वेश्चन, ये अजैविक है। सोना कैसा है बच्चों? सोना भी हमारा अजैविक है। करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ये हमारा पशु जो है ना वो जैविक संसाधन है। ओके, हमने क्लास को उल्टा शुरू किया है, हिस्ट्री के क्वेश्चंस को रोक के रखा है, अभी आखिरी में कराएंगे क्योंकि हम उसका पहले वीडियो देख चुके दे चुके हैं, मोस्टली बच्चे देख चुके हैं, इसलिए उसको रोक के रखा है। ठीक, निश्चिंत रहो। निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का नवीकरणीय योग्य संसाधन नहीं है? अब सुन लेना बच्चों ध्यान से हमारी बात को। एक होता है परंपरागत, एक होता है परंपरागत, है ना, और जो परंपरागत होता है इसको बोलते हैं अनवीकरणीय, अनवीकरणीय। तो ये होता है परंपरागत वाले को हम अनवीकरणीय, यानी इन दोनों दोनों चीजें एक है। एक होता है गैर परंपरागत। मेरे बच्चे कंफ्यूज ना होना, मैं इसका लॉन्ग क्वेश्चन भी लाया हूं, ठीक है। परंपरागत, गैर परंपरागत, गैर परंपरागत। अगर गैर परंपरागत की बात करें तो यह ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत जो होता है, गैर मतलब नवीकरणीय स्रोत होगा, राइट। तो यह है हमारे पास कि कौन सा ऊर्जा का नवीकरणीय योग्य संसाधन नहीं है। अर्थात हमसे क्या पूछा है? हमसे पूछा है नवीकरणीय नहीं है, अर्थात अनवीकरणीय। और अनवीकरणीय मतलब परंपरागत। और बच्चों बताओ परंपरागत कौन सा नहीं है? हमसे बोला कि पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा, जीवाश्म ईंधन या फिर वन। जल्दी बताइए कौन सा नहीं है, यानी कि जो हमारा ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है, ऊर्जा का परंपरागत स्रोत पूछा गया है। जल्दी से बताइए। जीवाश्म ईंधन, क्योंकि उससे ही हम लोगों को क्या मिलता है भाई? जीवाश्म ईंधन है, उसी से हमको पेट्रोल, तेल वगैरह उसी से तो मिलेगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जीवाश्म ईंधन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी के बाकी जो तीनों के तीनों बाकी बचे हैं, ये वाले कौन से हैं? ये हमारे ऊर्जा के नवीकरणीय है, यानी कि पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा, वन, ये गैर परंपरागत में आएंगे। याद रहेगा।
सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलो क्लियर है? बहुत बढ़िया, Garima Aghari, a topper girl, okay great. चलो अब है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संभावी संसाधन है। ध्यान से देखिए 2022 में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संभावी संसाधन है। बेटा संभावी संसाधन क्या होता है? संभावी संसाधन का मतलब होता है जो भविष्य में हमें मिल सकता है, जो फ्यूचर में हमारे लिए एक संसाधन का काम कर सकता है। बेटा कोयला तो प्रेजेंट टाइम में कर रहा है, पेट्रोलियम में भी बहुत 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 फायदा हो रहा है, गाड़ियां इसी के बदौलत चल रही हैं रोड पर, है ना। बॉक्साइड ये हमारा एक अयस्क है, ये भी काम कर रहा है बहुत अच्छे से, लेकिन ये जो पवन ऊर्जा है इसका भी बहुत अच्छे से प्रयोग नहीं हो पाया है। जो रेगिस्तानी इलाके हैं उनमें पवन ऊर्जा से चक्कियां चलाई जा सकती हैं, जो कि चलाई जा रही हैं, बट भारत के हर क्षेत्र में होना चाहिए। सौर ऊर्जा फैल चुका है लेकिन पवन ऊर्जा अभी कम है, हवा का इस्तेमाल कम हो पा रहा है। ठीक है, तो बच्चों सही आंसर क्या हो जाएगा? पवन ऊर्जा एक संभावी संसाधन है। और यहां से अगर क्वेश्चन बन जाए 4 नंबर का कि संभावी संसाधन यानी जिसका भविष्य में उपयोग हो सके, भविष्य में जिसकी संभावना व्यक्त की जा सके, जिससे हम ऊर्जा को ले सकें और मानव हित में हम उसको उपयोग कर सकें। बना के लिख सकते हो ऐसे। बाकी तो क्वेश्चन लेके आया हूं मुन्ना, बिल्कुल निश्चिंत रहो। जीवाश्म ईंधन निम्नलिखित में से किस प्रकार के संसाधनों के उदाहरण है? मैंने कहा ना स्टार्टिंग में बताया, आज मैं 41 ऐसे प्रश्न लेकर आया हूं जिससे आपका 50 नंबर का पेपर निकट निकल जाएगा। शॉर्ट और लॉन्ग जो आता है ना, इन 41 में से आ जाएगा। बस आखिरी तक रुके रहना, और इनमें बहुत समय लगेगा क्योंकि मुझे इन 41 प्रश्नों को बनाने में 10 घंटे का समय लगा है। 3 घंटे कल बैठा था, 5 घंटे कम से कम आज बैठा हूं, फिर उसके बाद एडिटिंग हुई है। समझ लो कि जीवाश्म ईंधन निम्नलिखित में से किस प्रकार के संसाधन, गुरुजी इसका नंबर है 6, फिर उसके बाद ये है 7, 7, फिर उसके बाद है ये हमारे पास 8, और ये है हमारे पास 9 नंबर। ठीक है, कौन सा नंबर है? 9 नंबर। तो क्वेश्चन है कि जीवाश्म ईंधन निम्नलिखित में से किस प्रकार के संसाधनों के उदाहरण है? बेटा जीवाश्म ईंधन अभी अभी हमने बताया था, ऊर्जा का कौन सा स्रोत है, अभी बताया था अनवीकरणीय स्रोत, अर्थात परंपरागत। ठीक है, अर्थात परंपरागत। अगला है कि भारत ने किस, ओ this is the very most important question and question number 10 my dear, ये ये क्वेश्चन नंबर 10 है। क्या है क्वेश्चन कि भारत ने किस पंचवर्षीय योजना से संसाधन योजना के लक्ष्यों को प्राप्त करने के ठोस प्रयास किए थे? कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? पहली थी, पांचवी थी, वार्षिक थी, दसवीं थी, कौन सी थी?
जल्दी जल्दी से बच्चे आंसर करोगे और बच्चों की संख्या बढ़कर हो चुकी है आठ हजार। बहुत ही बढ़िया, ये संख्या दस हजार क्रॉस होगी, हमें पूरा यकीन है। साढ़े आठ हजार हो गए हम लोग। क्या आंसर होगा? ए बी सी डी। क्या कर रहे हैं मैम सर? बच्चे डी ऑप्शन कर रहे हैं, कह रहे हैं कि दसवीं पंचवर्षीय योजना कितने परसेंट सर? पचास परसेंट। पर इसका सही आंसर होगा पहली, जी हाँ, पहला पंचवर्षीय योजना होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा। ठीक है, क्या आंसर होगा? पहली पंचवर्षीय योजना। अब ध्यान से सुन लीजिए, उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू की गई पहली पंचवर्षीय योजना। यहां से क्वेश्चन और बन सकता है कि पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई थी, तो पहली पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। संसाधन नियोजन की दिशा में भारत के ठोस प्रयासों की शुरुआत की गई थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कब पहली पंचवर्षीय योजना शुरू हुई और क्या संसाधन योजना के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए ठोस प्रयास किए गए थे। ठीक है, तो दस नंबर क्वेश्चन हो गया। अब बात करते हैं ग्यारह की। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है हमारे पास कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक संसाधन नहीं है? प्राकृतिक नहीं है, यानी कि हमसे पूछा गया है कौन सा कृत्रिम संसाधन है। देखो ध्यान दो, यहां लिखा है नहीं है, यहां क्या लिखा है कि नहीं है। तो बच्चों भूमि, भवन, जल, खनिज। अच्छा देखो, प्रकृति से हमें खनिज तो मिल जाते हैं, है ना, तभी तो हम उनसे अयस्क प्राप्त करते हैं, साइंस के टीचर तो आप जानते ही हो। तो ये तो बच्चों प्राकृतिक है, पानी तो प्राकृतिक है ही, भूमि भी क्या है, प्राकृतिक है। लेकिन क्या कभी ऐसा हुआ कि भवन प्राकृतिक हो जाए, ऑटोमेटिक घर बने बने आपको मिल जाए? बनाना पड़ेगा ना, मानव बनाएगा ना उनको। तो बच्चों क्या है कि भवन इसका जो है वो प्राकृतिक संसाधन नहीं है। समझ में आ रही बात? आगे चलें। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि इनमें से कौन सा संसाधन नवीकरणीय संसाधन है? नवीकरणीय, बेटा एक क्वेश्चन नवीकरणीय, अनवीकरणीय यानी कि गैर, सॉरी नवीकरणीय अर्थात अनवीकरणीय और गैर परंपरागत, परंपरागत, तो इससे बनेगा ही बनेगा। ठीक, जो मैंने बताया कि एक नवीकरणीय संसाधन है खनिज तेल, कोयला, गैस या फिर ज्वारीय ऊर्जा। देखो आ नवीकरणीय का मतलब क्या है? नवीकरणीय का मतलब क्या है कि गैर परंपरागत, कंफ्यूज मत होना, गैर परंपरागत, गैर परंपरागत कौन सा है बच्चों? ज्वारीय ऊर्जा। बाकी के सारे सारे कैसे हैं? ये हमारे परंपरागत है। क्या? ये हमारे परंपरागत है। परंपरागत मतलब बच्चों अनवीकरणीय। याद रहेगा, भूलोगे तो नहीं ना? एक क्वेश्चन बनेगा चार नंबर का, लेके आया हूं आज की इस प्यारी सी क्लास में। ठीक है सर, हमारे बच्चे कितने हो गए अभी?
बहुत ही बढ़िया, साढ़े आठ हजार के आसपास हम लोग हैं, शाबाश। ये बारह नंबर क्वेश्चन था। तेरह नंबर पे आते हैं कि लेटेराइट मिट्टी निम्नलिखित में से किस राज्य में पाई जाती है। एक क्वेश्चन मिट्टी से आएगा तो मिट्टी का एक लॉन्ग क्वेश्चन लेके आया हूं मैं, जो बनेगा ही बनेगा, ठीक। तो बच्चे ये मैं लेकर आया हूं, ये है हमारे पास तेरह नंबर क्वेश्चन कि हमसे पूछा गया है कि देखो काली मिट्टी के लिए मैंने आपको हिंट दे दी थी, महाराष्ट्र गुजरात याद रखोगे, है ना, काली मिट्टी यहां पाई जाती है। लेकिन अगर आपसे पूछी जाए लेटेराइट मिट्टी कैसे, और लेटेराइट मिट्टी कैसे मिल बनती है पता है आपको कैसे? जहां पे ज्यादा वर्षा होती है वहां पर मिट्टी का निछालन हो जाता है और उसके बाद लेटेराइट मिट्टी का निर्माण होता है। इसमें क्या-क्या पाया जाता है वो सब अभी हम लोग लॉन्ग में देखेंगे। तो लेटेराइट मिट्टी निम्नलिखित में से किस राज्य में पाई जाती है? राजस्थान में, महाराष्ट्र में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में। मैं सर बच्चे हमारे क्या आंसर कर रहे हैं? बी ऑप्शन कर रहे हैं महाराष्ट्र, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। क्या ऑप्शन होगा इसका? महाराष्ट्र ही इसका सही ऑप्शन होगा। अब आप ये देखोगे कि गुरुजी यहां सी है यहां भी है, तो कंफ्यूज मत होना। मुझे पता है आप लोग अगर यहां नंबरिंग में गलती हो तो आप इसको ए बी सी डी ही मान के चलना, ठीक है। मेरे सारे बच्चे महाराष्ट्र कर रहे हैं, मुझे बड़ी खुशी है इस बात की, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन जो होगा वो हमारा सही होगा, ठीक है। बच्चों एक बात बताता हूं, इसको ये जो आज की पीपीटी है ना, अगर मैं आपको दिखाऊं ना तो आप देखोगे इसको बनाने में बहुत समय लगा है, क्योंकि पता है ना कि ये इतनी बड़ी जो ये जो ये आप देख रहे हो ना, ये देखो सिर्फ हवाबाजी नहीं है, बहुत मेहनत लगा है, बहुत ज्यादा मेहनत लगा है। देखो ये सब अंतर जो पूछे जाएंगे, देखिए ये सब कुटीर उद्योग, लघु उद्योग, आलौह लौह, ये सब बताएंगे आपको। परंपरागत, गैर परंपरागत, झूम खेती, इसकी विशेषता, गेहूं की खेती, टिहरी बांध, सिंचाई, बहुउद्देशीय घा, घाटी वाला क्वेश्चन, भारत में महिलाओं के प्रति भेदभाव, भारत में जात प्रथा, हिस्ट्री के क्वेश्चन निकल गए ऊपर, ये सब बताएंगे। फिर आएंगे हिस्ट्री के एमसीक्यूज में। मुन्ना क्लास मजेदार होगा, ठीक है। चलो अभी कितना क्वेश्चन हो गया, तेरह के बाद चौदह पे आते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन देखो, चौदह है कि किस राज्य में लाल मिट्टी बहुत ज्यादा पाई जाती है? गुजरात में, उड़ीसा में, पंजाब में या फिर उत्तर प्रदेश में? जल्दी जल्दी से आंसर कर दो चौदह नंबर क्वेश्चन का। बच्चे क्या आंसर कर रहे हैं सर? चौदह नंबर क्वेश्चन का आंसर कर दीजिए बच्चों, चौदह नंबर का। बेटा महाराष्ट्र में काली मिट्टी भी पाई जाती है और लेटेराइट भी पाई जाती है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। हाँ हाँ कि कंफ्यूज हो जाओ। तो क्या आंसर होगा? अगर लाल मिट्टी की बात हो तो क्या होगा? उड़ीसा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। याद रहेगा, उड़ीसा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उड़ीसा में पाई जाती है, आपको उड़ीसा पेपर में ऐसे लिखा हुआ भी मिल सकता है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चौदह के बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन। अभी देखो मैंने हिंट दिया था, मैंने मुंह से ही क्वेश्चन ऑटोमेटिक अभी एक मिनट पहले बोल दिया था कि अत्यधिक निछालन से जो मिट्टी बनती है, अत्यधिक निछालन से जो मिट्टी बनती है उस मिट्टी को क्या कहते हैं? जलोढ़ कहते हैं, लाल कहते हैं, लेटेराइट कहते हैं, रेगिस्तानी कहते हैं। देखो जो जलोढ़ मिट्टी होती है ना, जहां पानी बहुत ज्यादा भरा होता है, और ये जलोढ़ मिट्टी जो होती है ना, ये कहां पाई जाती है? ये पाई जाती है रेगिस्तान में। रेगिस्तान, सॉरी सॉरी सॉरी, ये तो वहां पे हो जाएगी रेगिस्तानी मिट्टी। ये है हमारे पास मैदानी इलाकों में। कहा? मैदानी इलाकों में पाई जाती है, यानी कि मैदानी क्षेत्र में, जैसे हमारा अपना लखनऊ, गोरखपुर है ना, या कानपुर, ये जो मैदानी इलाके हैं जहां पहाड़ वहाड़ नहीं है, ठीक है, तो यहां पर पाई जाएगी जलोढ़ मिट्टी। हमको पता है ना जलोढ़ मिट्टी हम लोग बहुत अच्छे जानते हैं, घर वर बनते हैं ना इसी से। तो क्या हो जाएगा? जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटेराइट या रेगिस्तानी। सर बच्चे क्या आंसर कर रहे हैं मेरे? सी ऑप्शन कर रहे हैं। और अभी मैंने बोलकर भी बताया था कि निछालन के द्वारा जो मिट्टी बनती है वो बनती है लेटेराइट, याद रहेगा। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 16 नंबर की, भारत की सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? जलोढ़, लाल, लेटेराइट, पर्वतीय। देखो पंजाब, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, इनमें जो मिट्टी पाई जाती है ज्यादातर जलोढ़ होती है, ठीक है, याद रहेगा। कौन सी मिट्टी? जलोढ़ मिट्टी ज्यादा पाई जाती है। और जलोढ़ मिट्टी खेती के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी होता है, क्योंकि ये छोटे-छोटे कणों से मिलकर बनती है और उसके बाद इसमें पानी ज्यादा देर तक टिकता है, जिसके कारण खेती बहुत अच्छी होती है। तो अगर पूछा जाए भारत की सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी, तो सारे बच्चे बोल देंगे कौन सी? जलोढ़ मिट्टी। देखो मेरी बातें गौर से सुनना, आर्ट के पेपर में क्या हुआ था, आर्ट के पेपर में क्या हुआ था मुन्ना, आपको बहुत अच्छे से पता है कि 20 क्वेश्चन कराए थे और सीना ठोक के मेरे बच्चों ने दावा किया था कि गुरुजी पे विश्वास है कि 20 से बाहर कुछ नहीं आएगा, और वही हुआ कि नहीं, क्योंकि वो 20 नहीं थे, 200 के बराबर थे। कुछ लोगों ने तो उसको ट्रेंड बना दिया, यहां तक के शब्दों का हमारे ऊपर गंदे शब्दों का उपयोग करते हुए कह दिया कि ये 2 साल पहले का पेपर करा दिया। एक बात बताओ यार, सिलेबस कभी चेंज होता है क्या? अगर हम 2 साल नहीं, हम 10 साल पहले का पेपर कराएं और सिलेबस ना चेंज हो तो फिर क्या होगा? और हाँ, जिन्होंने इन शब्दों का प्रयोग किया वही हमारा मॉडल पेपर चुरा के दूसरे दिन पढ़ा दिए। अब बताओ, हाँ, और असला असली इंसान तो वो होता ना कि जब वो शब्दों का प्रयोग करे और करने के बाद फिर उसका उपयोग दोबारा ना करे, उसी मॉडल पेपर से काट के क्वेश्चन पढ़ा दिए सीना ठोकने के लिए, लो भैया जो मैंने पढ़ाया वो आया।
समझ रहे हो ना तुम लोग? तो मैं तो देखो, मैं बच्चों वो इंसान हूं, मैं बुराई किसी की नहीं करता हूं, लेकिन अच्छा नहीं लगता है ना कि आपको कोई बुराई कर रहा हो, है ना, तो आप सहते जाओ, पर हमको चिल, कोई टेंशन नहीं है, पर सच्चाई तो सच्चाई है, है ना। चलो आगे चलें। तो भारत की उपजाऊ मिट्टी पूछी गई है तो कौन सी है? जलोढ़ है। इसके बाद क्योंकि मुझे पता है इस समय हमारे बच्चे सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान देंगे। लो अभी जो क्वेश्चन मुंह से बोल के बताया आगे रखा है वही कि भैया जलोढ़ मिट्टी कहां पाई जाती है, ये 16 नंबर था, ये हमारा 17 नंबर क्वेश्चन है कि जलोढ़ मिट्टी कहां पाई जाती है। अभी बोल के बताया था कहां, मैदानी क्षेत्रों में। ऑप्शन की जरूरत नहीं है गुरुजी, इनको रहने दीजिए, ऑप्शन मत दीजिए इनको, सब आंसर दे देंगे। ठीक है, 18 पे आ जाओ गुरुजी, 18 का दे देना पोल। इनमें से किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है? झारखंड में, राजस्थान में, गुजरात में, बिहार में। इस बार कौन सा ऑप्शन नहीं दिया? कौन सा ऑप्शन नहीं दिया? महाराष्ट्र ऑप्शन में नहीं है। तो फिर क्या आंसर होगा? क्या आंसर होगा? काली मिट्टी कहां पाई जाएगी? कहां पाई जाएगी? आय है काली मिट्टी यानी काली चाय, काली चाय यानी मोदी जी, याद रहेगा। कहां कहां? गुजरात की बात हो रही भैया, ठीक है, हम लोग डांडिया खेलेंगे इधर। तो भैया समझ में आ रही है मेरी बात? तो क्या हो जाएगा आंसर? गुजरात हो जाएगा मुन्ना। समझ गए? आगे चलें। चलो भाई अगला है कि लाल पीली मिट्टी। अब आप देखो लगातार पूछा जा रहा था कि लाल पीली मिट्टी कहां पाई जाती है। कौन सा क्वेश्चन नंबर है गुरुजी? ये 19 नंबर क्वेश्चन है, बताते रहिएगा अगर मैं छूट जाए मेरे से। कि दक्कन के पहाड़ पठार में, मालवा के प्रदेश में, ब्रह्मपुत्र घाटी में, थार के रेगिस्तान में। This is a very most important question. जल्दी से बता दो कि लाल पीली मिट्टी कहां पाई जाती है, जल्दी से। बच्चों की संख्या हो गई है 10,000, गल हो गए एकदम से, हम तो मजा आ गई है ना। जल्दी बता दो लाल पीली मिट्टी बच्चों दक्कन के पठार में, याद रहेगा लाल पीली मिट्टी यानी कि दक्कन के पठार में। याद करने का तरीका क्या है? याद करने का तरीका क्या है? ढक्कन में क्या, ढक्कन में मम्मी ने बनाया लाल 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 क्या बनता है? गाजर का हलवा, ठीक है, याद रहेगा। ढक्कन में मम्मी ने बनाया लाल लाल गाजर का हलवा और पीला पीला हो गया थोड़ी देर के बाद। <laughs> याद रहेगा। हाँ, लाल गाजर पीला गाजर ढक्कन में बना दिया, ठीक है। अरे आज याद रहेगा। सुंदरवन, सुंदर, अब, अब आज दिमाग चलेगा सबका, कल पेपर है ना तो कल दिमाग पक्का, आज तो दिमाग चलेगा ना मुन्ना। 20 नंबर क्वेश्चन है कि सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? मैं दावा ठोक सकता हूं कि यह क्वेश्चन कल 2024 के बोर्ड एग्जाम में रखा होगा, ठीक है। तो बच्चों बता दो कि सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? असम में है, पश्चिम बंगाल में है, उड़ीसा में है, या फिर मेरे प्यारे बच्चों क्या है? मध्य प्रदेश।
पॉलिटिक्स जानते हो? पॉलिटिक्स जानते हो? एक मैडम है और वो वाइट कलर की साड़ी पहनती हैं और अक्सर मोदी जी से भिड़ जाती हैं, जानते हो ना? कहाँ के रहने वाली है? कहाँ के रहने वाली बताओ? हाँ मैं कह सकता हूँ मैडम सुंदर है। सुंदरवन पश्चिम बंगाल में है, याद रहेगा। क्या है? सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है? सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? मैं किसकी बात कर रहा हूँ तुम लोग समझ गए हो, नाम लेना नहीं चाहता नहीं हूँ मैडम का, है ना। तो बच्चे क्या होगा? पश्चिम बंगाल। सर क्या नाम है मैम का वो जो व्हाइट कलर की साड़ी पहनती है? ममता बनर्जी जी। चलो नाम ले लिया भैया, ठीक है। तो ये हो गया भैया हमारा। हाँ नहीं पता चला, कुछ लोग सोचे दूसरी मैडम को गुरुजी बता रहे हैं, इसलिए नाम बता दे भैया। अब हमारे पास 20 के बाद 21 नंबर क्वेश्चन देखो क्या है। 21 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में बाघ परियोजना जो है ना वो शुरू की गई थी? बाघ परियोजना। अब सुन लो मेरी बात, ये क्वेश्चन में लिखा नहीं है कि ये कब कब पूछा गया है, पर मैं बता दूं ये क्वेश्चन हर साल पेपर में किसी न किसी तरीके से घुमा के आता है। और बाघ परियोजना कब शुरू की गई थी, और यह भी हमको पता होना चाहिए कि हमारे देश में एक ऐसा क्षेत्र है जो एरिया यानी क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा माना जाता है। कौन है वो? मध्य प्रदेश। वहीं पे चीता छोड़ा गया था, आपको पता है ना, अभी कुछ कुछ समय पहले जब चीता छुड़वाया था तो मध्य प्रदेश था, है ना। तो वो नाम भी याद रखोगे कि भैया जहां पे बहुत बड़ा इलाका, जंगली इलाका कहाँ है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। कूनो कूनो नेशनल पार्क। तो बाघ परियोजना शुरू की गई थी कब? 1973 में। ये क्वेश्चन याद रखिएगा, डेट याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलें बच्चों अगले क्वेश्चन पर आए। अगला है कि हिमालयन यव क्या है, और ये एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए हो जाता है क्योंकि भैया अगर आपको डॉक्टर बनना है आयुर्वेद वाले, तो ये आपको पता होना चाहिए कि भैया अब तो तुम लोग आंसर भी दे दोगे, अब तो तुम आंसर भी दे दोगे क्योंकि हमारे शब्दों में निकल गया सब कुछ। जल्दी बताओ। गुड इवनिंग मेरे मुन्ना, सारे क्वेश्चन अच्छे अच्छे से नोट करना, ठीक है। यही क्वेश्चन कल आएंगे, यही क्वेश्चन कल आएंगे, आसान कठिन कुछ नहीं है ना। तो हिमालयन यव क्या है? देखो ये एक प्रकार का औषधीय पौधा है और जिसमें से आ, एक रसायन जो है वो उत्सर्जित होता है, उसका नाम है कॉटेक्स करके कुछ है। I am hundred percent sure नहीं है कि वो कॉटेक्स हम सही नाम ले रहे हैं कि नहीं, तो का से ही है। और उसके बाद ये कैंसर के उपचार में पाया जाता है, यानी कैंसर का उपचार इसी से किया जाता है और ये कैंसर जो होता है उसको खत्म कर देता है, ठीक। तो ये एक औषधि पौधा है हिमालयन यव, जो एक औषधि पौधा है और ये कैंसर के उपचार में काम आता है। अगला है कि चिपको आंदोलन का उद्देश्य क्या था? मानव अधिकार, राजनीतिक अधिकार या कृषि विस्तार या फिर वन संरक्षण। जल्दी से आंसर कर दो।
जल्दी से मेरे प्यारे बच्चों। हाँ टैक्सोल करेक्ट, टैक्सोल, टैक्सोल करेक्ट है, है ना, कोटेक्स नहीं है, टैक्सोल, टैक्सोल नामक। डन, वेरी गुड। तो बच्चों क्या होगा? वन संरक्षण। मैंने कहा ना कि कुछ ऐसे ही था, तो ये क्या होगा? वन संरक्षण। तो चिपको आंदोलन जो था वो सुंदरलाल बहुगुणा जोशी, जो बच्चे हमारे क्या है, वन संरक्षण यानी चिपको आंदोलन से संबंधित है। इसके बाद है कि सरिस्का वन वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात या पश्चिम बंगाल? ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कल आपको यही देखने को मिलेंगे कि राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात, पश्चिम बंगाल, सरिस्का वन्य जीव कहां पे है? क्या बच्चे आंसर कर रहे हैं सर हमारे? सड़सठ परसेंट बच्चे इसका आंसर पश्चिम बंगाल कर रहे हैं, जबकि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सरिस्का। देखो सरिस्का याद करने का मैं तरीका बताता हूं। सरिस्का रा, रा से राजस्थान, ठीक, कल भूलो ना इसलिए मैं बता रहा हूं। सरिस्का रा से राजस्थान, और बच्चों ये याद रखोगे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, यानी कि राजस्थान। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला है कि बीज बचाओ आंदोलन क्या था? बीज बचाओ आंदोलन क्या था? बीज बचाओ आंदोलन क्या था? रासायनिक खादों से अधिक उत्पादन करना, या फिर टिहरी के किसानों द्वारा बिना रासायनिक खाद के फसल का उत्पादन करना, या फिर हरित क्रांति, है ना, या फिर पेड़ों को उगाना। दे दीजिए आंसर बच्चों, सारे बच्चे जल्दी से। बेटा लाल पीली मिट्टी दक्कन के पठार में ही पाई जाती है, याद कर लो और आगे बढ़ जाओ, ठीक है। तो बच्चे जल, जल्दी से बता दो क्या आंसर होगा। टिहरी के किसानों द्वारा रासायनिक खाद, रासायनिक खाद के फसलों का, बिना रासायनिक खाद के फसलों का उत्पादन करना, जिसमें रासायनिक खाद का उपयोग न किया जाए। सिर्फ हम कौन सी खाद का उपयोग करें? सिर्फ जो हमारी गोबर खाद, यानी उसी का प्रयोग करें, ठीक। तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है हमारे पास कि भारतीय वन्यजीव अधिनियम कब पारित हुआ। ये कुछ ऐसी डेट है जो आपको कल के पेपर में याद करके जानी है कि भारतीय वन्यजीव अधिनियम कब पारित हुआ था। 1972 में, 1982 में, 1970 में, 1971 में। भारतीय वन्यजीव अधिनियम कब पारित हुआ था? बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई। बच्चों की संख्या हो गई है बढ़कर 11,000। कब पारित हुआ था? तो बच्चों ये हुआ था उन्नीस सौ में, यानी कि वन्य जीव अधिनियम 1972 में, बाघ परियोजना 1973 में, उसी के जस्ट बाद। दोनों का बहुत बड़ा रिलेशन भी है पर अभी नहीं जानना है। देखो, सरकार ने वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 को देश के वन्य जीवों को सुरक्षा प्रदान करने एवं अवैध शिकार, तस्करी और अवैध व्यापार को नियंत्रित करने के उद्देश्य से लागू किया था। कब? 1972 में। पर यह 1972 में लागू हुआ, 2006 में इसमें संशोधन किया गया और यह संशोधन किया गया कि अगर आप वन्य जीवों को किसी भी प्रकार की हानि पहुंचाते हुए पाए गए तो आप लोगों को जुर्माना भी देना पड़ सकता है और आपको कुछ वर्षों की जेल भी हो सकती है। ये हमारा वन्य जीव जो अधिनियम था, भारतीय वन्य जीव अधिनियम, इसमें 2006 में संशोधन किया गया था। तो अगर बेटा 4 नंबर का क्वेश्चन बन गया और इतनी बात लिख के चले आए तो एग्जामिनर काटेगा नहीं, बाकी आप घुमा फिरा के वन्य जीवों के बारे में लिख दोगे। पर ये जो छोटे-छोटे कीवर्ड्स गुरुजी अपने मुंह से बोलते हैं ना, इनको मत भूलना। इधर का कान खुला रखना, इधर वाला कान ऐसे बंद कर लेना ताकि इधर से अंदर जाए और इधर से बाहर ना आए। याद रखिएगा मुन्ना, ठीक। चलो अगला कि वनों के क्षय के कारण निम्नलिखित कौन सी समस्याएं हो सकती हैं। सर कौन सा क्वेश्चन नंबर है? 26 नंबर क्वेश्चन है, ठीक। ये 26 नंबर क्वेश्चन है कि वनों के, वनों के क्षय के कारण कौन सी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। अगर वन का क्षय हो जाए, यानी वनों को ही खत्म कर दिया जाए, तो बेटा मृदा का अपरदन हो सकता है क्या? बिल्कुल सही बात है। अगर वन नहीं होंगे तो जड़ मिट्टी पे पकड़ नहीं बना पाएगा, मृदा का अपरदन हो सकता है। पानी कम बरसेगा, क्योंकि भैया काले मेघा काले मेघा पानी तो बरसाओ, अरे पानी तो तभी बरसाएंगे जब तुम पेड़ लगाओगे, तो ये भी इसका करेक्ट होगा। प्रदूषण में वृद्धि हो जाएगी अगर समस्या हो गई वृक्षों की, तो प्रदूषण हो जाएगा कि भैया हम्म, हम्म, बड़ी कार्बन डाइऑक्साइड है। तो बच्चों सही आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से सभी, यानी ये सारी चीजें हो सकती हैं, ये सारी समस्याएं हो सकती हैं। तो ये 4 नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। कैसे? कि वनों के क्षय के कारण कौन सी समस्याएं उत्पन्न होती हैं, आप समझाइए। अब आपको क्या करना है, 4 नंबर का बना, 4 पॉइंट डालने हैं। कौन कौन से? मृदा अपरदन, डैश ब्लैक पेन से डाला, एक दो लाइन इसके बारे में लिख दिया जो हम मुंह से बोल रहे हैं। वर्षा में कमी, बारिश में कमी हो जाएगी क्योंकि भैया पेड़ नहीं होंगे तो बारिश नहीं हो पाएगी, फटाफट दो हो गए। फिर उसके बाद प्रदूषण में वृद्धि हो जाएगी, प्रदूषण बहुत ज्यादा हो जाएगा क्योंकि पेड़ पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं, हो गया। चौथा और क्या पॉइंट डाल सकते हो कि अगर, अ, वनों के क्षय हो जाएं तो हम डाल सकते हैं वनस्पति जो होगी हमारे भारत की वो खत्म हो जाएगी। तो ऐसे बहुत सारे संसाधन खत्म हो जाएंगे, हमें लकड़ी नहीं मिलेगी, हम अपने घर नहीं बना पाएंगे, बहुत सारे हैं। तो ये सब इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना, इनको MCQ मत समझना जान, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे, ठीक है। लाल पीले हरे नीले गुलाबी मोटी मोटा सबको बोल रहे हैं हम, ठीक है। चलो अगला है कि भारत में वन महोत्सव का शुभारंभ कब हुआ था?
वन महोत्सव का शुभारंभ कब हुआ था? कब भारत में वन महोत्सव जो है वो उसका शुभारंभ हुआ था? बताओ जल्दी से मोटू, तुम ही से बोल रहे हैं मोटू, जल्दी से बता दो। हाँ हाँ देख रहे हो ना वीडियो, आप ही से बोल रहे हैं मोटल्ले, जल्दी से बता दो कि वन महोत्सव का शुभारंभ कब किया गया था? 1950 में, 1951 में, 1952 में या 1962 में? सर क्या आंसर देना बच्चे हमारे जी? ए, ए दे रहे हैं ना, तो 1950 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बच्चों ने ए कहा है तो करेक्ट आंसर यही होगा। ठीक है बच्चों, सभी को समझ में आ गई इतनी बात? आगे चलें, क्लियर हो गया? चले आगे। हाँ, इसके बाद है हमारे पास निम्नलिखित में से कौन सा जल सर्वाधिक खारा होता है 2010 में? कि वर्षा जल, अधोभौमिक जल, समुद्री जल या नदी का जल? भाई हाथ जोड़कर सारे बच्चों से निवेदन है कि जो इस प्रकार की कमेंट्स कर रहे हो कि कौन क्या कर रहा है कौन नहीं कर रहा है, कृपया पढ़ाई करो मुन्ना, क्योंकि भविष्य ज्यादा जरूरी है, और चुपचाप पढ़ाई करो। हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा जल जो है ना वो सर्वाधिक खारा है? सर्वाधिक खारा है वर्षा का जल, अधोभौमिक जल, समुद्री जल या फिर नदी का जल। बेटा समुद्री जल। और अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि भारत में जितना जल है उसमें से कितने परसेंट जल समुद्री जल है, तो क्या आंसर होगा? कमेंट में बताओ जल्दी से कि अगर क्वेश्चन आ जाए कि भारत में जितना जल है इसमें से कितना परसेंट जल समुद्री जल है, क्या आंसर होगा? याद कर लो 97.5%। क्वेश्चन कल पेपर में आ सकता है। इतना परसेंट जल समुद्री है, बाकी का जो दो परसेंट, दो दशमलव पांच परसेंट है यह मीठा जल है। यह मीठा जल है जो हिमालय की पहाड़ियों में, हिमालय है उसमें पाया जाएगा, नदियों में मिल जाता है। लेकिन इतना जल खारा है, इतना जल मीठा है। अब सोच लो। ठीक, अगला क्वेश्चन है हमारे पास। ओ हो हो, नेक्स्ट क्वेश्चन ही वही बन गया है कि जलमंडल का कितना परसेंट भाग, जो जलमंडल है इसका कितना परसेंट जो भाग है वो समुद्री जल के रूप में उपलब्ध है। जो जलमंडल है पूरा उसका कितना परसेंट जो भाग है वो उपलब्ध है समुद्री जल के रूप में, अर्थात खारा जल है। कितना परसेंट है? अभी अभी गुरुजी ने बड़ा बड़ा लिख के बताया था, कितना परसेंट? 97.5%। कितना परसेंट बच्चे? 97.5%। बहुत बढ़िया रितेश, कीर्ति, योगेश, हर्षित पांडे, आदित्य प्रजापति, GYANODAY की लाडली पलक। बेटा आप लिख रही हो कि गुरुजी बता दीजिए। देखो जितनी चीजें यहां लिखी है जरा ध्यान दो।
जितनी चीजें यहां लिखी हैं वो ध्यान दीजिए। और खारा जो जल होता है उसमें लवण की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए वो खारा हो जाता है। और खारे जल में सबको ये बात बहुत अच्छे से पता है कि कैल्शियम और मैग्नीशियम जो आयन होते हैं वो बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक, याद रहेगा। तो ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर। निम्नलिखित में से किसने, ये क्वेश्चन 2023 का क्वेश्चन है, 2023 में आया है। निम्नलिखित में से कौन ऐसा था जिसने कहा कि जो भारत के बांध हैं वो आधुनिक भारत का मंदिर है? यानी कि उन्होंने ये कहा कि जो भारत के बांध हैं, यानी कि भारत के जो डैम हैं वो आधुनिक भारत के मंदिर हैं। ये किसने कहा था? ये राजेंद्र प्रसाद जी ने कहा था या जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था? अब ये दोनों का नाम याद रखना, पहले राष्ट्रपति और पहले प्रधानमंत्री जी, या फिर सरदार पटेल जी, या फिर गांधी जी। ऑप्शन पहले ही नीचे आ गया, मुझसे बटन दब गई। क्या आंसर हो जाएगा भैया? जवाहरलाल नेहरू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रहेगा। इसी तरीके से कहा वाला एक और क्वेश्चन भी है, उसका आंसर भी जवाहरलाल नेहरू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मुन्ना है कि कर्तन दहन कृषि, यह है झूम कृषि, यानी कि झूम खेती। इस खेती में क्या होता है कि पहले एक खेत में खेती की जाती है, और देखो ध्यान से, अभी मैं शॉर्ट लेके आया हूं, क्वेश्चन कराऊंगा, लेकिन पहले थोड़ा समझाता हूं। ये जो झूम खेती होती है, इसमें ऐसा नहीं है कि फसल झूमती रहती है, ना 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 रे ना रे ना, ऐसा नहीं होता। इसमें झूमती नहीं है खेती, इसमें खेत को बच्चों छोड़ दिया जाता है। कैसे? एक बार फसल की पैदावार होती है, उसके बाद फसल को काट लिया जाता है, मतलब बुआई होने के बाद फसल तैयार हो गई, उसको काट लिया। उसके बाद उसमें जो, जैसे मान लीजिए आपके यहाँ धान है, आपने उसके ऊपर की क्या काट लिए, धान की बाली बाली निकाल ली। अब जब बाली बाली निकाल ली तो क्या बचा हमारे पास? सिर्फ डंडे डंडे बचे, छोटे छोटे जो बच जाता है। अब उसका उपयोग क्या किया, बहुत लोग उपयोग करते हैं, बहुत लोग उसको पंजाब में जला देते हैं। और ये जो झूम खेती होती है ये कहाँ होती है? मिजोरम, याद कर लो मिजोरम, याद कर लो मिजोरम में होती है, नहीं तो भूल जाओगे तो दिक्कत हो जाएगा, एक नंबर पक्का हो जाएगा आपका। झूम खेती में खेत में जो भी खरपतवार होता है उसको जला देते हैं और जलाने के बाद उसको कुछ समय तक छोड़ देते हैं, जा सिमरन जा जी ले अपनी जिंदगी, ऐसे बोल देते हैं, और झूम लेती है वो खेती, यानी कि कुछ समय तक खुली पड़ी रहती है मैदान, वो खुले पड़े रहते हैं, और वापस से फिर बारिश वारिश होती है, तब 2 से 3 साल के बाद फिर से उसमें बुआई करते हैं। इसको कहते हैं झूम खेती, जो कहती है जा सिमरन जा, 2 साल तक जी ले अपनी जिंदगी, खरपतवार तेरी जिंदगी में मैंने आग लगा दिया है। तो बच्चे याद रहेगा। और कहाँ होती है ये? ओ क्वेश्चन ही यही था कि कहाँ होती है, मिजोरम में। इसके बारे में हमने आपको डीप, डीप में बता भी दिया है, भूलोगे तो नहीं कल के पेपर में। चलो।
अगला है हमारे पास कि निम्नलिखित में से कौन एक फलीदार फलीदार फसल है। अच्छा, जो बच्चे गांव से होंगे सबको पता होगा कि देखो मोटे अनाज, प्रायः जो मोटे अनाज शब्द का प्रयोग किया जाता है यह ज्वार के लिए ही किया जाता है। आय हाय गुरुजी, हम नहीं जानित है कि ये ज्वार क्या होता है। ज्वार मतलब ज्वार भाटा नहीं, ज्वार का मतलब जंढी, उत्तर प्रदेश भाषा में कहते हैं जिसको। आप पूछ लेना दादा से, बता देंगे आपके दादा बाबा कि what is, हमारे गुरुजी कह रहे थे जंढी क्या है, मतलब ज्वार। ठीक, जो आप लोग जानवरों के लिए बुआई की जाती है। और अब मैं ये भी बता दूंगा आपको कि रबी की फसल क्या है और खरीफ की फसल क्या है, यह भी बता दूंगा इसी में, अभी ध्यान से सुनना। तो निम्नलिखित में से फलीदार, अच्छा दाल की आपने दाल देखा होगा, फलियां निकलती है उसमें, दाल की निकलती कि नहीं निकलती, फली होती है, फिर फली से ऐसे फली, अरे नहीं देखा तो उड़द की दाल तो देखी होगी, अरहर की तो देखी होगी, मटर तो देखा होगा, है? अभी इस समय मटर खूब भरमार है, एकदम सस्ती सस्ती मिल रही है, भिंडी महंगी है, पर दाल क्या होती है, ये एक फलीदार फसल होती है। और मोटे अनाज, ज्वार, चावल, ये हमारे नहीं है। अच्छा, अब पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि रबी की फसल कब बुआई होती है, तो अक्टूबर और नवंबर में रबी की फसल, यानी कि गेहूं, चना, इनकी सरसों, तीन हो गई रबी की फसल। और उसके बाद खरीफ की फसल क्या होती है, इनकी बुआई होती है जून और जुलाई, यानी जब मौसम बरसात का होता है, जब धान की खेती होती है, जब ज्वार की खेती होती है, जब मोटे अनाज की खेती होती है, तब होता है हमारा खरीफ का फसल। याद रखोगे ना मुन्ना, आगे क्वेश्चन लेके आए हैं। तो बच्चों क्या आंसर हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर हो जाएगा दालें। देखो इनको MCQ समझ के क्लास मत करना, क्योंकि कल के पेपर में ना जाने क्या आ जाए, MCQ नहीं है मुन्ना, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है कि रबी की फसलों को बोने का समय क्या होता है। रबी, रबी, रबी से याद रखोगे, मान लीजिए कोई लड़का है जिसका नाम है रवि, ठीक है, मान लीजिए कोई लड़का है उसका नाम है क्या, रवि, और रवि से याद रखोगे कि रवि पैदा हुआ था अक्टूबर से नवंबर या अक्टूबर से दिसंबर के बीच में। और याद रखोगे कि खरीफ चच्चा कब पैदा हुए थे, ये हुए थे जून और जुलाई में। तो अगर ये आ जाए तो याद रखोगे जून और जुलाई में, जून से जुलाई, जून जुलाई के बीच में होती है जो, वो होती है खरीफ की फसल। और ओ हो हो हो, ये क्या कर दिया गुरुजी, तो ये हो जाती है हमारी खरीफ की फसल, ये हो जाती है हमारी खरीफ की फसल। बोलिए क्या इतनी बात समझ में आ गई? तो ये याद रहेगा, भूलोगे तो नहीं ना। खरीफ की फसल अब अंदाजा लगा लोगे आप लोग, मैंने नाम भी बता दिया कौन सी खरीफ की है कौन सी रबी की है। एक नंबर पेपर में कल पक्का होगा, लिख के रख लो, मेरे शब्द गलत नहीं हो सकते। एक क्वेश्चन आपका रबी की फसल खरीफ की फसल पक्का आएगा मुन्ना, ठीक है। अगला हमारे पास क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से रोपड़ फसल क्या होती है। बेटा रोपड़ फसल वो फसल होती है जिसको पहले कुछ समय के लिए पहले बीज उसके डाल दिए जाते हैं खेत में, इतने इतने तैयार हो जाते हैं, उसके बाद उसको खुरपे से निकाल लेते हैं, निकाल के बाद फिर से उसको लगा देते हैं। गन्ना, धान, चाय पत्ती, तो ये सब याद रखोगे, ये सब रोपड़ वाली फसलें हैं। तो हमसे पूछा है कौन सी, तो बेटा गेहूं तो बुआई कर देते खेत में, दोबारा काट के क्या लगाते मिट्टी में? नहीं, तो रोपड़ नहीं है। चना में भी ऐसा नहीं होता, मूंगफली में भी ऐसा नहीं होता, गन्ना में होता है, गन्ना में होता है, चाय में होता है मुन्ना, ठीक है, गन्ना है, चाय है, धान है, धान यानी कि चावल, धान का मतलब चावल, rice, yes please give me rice. Correct answer क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा गन्ना, याद रहेगा। अब है कि हमारे पास कौन सी रबी की फसल है, तो बच्चों देखो धान, फिर उसके बाद कपास और काला चना, ये जो होते हैं ये कब इनकी बुआई होती है? ये इनकी बुआई होती है धान की। काला चना, बेटा काला चना और चना अंतर है दोनों में, याद रखोगे, काला चना, ठीक है, इनकी बुआई जो होती है वो होती है हमारी जून जुलाई के आसपास, ठीक, जून जुलाई के आसपास। कपास की भी जून जुलाई के आसपास। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? गेहूं, क्योंकि गेहूं ही जुलाई हो, इसकी जो बुआई होती है वो कब होती है? कुछ लोग अक्टूबर में और कुछ लोग आलसी लोग होते हैं, वो लोग कभी कहो जनवरी के स्टार्टिंग में बुआई करें, कहेंगे साठा गेहूं बोलो भैया, तो यह है दिसंबर, याद रहेगा, दिसंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलेंगे भाई साठा गेहूं बोलो, साठ दिन में पैदा हो जाएगा, ठीक है। अगला देखो, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वाधिक गेहूं होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश पहले स्थान पे, पंजाब दूसरे स्थान पे। नाम याद रखना, गलत मत करना, ठीक है। चले आगे अगले क्वेश्चन पर, इस क्वेश्चन का आंसर दे दो। अभी मैंने इसका आंसर मुंह से बोल के बताया था, अब इसका आंसर दे दो। बच्चों की संख्या हो गई है बारह हजार, बहुत बढ़िया। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ मुन्ना, आप गुरुजी को पसंद करते हो? अगर मैं आपसे कहूं कि आप किसी को पसंद करते हो तो उसको बताना है कि आप उसको पसंद करते हो, तो आप कैसे बताओगे? जल्दी से बताओ, कैसे बताओगे? उससे बोलोगे, है ना, उससे कहोगे, उसको लिखकर कुछ दोगे, है ना। और हमको अगर पसंद करते हो तो क्या दोगे? समझ गए होगे ना तुम लोग? गुरु दक्षिणा। लाइक का बटन दबा दो जल्दी से, फटाफट से। ग्यारह हजार बच्चे लाइक कर चुके हैं, हमारे कहने ही से दो हजार और बढ़ जाएं तो हम जान जाएंगे हमको लाइक करते हो तुम लोग, पसंद करता है मेरा मुन्ना हमको। मोटा अनाज, मोटा अनाज यानी कि बेटा क्या? ज्वार, याद रखोगे। मोटा मतलब, मोटा मतलब मोटू मतलब ज्वार, याद रहेगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ज्वार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस वस्तु का निर्माण भारत नहीं करता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन 2020 के एग्जाम में पूछा गया है कि इसमें से कौन सी ऐसी वस्तु है जिसका निर्माण भारत नहीं करता है। जल्दी से बता दीजिए बेटा, लॉन्ग आंसर भी होगा, मैं आपको दिखा देता हूं। मैं आप देखो, जो बच्चे शुरू से नहीं ज्वाइन किए ना उनको भी नहीं पता है। इतने क्वेश्चन होने के बाद यहां से लघु और दीर्घ उत्तरीय भी शुरू होगा, होगा सब कुछ, लेकिन इंतजार करो मुन्ना, इंतजार का फल मीठा होता है, थोड़ा इंतजार कर लो, ठीक, थोड़ा इंतजार कर लो।
अये हाय, कहां निकल गए सर जी, छोड़ो वापस से आ गए। किस वस्तु का निर्माण भारत नहीं करता है? देखो भारत कॉफी भी बनाता है, भारत तंबाकू भी बनाता है, क्योंकि भारत अगर तंबाकू नहीं बनाएगा तो बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। बिना तंबाकू के लोग लैट्रिन जाते नहीं सवेरे सवेरे, बड़ी दिक्कत हो जाएगी भैया, फिर बाहर से मंगाना पड़ेगा। चाय, चाय सवेरे मम्मी लोग बिना चाय के काम ही नहीं चलता इन लोग का। उर्वरक यानी कि खाद ऐसी चीज है जिसका निर्माण भारत नहीं करता, बाहर से आती है। ठीक, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, निम्नलिखित में से धात्विक खनिज कौन सा है? निम्नलिखित में से धात्विक खनिज कौन सा है? तांबा है, अभ्रक है, हीरा है, चूना पत्थर है। धात्विक खनिज, अगर अभ्रक की बात करें तो this is a very most important question, और अभ्रक से पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन बनेगा जो मैं लेकर आया हूं आज। ठीक, तो धात्विक खनिज पूछा है तांबा, क्योंकि सबको पता है तांबा यानी तांबे के बहुत सारे अयस्क होते हैं, आपने साइंस में भी पढ़ रखा है, है ना, कि तांबे के कॉपर क्यूप्राइट, है ना, कॉपर मैलेकाइट, कॉपर क्यूप्रस, याद रहेगा, तो हमारा तांबा हो जाएगा। अगला है झारखंड की कोडरमा खान से क्या संबंधित है? अब आप इस प्रश्न में ये नंबर देखो, 2011 में, 13 में, 19 में, 23 में लगातार पूछा जा रहा है कि झारखंड की कोडरमा जो खान है उससे क्या संबंधित है, है ना, कि लौह अयस्क से संबंधित है, तांबे से संबंधित है, अभ्रक से संबंधित है या बॉक्साइट अयस्क से संबंधित है। जल्दी बता दो सारे बच्चे। सात बजते ही बच्चों की संख्या हो गई तेरह हजार, क्योंकि सारे बच्चों को पता है गुरुजी सात बजे से पढ़ाते हैं, लेकिन आज एक घंटे पहले पढ़ाया था। तो बच्चों ये किससे संबंधित है? अभ्रक से संबंधित है। और क्वेश्चन बन सकता है कि अभ्रक सबसे ज्यादा कौन सी खान में पाया जाएगा, तो कोडरमा खान में पाया जाएगा। कोडरमा खान कहां पे है? झारखंड में है। इससे आपका मैप में भी क्वेश्चन बन सकता है, मैप में भी क्वेश्चन बन सकता है। और झारखंड मैप में किधर है वो आपको पता है कि भारत का मान लीजिए कि ये नक्शा है, तो भैया इधर ऐसे यहां पे झारखंड है, याद रहेगा। क्लियर है मुन्ना? चलो अगला है कि कोलार किससे संबंधित है? कोयले से है, सोने से है, अभ्रक से है, मैंगनीज से है। फटाफट से आंसर करते रहो, कोलार किससे संबंधित है? कोयले से, सोने से, अभ्रक से, मैंगनीज से। बोल दे दीजिए सर जल्दी से इन लोगों को, कोलार किससे संबंधित है? जल्दी जल्दी से आंसर दे दो भाई फटाफट से। नहीं बेटा गलत नहीं होगा, परेशान मत हो, ओएमआर में आलेखन किया है और उसमें प्राविधिक किया है, टेंशन मत लो। ठीक, कोलार किससे संबंधित है? तो कोलार संबंधित है किससे? सोने से। ठीक है, ये कोलार किससे संबंधित है? सोने से संबंधित है। ये मैप का भी क्वेश्चन आपका बन सकता है कि आपसे पूछा जाएगा कि कोलार किससे संबंधित है, तो सोने से है। मुंबई हाई, मुंबई हाई ये बच्चों क्यों प्रसिद्ध है, किसके लिए? आपसे पूछा जा सकता है कि पेट्रोलियम की खदान पूछी जा सकती है, यह पूछा जा सकता है कि भैया बताइए पेट्रोलियम जो है वो सबसे ज्यादा कहां पाया जा रहा है। तो आपसे ऑप्शन में दे रख दे सकते हैं मुंबई हाई, है ना, या आपको दे सकते हैं अलग अलग नाम बहुत सारे और दे सकते हैं। तो पेट्रोलियम हो गया, तांबे के लिए हो गया, सौर ऊर्जा के लिए हो गया, कोयले के लिए हो गया। तो कोयले के लिए अभी हम आगे बताने वाले हैं, इसके लिए सबसे पहले बता दूं जल्दी से, मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? 2022 का क्वेश्चन है और एनसीईआरटी का क्वेश्चन है कि मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है। तो मुंबई हाई प्रसिद्ध है किसके लिए? पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। ये क्वेश्चन आपका मैप में आ सकता है कि मुंबई हाई ये हमारा पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद है कि भारत में पवन ऊर्जा का विशाल फार्म कहां पर है। ये क्वेश्चन अभी मैंने जब स्टार्टिंग में मुंह से बोलकर जब मैं पवन ऊर्जा समझा रहा था तो मैंने आपको समझाया भी था, मैंने नाम भी लिए थे कुछ क्षेत्रों के, उसी में से क्वेश्चन आ गया भाई कि पवन ऊर्जा का विशाल फार्म कहां पर है? जम्मू कश्मीर में, हिमाचल में, उत्तराखंड में, तमिलनाडु में। और तमिलनाडु किधर है? तमिलनाडु सबसे नीचे है, याद रहेगा। तमिलनाडु केरल दोनों अगल बगल हैं ऐसे, है ना, मैप में, इस तरफ तमिलनाडु, इस तरफ केरल, याद रहेगा। जल्दी जल्दी बता दो, तमिलनाडु, चेन्नई वहीं पे है ना, जल्दी से बताइए, जल्दी से। और मैप के लिए मैंने अलग से क्वेश्चन करा रखा है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? तमिलनाडु। सर कितने बच्चे हमारे सही आंसर दिए हैं? 57% मुन्ना हमारा सही हुआ है, 57% हमारी मोटी सही हुई है, बच्ची हमारी प्यारी प्यारी। और उसके बाद हमारा आ, हर बच्चा लगभग सत्तावन परसेंट मतलब सही है बच्चा हमारा, वेल डन, बहुत बढ़िया। कल पेपर में फोड़ के आओगे तो करेक्ट आंसर होगा तमिलनाडु। अगला है कि ऊर्जा का परंपरागत, देखो ये मैंने आपको समझाया था अभी कि ऊर्जा का परंपरागत मतलब, परंपरागत मतलब अनवीकरणीय, गैर परंपरागत मतलब नवीकरणीय। और हमसे परंपरागत पूछा है तो देखो ये क्वेश्चन आपका पेपर में शॉर्ट का बनेगा और इंतजार करना, अभी शॉर्ट भी कराएंगे। आप चाहते हो ना कि कल पेपर में मैं पूरे क्वेश्चन कर ले जाऊं, मैं जितनी बात आपको बता दूं इतना कर लेना, मैं दावे के साथ कहता हूं कल पेपर में आप जब पेपर से बाहर निकलोगे, साल भर अगर आपने कुछ भी एसएसटी में नहीं पढ़ा तब भी सत्तर में से साठ का करके आओगे। और अगर पढ़ा है कुछ, सिर्फ मेरी क्लासेस से रिवीजन कर लोगे, जितना मैं आपको बता दूं बस उतना कर लोगे, पूरे नंबर लाओगे। पांच वीडियो पहले दिए हैं, छह हो गए हैं, एक मॉडल पेपर और दे दिया हमने, छह वीडियो पहले हैं, ये सातवां वीडियो है और कल सवेरे पांच बजे एक और स्पेशल वीडियो आ जाएगा।
जिसमें हम आपको कुछ हिंट दे देंगे बस, ठीक। तो बच्चों ये क्या है कि ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है। तो बच्चे हमसे प्राकृतिक गैस, बायो ऊर्जा, ये जो ऊर्जा है ना आपको दिख रही ना, ये परंपरागत नहीं है, सिर्फ हमारी प्राकृतिक गैस हमारी ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है। करेक्ट आंसर हो जाएगा प्राकृतिक गैस। बच्चे सीधी है कि नहीं सर? भाई भूतापीय ऊर्जा ये हमारा गैर परंपरागत स्रोत है, या फिर ये जो भूतापीय ऊर्जा है, गैर परंपरागत का मतलब नवीकरणीय। याद रहेगा, गलत तो नहीं करोगे? बोलो क्लियर है इतनी बात? करेक्ट आंसर अभी मैंने समझाया आपको, अभी मैंने समझाया। अभी देखो मैं आपको कुछ दिखाता भी हूं, ठीक। अभी मैं इस टॉपिक को ही पूरा खत्म कर देता हूं मुन्ना, ताकि आपको कभी अब दिक्कत ही ना हो, ठीक। आपको कोई दिक्कत ही ना हो, फट से स्क्रीनशॉट मारना और इसके बाद गलत मत करना, ठीक। फट से स्क्रीनशॉट मारना और देखो, देखो जरा ध्यान से क्या लिखा है, पढ़ो क्या लिखा है। लिखा है कि परंपरागत तथा गैर परंपरागत ऊर्जा साधन। देखो परंपरागत मतलब ऊर्जा के परंपरागत साधनों में लकड़ी आएगी, कोयला आएगा, पेट्रोलियम आ जाएगा, है ना, फिर उसके बाद प्राकृतिक गैस आ जाएगी, जीवाश्म ईंधन आ जाएगा, जीवाश्म आ जाएगा, ठीक। ऊर्जा के गैर परंपरागत में सौर ऊर्जा आएगी, पवन ऊर्जा आएगी, बायोगैस आ जाएगी, भूतापीय ऊर्जा आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद ज्वारीय ऊर्जा आ जाएगी या फिर हमारी परमाणु ऊर्जा आ जाएगी। याद रहेगा, बायोगैस गोबर गैस की बात हो रही है। तो ये जो आप ये नाम याद रखोगे ना कि परंपरागत और गैर परंपरागत, गैर परंपरागत मतलब नवीकरणीय, आप और परंपरागत मतलब, परंपरागत का मतलब कि अनवीकरणीय, राइट। तो ये नाम याद रखोगे बस हो जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लो फिर। अभी इस तरीके से बहुत सारी चीजें लेकर आया हूं, अभी तो बच्चों शुरुआत हुई है, आज की क्लास लास्ट तक देख लेना बस, और उसके बाद जो मैं लास्ट में और बता दूं कुछ करने को वो रात में कर लेना, बस काम हो गया भाई, ठीक है। चलें बच्चों आगे, अभी तो थोड़े और भी क्वेश्चन है ना, तो करेक्ट हो जाएगा ये। अब है कि रानीगंज कोयले की खान कहां स्थित है, ये क्वेश्चन आपका कहां से बनेगा, मैप में बनेगा कि भैया रानीगंज कोयले की खदान कहां से, कहां स्थित है, मैप में आ सकता है, और या फिर आ सकता है आपका MCQ कि बिहार में है, पश्चिम बंगाल में, झारखंड में, उड़ीसा में है। जल्दी से रानीगंज कहां से है, जल्दी से बता दो मुन्ना, जल्दी से, जल्दी जल्दी से।
आगे चलें, देखो, और हाँ एक मेरी सलाह है, अगर आपका कोई भी दोस्त या कोई भी अभी है जो नाइन्थ क्लास में है, आपका छोटा भाई है, तो पुराना कोर्स कोई नहीं खरीदेगा, अन्यथा 31 मार्च के बाद वो डिलीट हो जाएगा तो आपका नुकसान हो जाएगा। नया कोर्स टेंथ क्लास का बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है, कल आपको पता चल जाएगा कि नया कोर्स कब लॉन्च होगा, किस डेट से चलेगा, कब तक वैलिडिटी होगी, कितने का कोर्स होगा, कैसे होगा, क्या-क्या मिलेगा, कौन-कौन से सब्जेक्ट मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। पुराना अभी कोर्स नहीं लेना है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका, पश्चिम बंगाल में। और याद रखिएगा ये जो पश्चिम बंगाल है, ये भैया मैप हमने आपको पढ़ाया है, मैप में आपको पता होगा पश्चिम बंगाल किधर है। आपको ये क्वेश्चन याद रखना है कि भैया रानीगंज कोयले की खान बच्चों पश्चिम बंगाल में है, ठीक, याद रहेगा। आगे चलें, चलो अभी है कि निम्नलिखित में से कौन सा कुटीर उद्योग है, हथकरघा, सीमेंट, कागज या लौह। एक क्वेश्चन चार नंबर का बनेगा कि कुटीर उद्योग और लघु उद्योग में क्या डिफरेंस है, अंतर क्या है। ला, लाया हूं मैं, समझाऊंगा अभी। तो आपका क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कुटीर उद्योग है, है ना भैया। 2016, 12 और 11 में पूछा गया। ये जो एक नंबर आप हर क्वेश्चन में देख रहे हो, ये लास्ट टाइम में मैं नंबर की नंबरिंग करना भूल गया और जल्दबाजी में रह गया है, क्योंकि ये स्लाइड 245 पेज की है और इसको बनाने में मुझे 12 घंटे से ज़्यादा बैठकर काम करना पड़ा है, 12 घंटे से ज़्यादा, तब ये स्लाइड तैयार हो पाई है। तो समझ सकते हैं आप कि इसको बनाने में कितना समय लगा है। कुटीर उद्योग है, देखो सीमेंट, कागज, लौह इस्पात, ये कुटीर उद्योग नहीं है, ये तो लघु है। क्या है ये? लघु उद्योग है। और लघु उद्योग जो होते हैं इनको चलाने में जो लागत लगती है, नोट कर लो, लागत जो बुक कहती है वो कहती है कि 5 करोड़ रुपया के आसपास लागत लगती है। अब आप सोचोगे सर जी अगर हमको कागज उद्योग चलाना है तो इतना पैसा चाहिए, हाँ। अगर आपको लौह इस्पात चलाना है तो इतना पैसा चाहिए। जरूरी नहीं है, बुक कहती है कम में भी काम चल जाएगा, ठीक। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा कि कुटीर उद्योग ये हमारा हथकरघा होता है और इसमें कम लागत लगती है। इसके बाद है हमारे पास कि भारत का मैनचेस्टर और पूर्व का बोस्टन क्या कहलाता है। मतलब अगर आपसे भारत का मैनचेस्टर पूछ लेते हैं या पूर्व का बोस्टन पूछ लेते हैं तो आप क्या आंसर करोगे? कानपुर, मुंबई, अहमदाबाद, जमशेदपुर। जमशेदपुर किसके लिए फेमस है? अभी आगे क्वेश्चन मिलने वाला है, है ना। अहमदाबाद किसके लिए फेमस है? कपड़ों के लिए। फिर उसके बाद मुंबई किसके लिए फेमस है? कानपुर किसके लिए फेमस है? अगर आपसे पूछ लिया जाए उत्तर भारत का, अगर आपसे पूछ लिया जाए उत्तर भारत का मैनचेस्टर पूछ लिया जाए, क्या उत्तर भारत का अगर आपसे मैनचेस्टर पूछ लिया जाए तो करेक्ट आंसर होगा इसका क्या? कानपुर। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए भारत का मैनचेस्टर या पूर्व का बोस्टन, तो नाम याद रहेगा भैया का अहमदाबाद याद रहेगा। ठीक है, भारत का मैनचेस्टर, तो भारत का मैनचेस्टर याद रहेगा अहमदाबाद। ठीक है, चलो भाई अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? अभी अभी हमने आपको बताया कानपुर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, अगले क्वेश्चन पे आएंगे। भिलाई लौह इस्पात कारखाना किस राज्य में स्थित है? यह क्वेश्चन आपका मैप में बन सकता है, यह क्वेश्चन आपका मैप में बन सकता है मुन्ना, यह क्वेश्चन आपका मैप में बन सकता है। आंसर करिए फटाफट से, सारे बच्चे जल्दी जल्दी से बताओगे कि क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। अभी तक बेटा एक भी क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ, हुआ है, ऐसा मत कहो कि गुरुजी क्वेश्चन रिपीट हो गया, एक भी क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ। मेरे शब्द, जैसे मैं एक क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूं, फिर उसके बाद हो सकता है उसी क्वेश्चन में मैं चार पांच क्वेश्चन बता जाऊं, तो इसलिए ऐसा हो सकता है। ठीक, तो भिलाई लौह इस्पात कहां है? छत्तीसगढ़, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सर कितने लोग इसका छत्तीसगढ़ आंसर कर रहे हैं? चालीस परसेंट, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, भिलाई लौह इस्पात कहां आया है भैया? छत्तीसगढ़ में। अगला है कि राउल जी, चौदह हजार से ज्यादा बच्चे हैं, वाह क्या बात है, चौदह हजार प्लस लाइव, भैया दिल खुश कर दिया मुन्ना आप लोगों ने आज हमारा। ठीक है, आपने दिल खुश कर दिया है कि चौदह हजार से ज्यादा लाइव है कि राउरकेला इस्पात कारखाना किस राज्य में है? बिहार में है, छत्तीसगढ़ में है, उड़ीसा में है, उत्तर प्रदेश में है। भाई देखो लौह इस्पात वो वाला याद रखना जो मैंने अभी पीछे बताया, भिलाई लौह इस्पात। और राउरकेला इस्पात कारखाना ये कहां है? बिहार में, झार बिहार में, उड़ीसा में, उत्तर प्रदेश में, कहां पे स्थित है? जल्दी बता दो। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? उड़ीसा। याद रखोगे कि भैया राउरकेला से याद रखोगे क्या? ठीक, राउरकेला से याद रखोगे ममता बनर्जी जी को, वो पश्चिम बंगाल में थी, ये उड़ीसा है, ममता बनर्जी जी को याद करने की जरूरत नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा। क्या हो जाएगा? उड़ीसा। ऐसे भी लिखा हो सकता है आपके पेपर में उड़ीसा कि राउरकेला इस्पात कारखाना, इस्पात मतलब समझते हो स्टील की बात हो रही है। ये क्वेश्चन आपका मैप में पक्का बनेगा, मैप में बनने के चांस पूरे हैं। और अगर मैप में आपने सिर्फ नाम लिख दिया कि राउरकेला उड़ीसा में है, मैप में आपने गलत निशान उड़ीसा का लगा लिया, तब भी आधा नंबर मिलता है। पता है आपको, ये जानकारी होनी चाहिए ना। ठीक, चलो अब इसके बाद है कि निम्नलिखित में से किसे इस्पात नगरी कहा जाता है? ठीक है, किसे इस्पात नगरी कहा जाता है यह बता दो भैया। भिलाई, बोकारो, जमशेदपुर, राउरकेला, इस्पात नगरी के नाम से कौन फेमस है?
क्या इलेवेंथ में आप पढ़ाओगे? हाँ पढ़ाएंगे। गुरुजी मैप के क्वेश्चन कहां से देखें? बेटा मैप का क्वेश्चन इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अलग से लिंक दी गई है, उसमें हमने स्पेशल मैप पढ़ाया है एक घंटे में, तो वो आप देख सकते हो। बेटा इस्पात नगरी किसे कहा जाता है? तो याद रखोगे क्या? जमशेदपुर। क्या? जमशेदपुर, इससे याद रखोगे इस्पात नगरी। भिलाई, मैंने भिलाई कहां बताया, फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। भिलाई छत्तीसगढ़, राउरकेला उड़ीसा, इस्पात नगरी ये है हमारी जमशेदपुर। और तीनों जो हमने बताए उड़ीसा, जमशेदपुर, छत्तीसगढ़, सब इस्पात से संबंधित है, लेकिन इस्पात नगरी किसको कहा जाता है? जमशेदपुर को कहा जाता है। अगला देखो, कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? चूना पत्थर मतलब कैल्शियम कार्बोनेट, चूना पत्थर मतलब कैल्शियम कार्बोनेट, और कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग कच्चे माल के रूप में कौन करेगा? पटसन, चीनी, एल्यूमिनियम। भाई चूना पत्थर है ना, तो सीमेंट किससे बनेगी? किससे बनेगी? इसी से तो बनेगी। प्लास्टर ऑफ पेरिस, उसका भी इस्तेमाल होता है सीमेंट में, है ना, यानी जिप्सम का इस्तेमाल भी तो होता है, तभी तो वो जमाने के काम आता है। तो सही आंसर हो जाएगा सीमेंट उद्योग में इसका प्रयोग होगा, सीमेंट में होगा। याद रहेगा? याद रहेगा बच्चों? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि कौन सा उद्योग बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है? बेटा बॉक्साइट किसका अयस्क है? अगर आपको यह पता है तो आंसर पता है। अगर आपको यह पता है कि बॉक्साइट किसका अयस्क होता है तो समझ लो आंसर पता है। जल्दी से सब लोग जल्दी बता दो कि भैया कौन सा उद्योग बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है। जो बच्चे डर रहे हैं कि मैप कैसे भरें, इस वीडियो को पूरा देखो, लास्ट तक सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। तो बॉक्साइट, अभी चुपचाप वीडियो को फॉलो करो, एक एक पॉइंट नोट करो। जैसे ये क्वेश्चन आया, आपने डाला बॉक्साइट, डैश लगा के लिखा एल्यूमिनियम, बस इतना काम आज करो। पेपर लेके बैठो और एक पेज लेके बैठो, नोट्स बनाओ। जैसे बॉक्साइट आया, आपने तुरंत डाला क्या? बॉक्साइट एल्यूमिनियम, ऐसे डाला आपने। आपने डाला इस्पात नगरी जमशेदपुर, आपने डाला भिलाई, या सामने लिखा छत्तीसगढ़, आपने डाला राउरकेला, सामने डाला उड़ीसा, ऐसे लिखो, ठीक है। चलो, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग राजमार्ग, तो आप ऐसे लिखो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग, डैश लगाओ और तुरंत टिक मारो एन एच फोर्टी फोर। क्या? एन एच फोर्टी फोर, ये भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, जो कहां से शुरू होता है? जो शुरू होता है भारत के उत्तर से, यानी कि बच्चों सबसे ऊपर श्रीनगर से कहां तक जाता है? कहां तक जाता है बच्चों बताओ जल्दी से, बोल दे कश्मीर से कन्याकुमारी, और कन्याकुमारी कहां? बिल्कुल नीचे, ठीक है। तो बच्चों भारत के उत्तर से दक्षिण की तरफ जाता है और ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों क्या? एन एच फोर्टी फोर। बच्चों कितना परसेंट आप आंसर दिए हो सर बताएंगे, बताइए आदर्श सर कितना परसेंट है। और आदर्श सर कौन है ये आप लोग पूछ रहे थे, हमने दूसरे वाले चैनल पर सर के साथ एक फोटो डाली है, ब्लैक कलर का वो क्या पहने हैं, हमारे तरीके से कपड़ा वपड़ा पहने हैं भैया, ब्लैक कलर का कुर्ता पहने हैं, वो है आदर्श सर। 85% बच्चों ने आंसर करेक्ट दिया है, गलत नहीं करोगे कल के पेपर में। निम्नलिखित में से कौन से दो दूरस्थ स्थित स्थान पूर्व पश्चिम गलियारा के द्वारा आपस में जुड़ते हैं? अब देखो ये 2020 का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, ध्यान से देखो, मैप में बनेगा ये, मैप में कैसे बनेगा कि कौन से दो, कहेंगे दो दूरस्थ स्थित स्थान पूर्व पश्चिम गलियारा, बस आप इतना नोट करो, पूर्व डैश पश्चिम गलियारा द्वारा आपस में जुड़ते हैं। नाम याद रखोगे सिलचर पोरबंदर। क्या? सिलचर पोरबंदर, सिलचर पोरबंदर इसका करेक्ट आंसर होगा। मुंबई नागपुर, मुंबई कोलकाता, नागपुर हैदराबाद नहीं, सिलचर पोरबंदर। और ये कहां है सबको पता है, गुजरात। ठीक, आगे चले क्या, इसके बाद हमारे पास है भारत की सबसे लंबी परिवहन प्रणाली कौन सी है? सबसे लंबी परिवहन प्रणाली, रेल परिवहन, सड़क परिवहन, वायु परिवहन या फिर जल परिवहन। जल्दी जल्दी से बता दो, फटाफट से, जल्दी जल्दी से बता दो। और हां देखो, ये जो सिलचर पोरबंदर है ना, जब मैंने अपना एक वीडियो अपलोड किया था पहला मॉडल पेपर, उसमें सिल्वर पोरबंदर लिखा था, वहां मिसप्रिंट हुआ था और मैं जल्दी से बोलकर चला गया सिल्वर पोरबंदर, ठीक है। और मैंने बोला था मुझसे या नहीं बोला था मुझे आइडिया नहीं है, पर मैंने टिक उसमें सिल्वर पोरबंदर था, जबकि सिलचर पोरबंदर होता है, याद रखिएगा, ठीक। I accept my, क्या बोलते हैं, अंग्रेजी नहीं आती हमको, कमियां, ठीक है। तो <laughs> भारत की सबसे लंबी या भारत की सबसे बड़ी परिवहन प्रणाली कौन सी है? रेल परिवहन, क्योंकि भैया रेल नहीं होगा तो काम कैसे चलेगा, हर इंसान जहाज से नहीं घूम सकता ना, इसलिए रेल परिवहन सबसे लंबा या सबसे बड़ा परिवहन है। और ये भारत के अलग-अलग राज्यों को जोड़ता भी है। आपको घूमना हो, कहीं जाना हो, चुपचाप टिकट कराओ, 500, 600, 700, 800 वाला बिल्कुल घूम लो, उतना भी पैसा नहीं है, जर्नल में बैठ के चले जाओ, घूम लो आराम से, ठीक। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रेल परिवहन। फिर उसके बाद है कि निम्नलिखित में से संचार का माध्यम कौन सा है? संचार, संचार मींस कि कम्युनिकेशन। अब ये आपसे पूछा गया है भैया, आपको बताना है भैया, जल्दी से बता दो, ठीक है भैया। आपसे पूछा गया है कि संचार का माध्यम आपसे पूछा गया है कि भैया कौन सा है, संचार का माध्यम कौन सा है? वायुसेना है, रेल सेवा है, दूरदर्शन है या जल सेवा? सभी को पता है दूरदर्शन है ना, डीडी नेशनल, याद रहेगा बच्चों। हाँ, इस यही तो है संचार का माध्यम, इसी में तो हम लोग क्रिकेट देखते थे बचपन में। आपको पता है 2011 की बात बताऊं मैं आपको, बस 30 सेकंड लूंगा थोड़ा हटके ताकि आपका माइंड भी फ्रेश हो।
2011 वर्ल्ड कप भारत बनाम श्रीलंका। हमारे घर में टीवी तो है बट हमारे गांव में लाइट नहीं थी, ट्रांसफार्मर जल चुका था, हमारे खेतों में पानी लगा हुआ था, हमारे, हमारे खेतों में पानी लगा हुआ था और मतलब हम खेत में थे। और उस समय 2011 में गुरुजी आप कौन सी क्लास में थे बता दो, ये भी नाइन्थ क्लास में थे। 2011 में क्रिकेट का बुखार हमारे ऊपर चढ़ा हुआ था, नाइन्थ क्लास में हम थे। और हमारे एक, अ, गांव में एक इंसान जो रहते थे उनका नाम था दर्शन, और वो क्या करते थे दर्शन बाबा जी, वो रेडियो सुनते थे। रात में सो गए थे, उनका रेडियो उठा लाए थे हम, और खूब उसके बाद बढ़िया क्रिकेट विकेट सुना और उसके बाद फिर वहां रेडियो वापस कराए। ठीक, तो ये एक दूरदर्शन क्या है, संचार का माध्यम है। बस आपको फ्रेश करने के लिए, कुछ अपनी पुरानी यादों को आपके साथ साझा करने के लिए ये चीजें बताई हैं। वापस से शुरू करते हैं, क्योंकि जिंदगी जिस तरीके से आप जी रहे हो हमने भी उस तरीके के जिया है। ये बात बताना हमारी, अ, ईमानदारी है और ये बात हमको बतानी चाहिए ताकि आप ये डिमोटिवेट ना फील करो कि यार मैं तो, मैं तो कुछ नहीं कर सकता जिंदगी में। बहुत कुछ कर सकते हो, चाहत होगी अगर कुछ करने की, चाहत होगी अगर कुछ करने की तो वो हर मुकाम आपको हासिल होगा जिसकी आपको चाहत होगी, है ना। चलो भाई अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि भारत की पहली ट्रेन कब और किन दो स्टेशनों के बीच में शुरू हुई थी? कोलकाता से रानीगंज या मुंबई से थाने। ये कई कई पिक्चरों में बना है, आपने मूवी देखी होगी। और मुंबई से थाने, एक पता नहीं कौन सी मूवी थी, हमको मूवी याद नहीं रहती है, पर कभी-कभी सीन सामने आ जाता है। तो मुंबई से थाने इसका करेक्ट आंसर होगा, वो थाने था, मुंबई से थाने, तो थाने ही बोलते हैं, ठीक, मुंबई से थाने। तो 1853 में, ये भी याद रखोगे, मुंबई से थाने याद रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि बेल्जियम यूरोप महाद्वीप के किस भाग में, भाग में स्थित एक छोटा सा राज्य है, सॉरी देश है। देखो मैं आपको बता दूं, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बुलेट पॉइंट में नाम बता दूंगा और ये कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको नोट बता दूंगा, यार इनको कहीं नोट कर लेना। देखो बेल्जियम सबसे पहले कहां पर है, ये पश्चिमी यूरोप का है, यानी करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। एक पॉइंट हो गया आपका पश्चिमी यूरोप। दूसरा पॉइंट कि बेल्जियम में जो भी वहां पे चुनाव होता है वो तीन टाइप का होता है। पहला वहां पे केंद्रीय सरकार बनती है, दूसरा राज्यीय सरकार बनती है, और दूसरी एक और जो सरकार बनती है वो सरकार जो होती है वो वहां की एक भाषा चुनने वाली सरकार जो है, भाषा जो एक भाषा बोलने वाले व्यक्तियों के द्वारा चुनी जाती है, ठीक, तो वो तीसरी सरकार हो जाती है। फिर उसके बाद ये इसके ऊपर हमने एक शॉर्ट क्वेश्चन कल पढ़ाया मॉडल पेपर में। उसके बाद वहां तीन भाषाएं बोली जाती हैं, वो है डच पहली, दूसरी है फ्रेंच, ठीक है, उसके बाद तीसरी कौन सी भाषा है, तीसरी है जर्मन। ये तीनों भाषाएं आप याद रखोगे, ये तीन भाषाएं ही बोलने वाले लोग वहां पे होते हैं बेल्जियम में, ठीक। और ये यूरोप के महाद्वीप में स्थित एक छोटा सा देश है, ये पॉइंट भी याद रखोगे। तो ये पश्चिमी यूरोप का हिस्सा है।
बेल्जियम में तीन प्रकार की भाषाएं बोलने वाले लोग हैं, डच, फ्रेंच और जर्मन। और बेल्जियम एक यूरोप का पश्चिमी जो है, पश्चिमी यूरोप का एक छोटा सा देश है। This is a very, these are the very most important points on your screen, please screenshot, right. Next question देखो बच्चे क्या है। श्रीलंका में देखो, जहां बेल्जियम की बात होगी वहां श्रीलंका की बात जरूर होगी। श्रीलंका में कितने उपसमूह निवास करते हैं, यह क्वेश्चन 2023 का पूछा हुआ है, जल्दी बता दो। बच्चों की संख्या बढ़कर हो गई है 14,000 से बहुत ज्यादा। ग्रेट, बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी से आंसर कर दो भाई। वेरी गुड, लगभग हम लोग 15,000 के आसपास बच्चे हैं और बहुत बहुत बधाई आप सभी को कि ये वीडियो अभी तक 1 लाख बच्चे इस वीडियो को अभी तक देख चुके हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनका अब नेटवर्क चला गया होगा, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनका अभी फोन कोई लेके चला गया होगा, किसी की बैटरी खत्म हो गई होगी, लेकिन ये वापस से आएंगे और इस वीडियो को रात भर में देख के जाएंगे। कहीं आप उनमें से तो नहीं हो, छोड़ के गए बेटा तो गलत करोगे अपने साथ। कितने हैं? दो उपसमूह है वहां पे, ठीक है, याद रखोगे नाम। दोनों उपसमूह है, दो उपसमूह है, एक सिंहली उपसमूह है और एक और उपसमूह है, ठीक, वो हम अभी शॉर्ट क्वेश्चन में कवर करेंगे। अगला है कि बेल्जियम में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा नहीं बोली जाती है। अब इसका आंसर वो बच्चा कर पाएगा, मैं चाहता हूं कि 100% इस क्वेश्चन का आंसर आए। सर पोल दे दीजिए इस क्वेश्चन का, मैं चाहता हूं कि 100% बच्चा इस क्वेश्चन का आंसर सही करे। देखो भाई सुनते रहो यार जल्दी से। हाँ, सिंहली आ, सि, क्या बोलते हैं, सिंहली आ, तमिल और भारतीय तमिल, ठीक, जल्दी जल्दी से फटाफट से जल्दी जल्दी से बता दो भाई, जल्दी जल्दी से आंसर करोगे। ए बी सी डी कौन सी भैया? अभी हमने बताया था फ्रेंच, डच और डेनिश और जर्मन, इनमें से डेनिश नहीं बोली जाती है, बाकी तीनों भाषाएं बोली जाती है। सर कितने परसेंट बच्चों ने इसका आंसर दिया है सही? छिहत्तर परसेंट बच्चों ने आंसर सही दिया है। ये होती है पावर कॉन्सेप्ट की, है ना। तो आपने अभी एक बार देखा और करेक्ट आंसर किया, बट हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं किया? संघात्मक शासन प्रणाली में अधिकारों का विभाजन होता है, कैसे होता है? संघात्मक यानी संघ, और संघ का अर्थ होता है केंद्र, तो भैया जो केंद्र वाला होगा वही ऑप्शन करेक्ट हो पाएगा। संघात्मक शासन प्रणाली का मतलब होता है कि केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में ये अधिकारों का विभाजन होता है। कुछ कार्य केंद्र सरकार को दे दिए जाते हैं तो कुछ कार्य हमारे दे दिए जाते हैं किसको बच्चों?
वो दे दिए जाते हैं किसको? राज्य सरकार को। ठीक, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है कि संविधान के आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है। यह क्वेश्चन लगातार पूछा जा रहा है और मैंने इस क्वेश्चन को जब अपने कम्युनिटी पे डाला था, पता नहीं अभी तक, लेकिन उस समय तक दो लाख से ज्यादा बच्चे या लोग उस पे पोल कर चुके थे और करेक्ट आंसर दिया था, बताइए, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, लगातार सब लोग लिख रहे हैं भैया गुरुजी बाईस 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 बाईस। करेक्ट आंसर हो जाएगा बाईस। याद रहेगा, भूलोगे तो नहीं ना? बहुत ही बढ़िया। हमारे स्कूल में सारे बच्चे कहते हैं कि गुरुजी पेपर लीक कर देते हैं क्योंकि सारा पेपर तो गुरुजी की क्लास से आता है। बेटा ये सब कुछ नहीं है, थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है, बाकी आपका प्यार है कि भगवान जी साथ दे रहे हैं कि हम जो भी करा रहे हैं। हमने आठ में एक पेपर कराया और उसके बाद लोगों ने बोला अरे देखो पिछले दो तीन साल का पेपर उठा के पढ़ा दिया, अरे शर्म ना आई उनको। और उसके बाद देखो पूरा का पूरा पेपर वही आ गया। तो ये किसका है? ऊपर वाला साथ दे रहा है कि आप जैसे बच्चों के जो चार चार पांच पांच लाख बच्चे, लाख बच्चे प्यार कर रहे हैं हमको, तो समस्या कैसे हो सकती है? हाँ जल्दी बताओ बच्चे। अगला क्वेश्चन है कि संविधान में उल्लेखित या उल्लिखित तीन सूचियों में से निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में शामिल नहीं है? अभी इसमें हमने कल आपको एक शॉर्ट क्वेश्चन कराया था और हमने आपको बहुत प्यार से समझाया था समवर्ती सूची के बारे में, याद होगा आपको मॉडल पेपर में। कौन सा समवर्ती सूची में शामिल नहीं तो नहीं लिखा है, लिखा है कि शामिल है। ठीक है, कौन सा समवर्ती सूची में शामिल है? शिक्षा, कृषि, पुलिस, रक्षा, कौन सी सूची में शामिल है? भैया शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा शिक्षा अर्थात शिक्षा। अगला है कि नगर निगम के प्रमुख को क्या कहते हैं? अब देखिए बहुत सारे बच्चे गांव से होंगे, तो अगर गांव में पांच गांवों को मिलाकर क्या चुना जाता है? प्रधान चुना जाता है। तो प्रधान इसका आंसर क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। और जब कोई भी एक इलाका, कोई भी एक क्षेत्र क्या होता है, नगर निगम के अंतर्गत आ जाता है, जैसे अभी हमारे यहाँ मोहनलालगंज जो है वो नगर निगम के अंतर्गत आ गया है। तो अब यहां पे जो भी चुना जाएगा उसको क्या कहेंगे? क्या बोलेंगे? मेयर बोलेंगे, चेयरमैन बोलेंगे, सचिव बोलेंगे या प्रधान बोलेंगे? क्या बोलेंगे जल्दी बताओ। नगर निगम, देखो एक होता है नगर निगम और एक होता है नगर पंचायत, दोनों में डिफरेंस होता है। अगर आपसे पूछा जाए नगर निगम तो आंसर होगा क्या? मेयर इसका आंसर होगा। ठीक है, मेयर इसका आंसर होगा। अगर हो कि नगर पंचायत तो वो क्या होगा? वो होगा मेयर। अब मैं जानता हूं कि बहुत सारे बच्चे उन्नाव जिले से, मौरावा से इस वीडियो को देख रहे होंगे, उन्हें पता है कि हमारे यहाँ चेयरमैन होता है, क्योंकि हम, हम मौरावा एक नगर पंचायत है। कुछ बच्चे लखनऊ में इसको मोहनलालगंज एरिया से देख रहे होंगे, तो उनको पता है कि हमारे यहाँ मेयर चुना जाएगा, ठीक, या बक्सी का तालाब, तो या इन एरिया से अगर देख रहे हैं, बड़े खुश हो गए होंगे वो बच्चे मौरावा वाले, मोहनलालगंज वाले। तो नगर निगम के प्रमुख को क्या बोलते हैं भैया? मेयर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और नगर पंचायत हो जाए तो चेयरमैन बोला जाएगा, और अगर बोल दिया जाए प्रधान तो बच्चों पांच गांवों में जो एक सरपंच जो चुना जाएगा, ठीक, तो पांच गांवों को मिलाकर एक नागरिक, नागरिक चुना जाता है, उसको हम लोग प्रधान बोल देते हैं। अब आते हैं लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। अब यहां से मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि हमारी गाय ने बच्चा दिया है आज से पंद्रह दस दिन पहले, और इसका लड्डू बन के आया पहली बार, आह मजा आ गई। ठीक है, चलो अयो तो चलो लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखो। अब यहां पर मेरी बात सुनो, अगर कल सवेरे आप चाहते हो कि आपको सारे क्वेश्चन लघु दीर्घ मिले तो इन इकतालीस प्रश्नों को छोड़ना मत। जैसे जैसे एक्सप्लेन करूं क्या पकड़ने की कोशिश करना, मैं बताता हूं। यहां से मेरे जो वर्ड्स होंगे, एक एक क्वेश्चन, एक एक पॉइंट एक्सप्लेन करने में आप ध्यान देना। आपका ऑब्जेक्टिव यानी आपका एम, आपका गोल वो होना चाहिए कि आप जो है हमारे कीवर्ड्स को पकड़ो, ठीक। दूसरी बात मेरे बच्चों, आप क्या सुनो मेरी बात, मैं इकतालीस प्रश्न लाया हूं। कितने? इकतालीस प्रश्न लाया हूं, जिसमें से पच्चीस मैं एक बार में कराऊंगा, फिर मैं कुछ ऑब्जेक्टिव कराऊंगा, फिर मैं कुछ और ये जो बचे हुए सोलह होंगे वो कराऊंगा, फिर मैं ऑब्जेक्टिव कराऊंगा। इकतालीस प्रश्नों से बाहर कल एक भी क्वेश्चन पेपर में नहीं आएगा। सुनो, अब कल पेपर में आपको कुछ क्वेश्चन मिलेंगे जो आपको चार नंबर के मिलेंगे, और चार नंबर के चार प्रश्न आते हैं तो आपको सोलह नंबर मिलेंगे। आपको कितने नंबर के मिलेंगे? सोलह नंबर के मिलेंगे। उसके बाद ध्यान से सुनना, आपको छह नंबर के चार क्वेश्चन मिलेंगे, तो ये हो जाएगा छह चौका चौबीस, यानी यहां से हो गया आपका चालीस। अब सुनो मेरी बात, सिर्फ चालीस नहीं, आपका जो दस नंबर का मैप आता है इसमें से आपका पांच नंबर का मैप तो केवल इन क्वेश्चन से पूरा हो जाएगा, और जो कि हो चुका है लगभग ऑब्जेक्टिव से, लेकिन जो पांच नंबर का मैप इससे हो जाएगा, यानी ये इकतालीस प्रश्न पैंतालीस नंबर दिलाएंगे आपको। तो क्या आप तैयार हो? बोलो, तैयार हो आप? सर लैपटॉप मेरी तरफ घुमा दीजिएगा।
अब यहां से आप मेरी बात को गौर से सुनोगे और सारे बच्चे ध्यान से सुनोगे कि अब जो मैं क्वेश्चन कराऊंगा उसमें आप क्या पकड़ोगे, कीवर्ड्स को पकड़ोगे। मेरे पढ़ाने के तरीके में अब थोड़ा उत्तेजना कम होगी, मैं साफ-साफ कह रहा हूं, क्योंकि इसलिए क्योंकि मैं समझाना चाहता हूं, इसलिए मैं बहुत ज्यादा उत्तेजना में, हाइपर में होकर मैं आपको समझाऊंगा तो आपकी चीजें छूटेंगी। एक एक क्वेश्चन को तगड़े से समझेंगे और इन 41 प्रश्नों में से आपके पेपर में जो ये 4 प्रश्न ये और 4 प्रश्न ये, 8 प्रश्न पक्का आ जाएंगे, मेरी गारंटी है। क्योंकि 41 नहीं होंगे, 41 को 2 से गुणा करो कितने हो जाएंगे, 82। क्योंकि हर एक क्वेश्चन में एक क्वेश्चन छुपा हुआ होगा। कैसे, मैं बताता हूं, सुनो। पहला क्वेश्चन कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, है ना, इसका मुख्य कारण क्या था। देखो यहां से एक MCQ पहली बात तो पक्का हो रहा है कि फ्रांस की क्रांति 1789 में हुई थी, 1789 में। क्यों हुई थी? क्योंकि फ्रांस में निरंकुश राजतंत्र था और वहां पर एक जो शासन व्यवस्था थी वो निरंकुश थी। वहां पे यह होता था कि राजा का बेटा राजा बनेगा और जो कमजोर है आर्थिक रूप से वो कमजोर रहेगा। ये वहां पे निरंकुश राजतंत्र था। निरंकुश का मतलब समझ गए आप तुम लोग। अब ये है पहला पॉइंट कि इसका मुख्य कारण क्या था। हम्म, तो एक नंबर यहां से पक्का हुआ, 3 नंबर यहां से होंगे कि दोषपूर्ण शासन व्यवस्था। फ्रांस की क्रांति का मुख्य कारण क्या था? दोषपूर्ण शासन व्यवस्था। अब आप मुझे बताओ, देखो आपने सिर्फ क्या याद किया कि फ्रांस की क्रांति का मुख्य कारण। आप क्वेश्चन पेपर में कैसे नोट करोगे, अभी मेरी बात सुनो, कॉपी लेके बैठो, शॉर्ट नोट बनाओ। सबसे पहले ऊपर हेडिंग डालो फ्रांस की क्रांति, फिर नीचे डैश लगाओ, लिखो कारण, और फिर लिखो दोषपूर्ण शासन व्यवस्था, और उसके बाद बस मेरी बातें सुन लो। अब आप देखो जरा ध्यान से, कीवर्ड्स पकड़ो। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, आपने आंसर दिया, कारण आपने लिखा दोषपूर्ण शासन व्यवस्था, इसी में सब कुछ छुपा है। दोष युक्त या दोषपूर्ण शासन व्यवस्था, यानी कि बहुत सारे दोष थे। अब वो दोष को थोड़ा थोड़ा करके सुनेंगे। पहली लाइन तो देखो यहीं से कंप्लीट हो गई। राजा देश का प्रधान था, यानी कि राजा जो कहता था वही होगा, ठीक, और वास्तु अनुसार आचरण करता था, जैसा मन होता था वैसा आचरण करता था, कोई उसके पास नियम कानून नहीं थे। शासन के अंतर्गत करों को वसूल करने की भी क्या थी प्रणाली, अत्यधिक दोषपूर्ण थी। वो जो कर वसूल करता था वो किससे, जो वहां के मध्यम वर्ग तो था नहीं, निम्न वर्ग था और उच्च वर्ग था, तो जो वहां पे निम्न वर्ग था उससे वो कर बहुत ज्यादा वसूलता था।
ठीक, और उसके बाद उच्च से नहीं करता था। तो इससे क्या होता था कि राजा का बेटा राजा बनता रहता था और अधिकार सबको नहीं मिलता था। ठीक, उसके बाद क्या था, राज्य राज्य स्वयं अपने अधिकारों द्वारा वसूल नहीं करता था, राजा ही करता था सब कुछ। अपत या अधिकार सबसे अधिक बोली देने वाले व्यक्ति को दिया जाता था, यानी कि यह जो अधिकार था वो सबसे अधिक बोली देने वाले व्यक्ति को दिया जाता था, जिसने फ्रांस के लोगों में असंतोष की भावना को प्रबल कर दिया। यानी कि जो इंसान की बोली ज्यादा लग गई वही इंसान क्या करने लगता था, कर वगैरह वसूल करने लगा, और फ्रांस के लोगों में असंतोष की भावना जो थी वो क्या हो गई, प्रबल हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि दोषपूर्ण शासन व्यवस्था, राजा का बेटा राजा बनेगा, कर वसूला जाता था गलत तरीके से। ये दो पॉइंट है जो इसके अंतर्गत आप ठोक के चले आओगे। अगला पॉइंट देखो, अगला था सामाजिक असमानता। अब इसके अंतर्गत क्या लिखोगे? देखो, फ्रांस की क्रांति का एक महत्वपूर्ण कारण सामाजिक असमानता थी। एक लाइन तो इसी में निपट गई है ना, इसी में निपट गई। फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांसीसी समाज में अधिक असमानता व्याप्त थी, दूसरी भी निपट गई, जबकि इसमें कुछ बताया नहीं गया है ना। समाज दो वर्गों में विभाजित था। अब यहां से मेन इंपॉर्टेंट शुरू होता है। प्रथम वर्ग में कुलीन तथा पादरी लोग आते थे और जो करों का भुगतान नहीं करता था, है ना। और दूसरे वर्ग में किसान और अन्य श्रमिक आते थे जो अत्यधिक करों का भुगतान करते थे। जो बातें मैंने आपको अभी बताई कि समाज में असमानता थी, कि जो वहां के पादरी लोग थे और जो वहां के उच्च वर्ग वाले लोग थे वो कर नहीं देते थे, लेकिन जो वहां के श्रमिक थे, जो वहां के किसान थे, वो कर देते थे। तो अभी आप एक बात बताओ, अगर आपको भेदभाव की भावना आपके अंदर हो जाए कि अरे भैया बड़े भैया को तो सब कुछ मिलता है, हम तो छोटे हैं, हमको कुछ मिलता ही नहीं है, तो युद्ध तो तय है घर में। बस वही हुआ यहां पर भी कि भैया बड़े लोगों से कोई मतलब नहीं, छोटे को काम कराया जा रहा है रोज। तो इसमें क्या हो रहा है भैया, वो उनसे कर लिया जा रहा है। तो इस तरीके से वहां पे उनकी सामाजिक स्थिति भी ठीक नहीं थी। ये उसका हो गया सामाजिक असमानता, ये दूसरा कारण हो गया। ये दो कारण आप लिखकर आओगे, चार नंबर आपके पक्का। बोलो क्लियर है? बोलो बच्चे, क्या इतनी बात सभी को समझ में आ गई? बेटा मैप भी कराएंगे, क्यों परेशान हो, पहले ये क्लास तो पूरी कर लो, क्यों परेशान हो? और पहले करा भी चुके हैं बच्चों मैप, समझ में आ गई बात? चलो भाई, बच्चों की संख्या सोलह हजार के आसपास है, बहुत बढ़िया। दूसरा क्वेश्चन देखो, दूसरा कि फ्रांस की क्रांति या फ्रांसीसी क्रांति की उन घटनाओं का उल्लेख करिए जिन्होंने यूरोप के अन्य भागों से संबंध रखने वाले लोगों को प्रभावित किया।
यानी कि फ्रांसीसी जब क्रांति हुई तो कुछ ऐसी घटनाएं हुई जिन्होंने, जिसकी वजह से यूरोप के जो अन्य भाग थे उनसे जो अलग-अलग संबंध रखने वाले लोग थे वो प्रभावित हो गए। अब कौन-कौन सी घटनाएं हुई थी देखो, फ्रांसीसी क्रांति की कुछ प्रमुख घटनाएं निम्नलिखित हैं जिन्होंने यूरोप के अन्य भागों को संबंध रखने वाले से अत्यधिक प्रभावित किया। भैया एक लाइन तो बन गई। अब यहां से एग्जामिनर के दिल में आया एक बढ़िया अच्छी सी चीज, और नोट करो, देखो ध्यान से, कि हम अपने आंसर को पैसेजेस में लिख रहे हैं, एक लंबा खर्रा नहीं लिखते चले जा रहे, पैसेजेस में लिख रहे हैं, हम अपने आंसर्स को लाइन में लिखेंगे। इन चीजों को ध्यान देना, इससे नंबर बढ़ता है। ठीक, अच्छा देखो, पहला है निरंकुश राजतंत्र से मुक्ति। फ्रांसीसी क्रांति के बाद क्या हुआ कि निरंकुश शासन ही खत्म हो गया। निरंकुश का मतलब अब राजा का बेटा नहीं राजा बनेगा, कोई एक इंसान कर की वसूली नहीं करेगा, सबको समान अधिकार मिलेगा। यह हो गया निरंकुश राजतंत्र का समापन। ठीक, उसके बाद देखो, फ्रांसीसी क्रांतियों ने क्रांति के समय यह घोषणा की, जो फ्रांसीसी क्रांतिकारी थे, जब फ्रांस की क्रांति हुई तो उन्होंने घोषणा करी। क्या घोषणा करी कि फ्रांसीसी राष्ट्र का यह भाग, यह भाग्य और लक्ष्य था कि वह यूरोप के लोगों को निरंकुश शासकों से मुक्त कराए। यानी ये देखो, ये लाइन तो बनाकर ही लिखी गई ना, मेन पॉइंट क्या था ये। तो आपको घटना याद रखोगे कौन कौन सी घटनाएं हैं जिनसे क्या हुआ है यूरोप। देखो भाई, पहले फ्रांस की क्रांति आई, फिर यूरोप की क्रांति हुई। तो इसमें आपको पॉइंट्स याद रखने हैं कि भैया जब फ्रांस की क्रांति हुई थी तो निरंकुश राजतंत्र जो था ना वो समाप्त हो गया था, जिसके कारण यूरोप, यूरोप के लोग बहुत प्रभावित हुए। फिर भारत के लोग भी प्रभावित हुए, भारत में भी क्या, क्या, क्या हो गई, क्रांति हो गई। फिर बात इतनी समझ में आ गई। अगला है कि जैकोबियन क्लबों की स्थापना। अब ये जैकोबियन क्लब क्या था, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब फ्रांस की घटनाओं की खबर यूरोप के विभिन्न शहरों में पहुंची, जब फ्रांस में क्रांति हुई तो इसकी सूचना अलग-अलग पहुंच गई। जैसे एक चीज सोचो, एक दिमाग लगाओ, आप ऐसे गांव में रहते हो जहां पे बगल में कोई दूसरा, अब इसको लिंक करो अपने बगल वाले गांव से, बगल वाले गांव में एक ऐसा प्रधान रहता है जो आपके, ऐसा प्रधान रहता है जिसको कोई पसंद नहीं करता, लेकिन वो प्रधान बन जाता है। कैसे बन जाता है? धांधली करके, किसी भी प्रकार बन जाता है, पसंद नहीं है। वहां के लोग उस प्रधान को एकदम निपटा दें और निपटा के वहां से शासन उसका खत्म कर दें। तो बगल वाले अगर गांव में ऐसा चल रहा होगा तो भैया क्रांति तो उधर भी तय है ना। बिल्कुल ऐसे ही हुआ था। फ्रांस में जब क्रांति हुई तो यूरोप के लोग जो थे, अरे भैया फ्रांस में तो क्रांति हो गई। जब फ्रांस में क्रांति हुई तो फिर उसके बाद क्या हुआ कि जब फ्रांस की घटनाओं की खबर यूरोप के विभिन्न शहरों में पहुंची तो छात्र तथा शिक्षित मध्य वर्गों के अन्य सदस्य जैकोबियन क्लब की स्थापना करने लगे। क्या बनाने लगे? जैकोबियन क्लब की स्थापना बनाने करने लगे, जिसके बाद इसी जैकोबियन क्लब की मदद से यूरोप में क्रांति हो गई। याद रखोगे बच्चों, क्लियर है ना? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और ये जैकोबियन क्लब की स्थापना किसने करी थी, है ना? तो इसकी स्थापना करी थी भैया छात्र जो और थे और शिक्षित मध्य वर्ग के लोग थे, उन्होंने किया था। बोलिए यहां तक फटाफट समझ में आ गया, क्लियर हो गया, मजा आ गई। चलो अगला देखो, नेपोलियन का उदय और उसका प्रभाव। अब जब फ्रांस में क्रांति हो गई 1789 में, उसके बाद नेपोलियन आया। अब नेपोलियन फ्रांस पे अपना अधिकार जमाता है और अपना एक क्या कर देता है, कोड जारी कर देता है, जिसको नेपोलियन संहिता करते हैं, कहते हैं। और कब जारी करता है? 1804 ईस्वी में, डेट नोट कर लो। और 1815 में उसकी पराजय हो जाती है, समझ रहे हो? ठीक, ये याद रखोगे। तो नेपोलियन का उदय, उसका प्रभाव, तो बच्चे फ्रांसीसी क्रांति द्वारा निर्मित की गई परिस्थितियों में नेपोलियन के लिए मार्ग खोल दिया। और नेपोलियन कौन था? ये 1790 में आया था फ्रांस में, और अपना कोड कब जारी किया इसने? 1804 में। और 1805 में इसने कहा मैं ही फ्रांस में रहूंगा, मैं ही फ्रांस का राजा हूं। और 1815 में ये मारा गया, इसकी पराजय हो गई। अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे इसको, ठीक। तो इसने नेपोलियन के मार्ग के लिए मार्ग खोल दिए, जिसके कारण यूरोप की अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए अनेक जो है वो कदम उठाए गए। तो यहां से हमने आपको तीन पॉइंट बताए। अब देखो अगला क्वेश्चन जो मैंने आपसे कहा था कि आज तक ये क्वेश्चन पेपर में कभी नहीं पूछा गया है, मैं एक ऐसा प्रश्न लेकर आया हूं जो आज तक पेपर में कभी नहीं पूछा गया है, पर मुझे पूरा यकीन है कि कल 2024 के सात सेटों में से एक ये क्वेश्चन रखा होगा। और देखो ये एक्सपीरियंस ही है, अनुभव है हमारा कि आज तक ये क्वेश्चन पेपर में नहीं आया, पर हो सकता है गुरुजी के शब्दों में सरस्वती बैठी है और उसके बाद सरस्वती माता आपको ये प्रश्न कल पेपर में दे दे। तो जरा ध्यान से सुनना। एक क्वेश्चन है मारियाना और जर्मेनिया ये कौन थे, ठीक। उसके बाद जिस तरीके से ये कौन थे, अब यहां थे नहीं थी, लेकिन थे लिखकर कंफ्यूज किया जा रहा है, ठीक। जिस तरह उन्हें चित्रित किया गया उसका क्या महत्व था, उनके चित्र बनाए गए। अब कैसे, ध्यान से सुनना, ठीक। देखो मारियाना क्या थी, यह एक ईसाई लोकप्रिय नाम है मारियाना, ठीक, जिसे फ्रांस ने जनराष्ट्र के विचार को रेखांकित करने के लिए नारी के रूप में चित्रित किया था। बस आपको दो वर्ड याद रखने हैं कि क्या याद रखना है कि जन राष्ट्र के विचार में रेखांकित करने के लिए नारी रूप में क्या किया था? चित्रित किया था। क्यों चित्रित किया था? जन राष्ट्र के विचार को रेखांकित करने के लिए। ठीक, अतः फ्रांस ने अपने स्वतंत्रता के नारी प्रतीक को यही नाम दे दिया। स्वतंत्रता का नारी प्रतीक मारियाना, आपने देखा होगा चित्र में, है ना। मारियाना की प्रतिमाएं सार्वजनिक स्थानों पर लगाई गईं ताकि जनता को राष्ट्रीय एकता और प्रतीक का स्मरण हो होता रहे। इनकी फोटो जगह-जगह लगा दी गई जिससे जनता को यह पता चले कि भैया हमारे अंदर यूनिटी है, हमारा राष्ट्र जो है वो यूनिटी वाला राष्ट्र है, एकता है, है ना। फिर उसके बाद मारियाना के चित्र सिक्कों पर, डाक टिकटों पर भी अंकित किए जाने लगे। अब आते हैं जर्मेनिया के बारे में बात करते हैं। तो अब बच्चों बताओ मारियाना में आप क्या याद रखोगे? यह एक ईसाई लोकप्रिय नाम है जो राष्ट्र हित में नारी रूप में क्या किया गया, रेखांकित किया गया। सिक्कों में, डाक टिकटों में इसको क्या किया गया, चित्रित किया गया या कहें कि बनाया गया। और उसके बाद ये राष्ट्र एकता का प्रतीक था। आप ऐसे इन पॉइंट्स को याद रखोगे और ये आपके पेपर में आएंगे। बोलिए क्या इतनी बात समझ में आ गई? ठीक, क्लियर है इतनी बात? अब उसके बाद है कि जर्मेनिया, यह जर्मन राष्ट्र की नारी रूपक थी। मारियाना फ्रांस, और ये क्या थी, जर्मेनिया यानी जर्मन, जर्मन राष्ट्र की नारी रूपक थी और मारियाना फ्रांस की। तो एक MCQ बन सकता है कि मारियाना किससे संबंधित है, फ्रांस से। जर्मेनिया किससे है, जर्मनी से। तो एक चीज बता दूं, मारियाना वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जर्मेनिया से जर्मन आप लोग आंसर कर दोगे जर्मनी, ठीक। तो यहां पे है कि जर्मेनिया के प्रत्यक्ष साक्ष्य अभिव्यक्ति के लिए वह बलूत वृक्ष के पत्तों का मुकुट पहनती थी। अब यहां से देखो जरा ध्यान से, जर्मेनिया के प्रत्यक्ष साक्ष्य ये बलूत वृक्ष के पत्तों को ये क्या करती थी, मुकुट उसका पहनती थी, जिसे जर्मन वीरता का प्रतीक माना जाता है। क्या है? जर्मन वीरता का प्रतीक और वो राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है ना, या स्वतंत्रता के ना, का नारी प्रतीक। ये दो पॉइंट भी याद रखना। जर्मेनिया के हाथ में एक तलवार थी, उस पर जर्मन तल, तलवार जर्मन राइन की रक्षा करती है। देखो जर्मेनिया के हाथ में तलवार थी, उस पर जर्मन तलवार जर्मन राइन की रक्षा करती है, वो अंकित है। और जर्मेनिया का चित्र स्वतंत्रता, न्याय, गणतंत्र जैसे विचारों का एक रूप जो था वो हमारा जर्मेनिया का एक चित्र था। तो आप ये समझ लो कि ये दो चित्र थे, ठीक, जिसको जैसे आप एक बात बताओ, जैसे हम कहें कि गांधी जी इस दुनिया में ना आए होते, नोट में छपे होते खाली, तो आप क्या बताते कि हाँ भैया गांधी जी का चिन्ह है, है ना, और ये चिन्ह है और ये छपा होता है, ऐसे बोलते कि नहीं बोलते बोलो, है ना। लेकिन अब बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा है ये।
मारियाना और जर्मेनिया। याद रहेगा मुन्ना, भूलोगे तो नहीं ना? चले अगले क्वेश्चन पर। बहुत बढ़िया। और मुझे ये देखकर बहुत अच्छा लग रहा है कि अभी भी बच्चों की संख्या उतनी ही बनी हुई है जितनी थी अभी तक। बहुत ही बढ़िया। यहां तक सभी को क्लियर आ गया समझ में? आ गया सभी को समझ में? जल्दी जल्दी से। अच्छा स्क्रीनशॉट लेना है, ले लो भैया। ठीक, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला है कि जर्मन एकीकरण की प्रतिक्रिया का संक्षेप में पता लगाइए। अब एक क्वेश्चन आ सकता है कि जर्मनी के एकीकरण में किसने योगदान दिया था, तो इसमें एक हम आपको पॉइंट बताते हैं, ये नोट कर लो कहीं पर। देखो बच्चे, मैं आपको साफ साफ कह रहा हूं, अभी तो बस हम लोगों ने समझ लो, अभी हम लोग बीच रास्ते में भी नहीं पहुंचे हैं। मैं कुछ छोटी छोटी आपको चीजें बता रहा हूं, जरा ध्यान से सुनो। इसको देखो क्या है, अगर फ्रांस की क्रांति से पूछा जाए तो नेपोलियन बोनापार्ट है ना, अगर इटली से पूछा जाए तो मैत्सनी, अगर आपसे पूछा जाए जर्मनी तो ऑटो वॉन बिस्मार्क। ये तीन नाम याद रखोगे, एक नंबर आपका कल पक्का होगा पेपर में। ठीक है, तीनों नाम याद रखोगे, कल आपका पेपर में एक क्वेश्चन तो पक्का ही होगा। ये तीनों नाम याद रखोगे, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो मुन्ना। आगे चलें, अभी मजा आएगा, अभी तो हम लोग बहुत आ, समझ लो शुरुआत ही किए हैं, मजा तो अभी आने ही वाला है। ठीक है, चौथे क्वेश्चन को देखो, चौथे को जर्मन एकीकरण में आपसे पूछा गया है कि ऑटो वान बिस्मार्क को जर्मनी के एकीकरण का जनक क्यों कहा जाता है। 2023 का क्वेश्चन है और यह काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों कहा जाता है? तो देखिए, 1848 ईस्वी के बाद यूरोप में राज्य शक्ति और राजनीतिक वर्चस्व पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने के लिए रूढ़िवादियों ने अक्सर राष्ट्रवादी भावनाओं का प्रयोग किया था। अब यहां पे तो गुरुजी हमको इतना समझ में नहीं आया। यहां कि 1848 ईस्वी के बाद, जब 1848 ईस्वी है ना, तो के बाद जब फ्रांस एक गणतंत्र घोषित हुआ था 1848 में, नोट कर लेना है डेट कहीं पर, यूरोप में राज्य शक्ति और राजनीतिक वर्चस्व पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने के लिए रूढ़िवादियों ने अक्सर राष्ट्रवादी भावनाओं का क्या कर दिया, प्रयोग किया। जर्मनी में जो मध्यवर्गीय लोगों के बीच में राष्ट्रवादी भावनाएं क्या थी, व्यापक थी। जर्मनी में जो मध्य वर्ग के लोग थे, यानी उच्च वर्ग और निम्न वर्ग के बीच में, जैसे हम लोग है ना, तो मध्य वर्ग के जो लोग थे उसमें राष्ट्रवादी जो भावनाएं यानी देश प्रेम के की भावनाएं क्या थी, बहुत ज्यादा व्यापक थी। 1848 ईस्वी में जब फ्रांस गणतंत्र घोषित हुआ। जर्मन संप्रदाय के विभिन्न क्षेत्रों को मिलाकर निर्वाचित संसद द्वारा राष्ट्र राज्य बनाने का प्रयास किया गया था। कब किया गया था? 1848 में। जर्मन संप्रदाय के विभिन्न क्षेत्रों को मिलाकर क्या किया गया? एक राष्ट्र राज्य बनाने की कोशिश की गई। तो अब यहां से हमारे पास इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहां पे क्या है, प्रसा, प्रसा ने राष्ट्रीय एकीकरण के आंदोलन का नेतृत्व किया था। तो यहां से एक क्वेश्चन बनेगा कि भैया किसने नेतृत्व किया था? तो प्रसा ने राष्ट्रीय एकीकरण का नेतृत्व किया था। प्रसा के प्रमुख मंत्री ऑटो वॉन बिस्मार्क थे, ठीक, को इस प्रक्रिया का जनक माना जाता है। तो यहां से क्वेश्चन बन सकता है कि प्रसा का मंत्री कौन माना जाता था? ऑटो वॉन बिस्मार्क माना जाता था। ये छोटे छोटे पॉइंट है, नोट कर लो, जो बड़े क्वेश्चन को तैयार करते हैं। बूंद बूंद से सागर भरता है। प्रसा की सेना और नौकरशाही की सहायता ली थी। जो प्रसा की सेना और जिसने क्या किया था, ये ऑटो वॉन बिस्मार्क जो थे वो प्रसा की सेना और जो नौकरशाही की सहायता लिया उन्होंने, और जर्मनी के एकीकरण के समय हुई बड़ी घटनाएं जो थी उनको अंजाम दे डाला। और क्या-क्या घटनाएं थी वो समझते हैं। अब पहला देखो, ऑस्ट्रिया, जहां मेंडल जी का जन्म हुआ था। ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, फ्रांस के साथ सात वर्षों तक लड़ा गया युद्ध। और इस युद्ध में कौन लड़ा? ऑटो वॉन बिस्मार्क। युद्ध में प्रसा की जीत के साथ समाप्त हो गया और एकीकरण की प्रक्रिया पूरी हो गई। अब यहां से एक क्वेश्चन आपका और बनना तय है। क्या बनना तय है कि जब प्रसा की जीत हुई थी, अभी देखना इसके बाद मैं आपको एसएसटी के इतिहास के कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा, उसमें आप देखोगे कि किस तरीके से गुरुजी इन्हीं से क्वेश्चन बन जाएंगे MCQ. आपसे क्वेश्चन बनेगा कि भैया बताइए प्रसा की जीत के साथ, जब प्रसा की जीत हुई थी तो उसमें किसकी किसकी जो है ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस के साथ सात वर्षों तक जब युद्ध लड़ा गया था, तो प्रसा की जब जीत हुई तो प्रसा की जीत में कौन इंसान था जिसकी बहुत बड़ी हिस्सेदारी थी? तो ऑटो वॉन बिस्मार्क था। ठीक, और प्रसा के युद्ध जब प्रसा युद्ध जो है जीता था तब जर्मनी का एकीकरण हुआ था, यह पॉइंट भी बनेगा। अगला है कि 18 जनवरी 1871 को जर्मन राज्यों के शासकों और सेना के प्रतिनिधियों और प्रमुख मंत्री जो ऑटो वॉन बिस्मार्क जी थे, उन्होंने प्रसा के महत्वपूर्ण मंत्रियों की एक बैठक बुला ली। सात वर्षों तक युद्ध लड़ा, 1871 में बैठक बुलाई जिसमें काइजर विलियम प्रथम की अध्यक्षता में नए जर्मन साम्राज्य की घोषणा कर दी गई। तो ये भी एक पॉइंट है जो कि आपको नंबर दिला सकता है। अगला और आखिरी पॉइंट है इसका, अगला है कि जर्मनी में मुद्रा, बैंकिंग, कानून, न्यायिक प्रणाली के आधुनिकीकरण पर नए राज्य ने बल दिया। ठीक कि भैया जर्मनी में मुद्रा, बैंकिंग, कानून, न्यायिक प्रणाली, अब ये सब क्या होता है? देखो मुद्रा मतलब रुपया, ठीक है, मुद्रा बैंक, बैंकिंग का मतलब भाई सबको सही तरीके से सुविधाएं प्रदान करना, ठीक, कानून यानी कि लॉ, फिर न्यायिक प्रणाली, न्यायिक प्रणाली का मतलब भैया कोर्ट, ऐसे समझ लो कि आधुनिकीकरण के पर नए राज्य ने क्या किया, बल दिया। यानी भैया नया राज्य जो है बना 1871 में, जब ये आ, काइजर विलियम प्रथम की अध्यक्षता में नए जर्मन साम्राज्य की घोषणा हुई थी, युद्ध जीतने के बाद, प्रसा वाला, राइट। तो यहां तक समझ में आ गया। स्क्रीनशॉट लेना है ले लो, मैं पीछे हट जाता हूं और आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये पहला क्वेश्चन था, ये हमारा चौथा क्वेश्चन है और इसका ये स्क्रीनशॉट। बोलो क्लियर है सभी को यहां तक आ गया समझ में सभी को? ठीक, आगे चले। हाँ, अब देखो अगर आपने साल भर एसएसटी नहीं पढ़ी है तो इस वक्त चीजों को नोट करना पड़ेगा, क्योंकि कल है पेपर, नोट करना पड़ेगा चीजों को, वरना एक दिन में एसएसटी ऐसे समझ में नहीं आएगी। आपको कुछ छोटे छोटे जो पॉइंट्स मैं बता रहा हूं इनको नोट करना पड़ेगा मुन्ना, तभी समझ में आएगा। ठीक, अब देखो, अब जैसे मैं यहां पे बताऊं कि राष्ट्रवाद से क्या तात्पर्य है। अब ये जो ये क्वेश्चन शुरू हो गया है, भारत में राष्ट्रवाद वाला चैप्टर है, उससे शुरू हुआ है, अभी पूरा समझ में आएगा, बहुत मस्त चैप्टर है ये। यहाँ पे सारे आंदोलन बताऊंगा मैं आपको, और जो कि पेपर में बनेंगे बनेंगे। राष्ट्रवाद से क्या तात्पर्य है बेटा? राष्ट्रवाद का मतलब होता है कि देश का प्रेम, देश के प्रति प्रेम आपका, देश के प्रति प्रेम, love for your country not your DF. बच्चों क्या है, यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय होने में कौन सी परिस्थितियां जो हैं वो सहायक हुई? ये भारत में राष्ट्रवाद नहीं है, यूरोप में राष्ट्रवाद का ही क्वेश्चन है, आगे मैंने पढ़ा नहीं था। फिर उसके बाद है कि राष्ट्रवाद से क्या तात्पर्य है कि लोगों का एक समूह इतिहास, परंपरा, जातीयता, जातिवाद, संस्कृति के आधार पर स्वयं को एकीकृत करने से है। यानी कि एक ऐसा समूह है, राष्ट्रवाद यानी देश प्रेम। और देश प्रेम कब हो पाएगा? जब आप उस देश के इतिहास को पढ़ोगे, जब उस देश के इतिहास के अनुसार आप चलोगे, है ना, जब उसके परंपराओं को आप मानोगे, उसकी भाषा का सही प्रयोग करोगे, है ना, अबे तबे उनकी ऐसी की तैसी देख लेंगे क्या उखाड़ लेंगे, ऐसे शब्दों का प्रयोग थोड़ी ना करोगे। तो उसके बाद भाषा, जातीयता, जातिवाद, संस्कृत के आधार पर स्वयं को एकीकृत करना।
यानी कि स्वयं को हमें क्या करना है, एक जगह पे करना है। राष्ट्र प्रेम तभी तो होगा जब हम इन चीजों का पालन करेंगे, ठीक। अच्छा, राष्ट्रवाद के आधार पर लोग अपने स्वयं के निर्णयों के आधार पर अपना स्वयं का संप्रभु राजनीतिक समुदाय बनाते हैं, यानी कि अपना स्वयं का राजनीतिक समुदाय बनाते हैं। किसके बल पर बच्चों? राष्ट्रवाद के आधार पर, यानी देश प्रेम के आधार पर, जो देश के हर इंसान को क्या हो, पसंद हो। बोलो क्लियर है? गुरुजी आज मेरा बर्थडे है, मेरा नाम ले लो। बेटा आपका नाम निकल गया है, पर आपको जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं, और मुझे पता है कि आपका जन्मदिन आज नहीं है। देखो अगला क्वेश्चन है बच्चों, नए मध्यम वर्ग का क्या उदय। अब ध्यान से सुनो, जब राष्ट्रवाद हुआ, उदय होने की कौन-कौन सी परिस्थितियां सहायक हुई। पहले उच्च वर्ग था, जैसे मैंने अभी आपको समझाया था कि भैया जिसमें पादरी और कुलीन वाले आते थे, और एक निम्न वर्ग था जिसमें किसान आते थे, यह मैंने आपको समझाया था, श्रमिक आते थे। तो उच्च वर्ग था, निम्न वर्ग था। राजा का बेटा राजा बनता था, निम्न वर्ग में ऐसे कुछ था ही नहीं, इनसे कर वर वसूला जाता था। इन दोनों को मिला के बीच का इंसान तैयार किया गया, यानी कि मध्यम वर्ग जिसको बोला गया, एक बीच का वर्ग तैयार किया जिसको हमने बोला भैया मध्यम वर्ग। यानी इनके पास बहुत पैसा भी नहीं है, ये इनके, इनके पास बहुत गरीबी भी नहीं है, जरूरी नहीं है कि इनके पास बहुत खेती हो, बहुत ज्यादा ये कृषि पे निर्भर हो, बीच के लोग हैं जैसे आम इंसान हम लोग, मध्यम वर्ग वाले, मिडिल क्लास फैमिली। तो इसका उदय कब हुआ था बच्चों? मध्यम वर्ग का उदय हुआ तब जब यूरोप के पश्चिमी और मध्य भागों में औद्योगिकीकरण के कारण नए समूह, सामाजिक समूह, श्रमिक वर्ग के लोग और मध्यम वर्ग जैसे उद्योगपति, व्यापारी, सेवा क्षेत्र के लोग अस्तित्व में आए। यानी बस आपको ये हेडिंग केवल याद रखनी है कि भैया यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय होने के कारण की कौन-कौन सी परिस्थितियां सहायक हुई, तो नए मध्यम वर्ग का उदय हुआ था। कैसे हुआ था आपको इसमें बना के लिखना है कि पहले उच्च वर्ग था जिसमें पादरी और कुलीन आते थे, एक फिर एक निम्न वर्ग था जिसमें श्रमिक और किसान आते थे, फिर उसके बाद उनको सबको मिला के एक मध्यम वर्ग बनाया गया जिसमें कौन लोग आ गए, व्यापारी आ गए, सेवा क्षेत्र के लोग आ गए, उद्योगपति आ गए, ठीक। तो इससे क्या हुआ, यूरोप में बच्चों राष्ट्रवाद जो है वो उदय हुआ। ये हमारा एक मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। नोट कर लोगे सारे बच्चे? बोलो यहां तक सभी को समझ में आ गया है? डन। अच्छा अगला देखो, उदारवाद की विचारधारा का प्रसार। और एक बात मैं आपको बता देता हूं, अगर आज की रात भी आपको MCQ ही चाहिए तो बच्चों इंतजार करो, अभी MCQ कराएंगे, लेकिन पहले मैं 25 क्वेश्चन खत्म कर लूं, उसके बाद चाहे जितना समय लग जाए सारा पढ़ा के जाऊंगा, चाहे जितनी देर लग जाए, क्योंकि मुझे पता है मेरा बच्चा पढ़ के जाएगा। ठीक, तो देखो एमसीक्यूज ही करना था तो कल फिर आप समझ लो कि कल गलत हो जाएगा आपके साथ। ठीक, इस बात का ध्यान रखना। तो बेटा उदारवाद की विचारधारा का प्रसार, नए मध्यम वर्गों के लिए उदारवाद का अर्थ व्यक्तियों के लिए स्वतंत्रता और कानून के समक्ष सभी लोगों का समान अधिकार। यानी अगर आपसे कोई पूछे उदारवाद क्या है, तो आप बोलोगे उदारवाद का अर्थ क्या है कि भैया स्वतंत्रता और कानून के समक्ष सभी को समान अधिकार मिलना। यह उदारवाद की विचारधारा उत्पन्न हुई कि सभी को समान अधिकार मिलने लगे। फ्रांस में वोट देने, निर्वाचित करने का अधिकार विशेष रूप से अधिक संपत्ति वाले लोगों को दिया गया था। जबकि जब यूरोप में क्रांति हुई तो इससे क्या हुआ, राष्ट्रवाद की जब भावना उत्पन्न हुई तो फिर इससे सबको समान अधिकार मिलने लगा। यह पॉइंट था। अब उसके बाद है संपत्ति विहीन पुरुष जैसे श्रमिक और किसान, पुरुष और महिलाओं को इस अधिकार से वंचित रखा गया था। कहां पे? फ्रांस में। आर्थिक क्षेत्र में उदारवाद बाजार की आजादी के पक्ष में था। 1834 में प्रसा की पहल पर एक शुल्क संघ जाल वेराइन का गठन किया गया था। अब यहां से एक क्वेश्चन आपका तय है बनना, यहां से कि ये जो जॉल वेराइन का गठन हुआ था जिसमें जिसने शुल्क अवरोध को समाप्त कर दिया था, जो शुल्क जो है अवरोध को समाप्त कर दिया उसने, और मुद्राओं की संख्या दो कर दी, जो उससे पहले उस जो उससे पहले तीस से भी क्या थी, अधिक थी। दो टाइप की मुद्राएं वहां कर दी, मुद्राओं की संख्या कर दी। बोलिए समझ में आ रही बात? ज्यादा मुद्राएं नहीं चलेंगी, दो टाइप की मुद्राएं चलेंगी बस। समझ में आ रही है बात यहां तक? ये जो मैंने यहां पे अंडरलाइन किया है कि भैया प्रसा की पहल पर शुल्क जाल वेराइन का गठन हुआ था, कब? 1834 में। डन यहां तक? जल्दी बता दो गुरुजी, मैप भी बताना। बेटा बताऊंगा, सब बताऊंगा। मैप में पहले बता भी चुका हूं, जिसको नहीं देखा है जिसने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, देख सकते हो। ठीक, आ गई मेरी बात समझ में सभी को? आगे चलें। चलो अगला है कि रूढ़िवादी की नई भावना।
1815 में नेपोलियन की जब हार हुई, ये बात मैंने आपको बताई भी है कि नेपोलियन की पराजय कब हुई, तो ये डेट याद कर लो 1815 में, MCQ बनेगा। यूरोपीय सरकारें रूढ़िवाद की भावना से प्रेरित थी। रूढ़िवादियों का मानना था कि राज्य और समाज की स्थापित परंपरागत संस्थाओं जैसे राजशाही, चर्च, सामाजिक ऊंच नीच संपत्ति और परिवार को संरक्षित किया जाना चाहिए। ये किसका मामना, मानना था? देखो 1815 में जब नेपोलियन की हार हो गई तो जो यूरोपीय सरकारें थी वो रूढ़िवादी की भावना से प्रेरित थी, ठीक। और रूढ़िवादी वादियों का क्या मानना था कि राज्य और समाज की स्थापित परंपरागत संस्थाओं जैसे राजशाही, चर्च, सामाजिक ऊंच नीच, मतलब समझते हो ना ऊंच नीच, छुआछूत, ठीक, ऊंच नीच, परिवार को संरक्षित किया जाना चाहिए। यह किसका मानना था? रूढ़िवादी की नई भावना था। और पुराना उनका मानना यह था, नई भावना इसके विपरीत हो गई, ठीक। अब है कि क्रांतिकारियों का उदय। अब बच्चों देखो, ये सब बड़े इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है बच्चे, ये छह नंबर का क्वेश्चन है कि क्रांतिकारियों का उदय। यूरोप ने अनेक क्षेत्रों में उदारवाद, राष्ट्रवाद से जुड़ा हुआ था। कौन? यूरोप। जैसे इतालवी क्रांति से जुड़ा हुआ था। एक सेकंड वेट करना बस, अब इंटरनेट आ गया ना, जल्दी से बता दो, इंटरनेट आ गया सभी को, मिल गया? देखो एसएसटी है, आप बोर हो सकते हो, I know very well, but हमें तो करके आना है इन सारी चीजों को, नहीं तो गलत हो जाएगा पेपर में कल, है ना। तो हमने क्या बताया कि क्रांतिकारियों का उदय हुआ था, तो ये चीज आप ध्यान से देखना, यूरोप में अनेक क्षेत्रों में उदारवाद और राष्ट्रवाद क्रांति से जुड़ा था और प्रथम विद्रोह फ्रांस में 1830 ईस्वी में हुआ था। जुलाई क्रांति से, जुलाई क्रांति से ब्रुसेल्स में भी एक विद्रोह फैला और जिसने बेल्जियम को United Kingdom of the Netherland से अदर, अलग कर दिया। तो यहां से भी क्वेश्चन आपके पेपर में बन सकता है। ओके, चलो क्लियर है इतनी बात, आगे चले। स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से सारे बच्चे। राष्ट्रवाद से क्या तात्पर्य है, ये क्वेश्चन आएगा और पूरे छह नंबर का देके जाएगा। तो अगर आपको ये हेडिंग्स में कोई समस्या हो, आप इसको रट सकते हो, क्योंकि अंत समय में आपको यही करना पड़ेगा, है ना, यही करना पड़ेगा। तो इटली का एकीकरण कैसे हुआ था, और एक क्वेश्चन बनेगा यहां से कि इटली का जो एकीकरण हुआ था इसमें कौन से वो तीन ऐसे व्यक्ति थे जिनका बहुत बड़ा योगदान है। तो याद रखोगे क्या, मैत्सनी, कावुर और गैरीबाल्डी। कभी कभी कावुर लिखा हुआ मिलता है, कभी कभी काबुर लिखा हुआ मिलता है, तो कावुर याद रखोगे। फिर इसके बाद है इटली के एकीकरण में भूमिका निभाने वाले तीन नेताओं के नाम लिखो। 2018 में आया, 2023 में आया, 2014 में आया। अब बच्चों तीन लोग कौन कौन से थे उनको डीप में समझते हैं। पहले थे मैत्सनी। मैत्सनी जो थे वो क्या भूमिका निभाई उन्होंने, जब 1830 के दशक में के दौरान इतालवी गणराज्य के लिए जो मैत्सनी ने एक कार्यक्रम तैयार किया और उन्होंने दो भूमिगत समाजों का गठन किया। किसने किया? मैत्सनी ने। और मैत्सनी का संबंध किसके साथ है? इटली के एकीकरण से है। ठीक है, तो हमने ये बताया भी था। फिर उन्होंने एक कार्यक्रम तैयार किया और उन्होंने दो भूमिगत साम्राज्यों का गठन किया। पहला जो था वो मार्सेल्स था। मार्सेल्स में युवा इटली, ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि मैत्सनी ने कौन से जो है दो समाजों का गठन किया था, तो उसमें से पहला था युवा इटली और दूसरा था बर्न में युवा यूरोप। दो आपको नाम याद रखने हैं। मैटरनिख ने उन्हें हमारे सामाजिक आदेश का सबसे बड़ा दुश्मन माना था। तो कल आप जब देख रहे होंगे, कल मैंने आपको एक मॉडल पेपर कराया था और वो मॉडल पेपर UP बोर्ड द्वारा जारी किया गया था और उस मॉडल पेपर में एक क्वेश्चन था कि मैटरनिख ने हमारे सामाजिक आदेश का सबसे बड़ा दुश्मन किसे माना, तो मैथनी को माना। याद करो कल मॉडल पेपर कराया था मैंने और उस मॉडल पेपर में कराया गया था। बोलो समझ में आ गई मेरी बात? सभी को क्लियर है इतनी बात? आसानी से समझ में आया? चलें अगले क्वेश्चन पे, स्क्रीनशॉट ले लो। मैथनी समझा दिया, काबूर इसके बाद समझाना है और उसके बाद मुझे बताना है गैरीबाल्डी। आ गया ना सभी को समझ में इतना? आगे चलें बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा पॉइंट क्या है कि भैया इनका पूरा नाम देखो कि काउंटी कैम्बिलो डी काबुर, इटली के एकीकरण में ये प्रमुख मंत्री थे। और जैसे कि चाणक्य थे ना भारत में, बस ऐसे समझ लो ये कूटनीति का बहुत जो है अधिक योगदान इनका था। जैसे महाभारत में कंस मामा, वैसे ही। ठीक। अब जो 1852 से 1800, अरे यार वो कौन से थे, मैं कंफ्यूज हो गया हूं नाम में, कंस मामा बोल दिया मैंने। ठीक, तो अरे वो कौन थे यार, गोटी खेलते थे जो, क्या नाम था उनका, ऐसे लंगड़ा लंगड़ा के चलते थे, है ना। तो अभी अभी बताएंगे अपना बच्चा सब कि इटली के एकीकरण में प्रमुख मंत्री जो थे वो कौन थे? काबूर थे। और काबूर जो कूटनीति का बहुत बड़ा उनका योगदान था, जो 1852 से लेकर 1860 तक पीटमांड के मंत्री भी बने रहे। और काबूर फ्रांस में सार्डिनिया पीटमांड की एक चतुर कूटनीतिक संधि के माध्यम से अठारह सौ उनसठ ईस्वी में ऑस्ट्रियाई सेना को पराजित करने में सफल हुए थे। यानी कि ये जो काबूर थे इन्होंने ऑस्ट्रियाई सेना को क्या किया था? पराजित किया था। ये इंपॉर्टेंट लाइन है इस पॉइंट की, याद रखोगे मुन्ना। चलें अब है कि गैरीबाल्डी देखो, गैरीबाल्डी क्या थे? इटली के एकीकरण में ये एक प्रसिद्ध व्यक्ति थे और इन्होंने 1833 में मैत्सनी से मुलाकात की। जब गैरीबाल्डी मैत्सनी से 1833 में मिले और यंग इटली के योगदान में शामिल हो गए। अभी आपने देखा था यंग इटली यानी कि युवा इटली, देखो युवा इटली यानी कि यंग इटली, और इसको किसने किया था? ये हमारे मार्सेल्स में युवा इटली, ये मैत्सनी थे। ये एक समाज का गठन किया था इन्होंने। जब इनसे गैरीबाल्डी मिले तो गैरीबाल्डी ने कहा कि देखो क्या कहा उन्होंने, उसके आंदोलन में शामिल हो गए। कौन? ये हमारे गैरीबाल्डी। मैत्सनी से बोला मित्र कोई बात नहीं, मैं आ गया हूं। फिर आगे देखो क्या हुआ, 1833 में मिले और 34 में क्या किया, पीटमांड में एक गणतंत्री विरोध में भाग ले लिया। और अठारह सौ चौवन में इन्होंने इतालवी राज्यों को एकजुट करने में लगे विक्टर एमानुएल द्वितीय का समर्थन भी किया था। और इन्होंने 1860 में दक्षिण इटली में एक्सपीडिशन ऑफ द थाउजेंड्स यानी हजार लोगों का अभियान का नेतृत्व भी किया था। अब देखो यहां से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, ये सिर्फ एक चीज नहीं है, यहां से आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि बताइए कि बताइए कि एक्सपीडिशन ऑफ द थाउजेंड्स यानी हजार लोगों का अभियान, इसका नेतृत्व किसने किया था? तो आपको याद रखना पड़ेगा किसने, गैरीबाल्डी ने किया था। ठीक, आप ये गैरीबाल्डी कौन थे? ये 1833 में किससे मिले थे? मैत्सनी से मिले थे। मिलने के बाद इन्होंने क्या किया, बोला मित्र टेंशन ना लो, हम आ चुके हैं। और उसके बाद इन्होंने एक गणतंत्री विरोध में भाग ले लिया और बाद में अठारह सौ चौवन में इन्होंने इतालवी राज्य को एकजुट करने में लगे विक्टर इमैनुएल द्वितीय का समर्थन किया और 1860 में इन्होंने दक्षिण इटली में हजार लोगों का अभियान का नेतृत्व भी किया था। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था गैरीबाल्डी से, जो पेपर में कल क्वेश्चन बनना तय है। मैं लिखित इस बात को दे सकता हूं कि आज मैं जो 41 प्रश्न कराऊंगा इसमें से कल आपके पेपर में प्रश्न रखे होंगे 100%। सारा पेपर इन 41 प्रश्नों से बनेगा, सिर्फ 41 प्रश्नों से, घुमा फिरा के इन्हीं से बनेगा। हेडिंग चेंज हो सकती है, आपको लिखना यही होगा। ठीक, स्क्रीनशॉट ले लो। हाँ, शकुनी मामा, नॉट कंस मामा, याद आ गया, शकुनी मामा। थैंक यू बच्चों।
जल्दी से बता दो। ये वाला स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से मुन्ना, और ये वाला स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक, ले लिया आपने। अब अगला क्वेश्चन है कि यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय में जर्मनी और इटली के एकीकरण का योगदान बताइए। यानी कि यूरोप में जब राष्ट्रवाद हुआ तो जर्मनी का क्या रोल रहा और इटली का क्या रोल रहा। देखो, जर्मन राष्ट्र का विकास, जर्मनी राष्ट्र का विकास 1848 में जब फ्रांस एक गणतंत्र घोषित हुआ तो उसके बाद 1848 के बाद यूरोप में राज्य शक्ति और राजनीतिक वर्चस्व अपना प्रभुत्व स्थापित करने के लिए रूढ़िवादियों ने अक्सर राष्ट्रवादी भावनाओं का प्रयोग किया। अब देखो, ये आपने नोटिस किया होगा कि राष्ट्रवाद वाला जो था सेम टू सेम ये लाइन उसी से मिलती जुलती हमको मिल रही है, तो वही चीज तो है, बस आपको क्या दिख रहा है, बिल्कुल सेम टू सेम मिला है, बस क्या है क्वेश्चन क्या है, बिल्कुल चेंज हो गया है यूरोप में राष्ट्रवाद। और यहां देखो, ये क्वेश्चन मैंने कराया और ये मैं पूरा समझा चुका हूं पीछे। मैंने क्या कहा था, ये देखो यूरोप में राष्ट्रवाद उदय होने वाली कौन सी परिस्थितियां उत्पन्न हुई, और सारी चीजें आपको वही मिल रही है कि नहीं इसमें से। तो मेरा बताने का यह मतलब है कि भैया देखिए, ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको यही चीजें करनी होंगी। ठीक, अभी बिल्कुल घबराओ मत, यही एक ऐसा क्वेश्चन होगा जो कि आपको इसमें से सेम कंटेंट के साथ अलग क्वेश्चन के साथ मिल रहा है। ठीक, बात समझ में आ रही है सभी को? तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चे जल्दी से, फिर मैं आगे जाऊंगा। और यहां अब इसके बाद शुरू होगा दूसरे चैप्टर का क्वेश्चन। ठीक, अब बता दो कितने सारे ऐसे बच्चे हैं जो भारत में राष्ट्रवाद के लिए तैयार हैं। एक बार फायर इमोजी हो जाए जल्दी से। इट इज नॉट इम्पॉसिबल कि ये क्वेश्चन ना आए, करेक्ट, आएंगे ही आएंगे बच्चे, मेरे बच्चे भी जानते हैं कि यही आएगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बेटा, नोट्स मिल जाएगा, बिल्कुल परेशान मत हो, पहले पढ़ाई कर लो। जल्दी से बता दो सभी लोग, फायर इमोजी सेंड कर दो। बिल्कुल आएंगे बेटा। गुरुजी आज आप बहुत खुश दिख रहे हो। बेटा खुशी का राज पता है आपको क्या है? आपका आर्ट का पेपर। इस बात का घमंड कि एक आर्ट का पेपर, पूरा पेपर आपका वही आ गया है ना, इस बात से खुश हूं आज मैं। और ये पहली बार नहीं हुआ था, पिछले साल भी यही हुआ था। ठीक, भारत में राष्ट्रवाद के उदय होने के कारण का उल्लेख कर दीजिए, और 2023 में क्वेश्चन आया। और यार खुश इसलिए और भी बहुत ज्यादा हूं क्योंकि उस आर्ट के पेपर को चार लाख बीस हजार बच्चों ने देखा था।
तो भैया हमारी साख दांव पे लगी थी कि पता नहीं चार लाख बीस हजार बच्चे जो ट्रस्ट करके इस वीडियो को देखे थे, पता नहीं उनका पेपर कैसा होगा। तो चार लाख बीस हजार बच्चों को पूरा पेपर देने का गुरुजी को गर्व हो रहा है आज, है ना। चले भाई, चलो भाई अगला देखो जरा क्वेश्चन क्या है कि 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जब भारत में राष्ट्रवाद की भावना लोगों में क्या हो गई, बढ़ने लगी। जब उन्नीस सौ उन्नीसवीं शताब्दी में जब भारत में राष्ट्रवाद की भावना लोगों में बढ़ने लगी, देश प्रेम की भावना बढ़ने लगी, तो इसने राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम का रूप ले लिया, जिसमें तीन कारण महत्वपूर्ण थे, एक राजनीतिक, दूसरा आर्थिक और तीसरा सामाजिक। अच्छा, राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक कैसे था? देखो बच्चों अभी शांत हो जाओ, फायर इमोजी हो गई भाई। अब है हमारे पास राजनीतिक कारण। देखो अठारह सौ सत्तावन में जब क्रांति हुई, उस क्रांति के बाद अंग्रेजों, अंग्रेजों की नीतियों के खिलाफ गुस्सा फूटा। अंग्रेजों की नीतियों के खिलाफ क्या हुआ, गुस्सा फूटा, जिससे भारतीय बोलने लगे अरे भैया ये अंग्रेज शासन चलाते हैं, हम इनको शासन नहीं चलाने देंगे, है ना। और मैं भाई हमारे देश में देश प्रेम की भावना उत्पन्न हो गई। फिर अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। अब देखो यहां से क्वेश्चन हो गया भाई पक्का आपका कि अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई, जिसने भारत में अलग-अलग क्षेत्रों के लोगों को एकजुट होकर अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष करने का प्रयास किया। अब जैसे मान लो कि किसी को हराना है तो हमें एकता बनानी पड़ेगी, तभी तो हम उसको हरा पाएंगे। तो जिससे भारत के लोगों को राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम के लिए उसमें एकता की भावना पैदा करना भारतीयों में राष्ट्रवाद के उदय का कारण बन गया। क्या बताया गुरुजी ने? गुरुजी ने बताया कि राजनीतिक कारण यह था कि जब अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई तो अंग्रेजों की नीतियों के खिलाफ एक ऐसी भावना उत्पन्न हो गई, गुस्सा फूटा और एक ऐसी भावना उत्पन्न हो गई कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद फिर ये गुस्सा फूटा, कुछ सालों तक राजनीति चली, फिर अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो गई। और जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो गई, जिसने भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में लोगों को एकजुट होने की कार एकजुट होने के लिए बोला और अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष करने के लिए भाई जो है क्या कर दिया, प्रेरित कर दिया, और जिससे भारत के लोगों को राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम के लिए उसमें एकता की भावना करना भी भारतीय राष्ट्रवाद का उदय का कारण बना।
यानी आपको पेपर में सिर्फ पॉइंट्स केवल याद करके जाना है। कौन से पॉइंट गुरुजी? भारत में राष्ट्रवाद आएगा तो एक बात लिखेंगे कि भारत में राष्ट्रवाद का मतलब कि भारत में बच्चे बच्चे के दिल में देश के प्रति भावना ऐसी उत्पन्न करना जिससे वो देश के प्रति प्रेम करने लगे, देश को प्यार करने लगे, वो अपने देश की एकता के लिए वो कुछ भी करने को तैयार हो, अपनी, अपने स्वतंत्रता के लिए वो कुछ भी करने को तैयार हो। इसे कहते हैं राष्ट्रवाद, भारत में राष्ट्रवाद। अब इस राष्ट्रवाद के तीन कारण थे। पहला था राजनीतिक कारण। राजनीतिक कारण मतलब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद बच्चों क्या हुआ, अंग्रेजों के खिलाफ गुस्सा फूटा और गुस्सा फूटा। फिर अठारह सौ पचासी में क्या हुआ, राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो गई, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। फिर लोगों को प्रेरित किया गया कि इन अंग्रेजों को खदेड़ा जाए। कुछ साल लग गए क्योंकि चक्रव्यूह रचने में वक्त लगता है, है ना। तो बच्चे वो हुआ, आगे देखो क्या हुआ। आर्थिक कारण भी था। अब आर्थिक कारण क्या था कि सभी को पता है कि भारत में जब ब्रिटिश सरकार थी तो आय के दो स्रोत थे। पहला तो था कृषि, भैया यहां पर कृषि बहुत ज्यादा होती थी। दूसरा था उद्योग। अंग्रेजों के द्वारा कृषि क्षेत्रों से बंदोबस्त की नीतियां शुरू की गई, जिनसे स्थायी बंदोबस्त, महालवाड़ी, रैयतवाड़ी बंदोबस्त प्रणाली थी। यानी जो ऐसे समझो कि वहां के जो अंग्रेज थे वो इनसे कच्चा माल ले लेते थे और कच्चा माल लेने के बाद उसका सही पैसा नहीं देते थे, ऐसे भी आप लिख सकते हो बना के, और उसके बाद उसका पैसा नहीं देते थे तो आर्थिक तंगी भी आने लगी थी। यह आर्थिक कारण हो गया। अगला हो गया हमारे पास तीसरा कौन सा है, सामाजिक कारण। अब सामाजिक कारण क्या था? सामाजिक कारण हो अगर और राजा राम मोहन जी का नाम ना आ जाए तो फिर ऐसा पॉसिबल नहीं है। सामाजिक कारण में राजा राम मोहन राय जी, स्वामी विवेकानंद जी, दयानंद सरस्वती जी, ईश्वर चंद्र विद्यासागर जैसे ये कुछ महानायक आए और इन्होंने सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन चलाया। क्या चलाया? धार्मिक और सामाजिक सुधार आंदोलन चलाया, जिसमें समाज में चल रही बुराइयों को दूर करने का प्रयास किया गया और भारत के लोगों में एकता की भावना का उदय होने लगा। यानी अगर ये क्वेश्चन चार नंबर में आएगा तो मेरा मुन्ना कुछ बातों को याद रखेगा कि राजनीतिक कारण, आर्थिक कारण, सामाजिक कारण। राजनीतिक कारण में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, गुस्सा फूटा, पचासी में राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई, उसके बाद देश प्रेम की भावना जागृत हुई। उसके बाद आता है आर्थिक कारण कि अंग्रेज जो है कच्चा माल ले लेते थे, ऐसे आप लिख सकते हो। दो प्रकार के जो है व्यक्ति थे, एक जो कृषि करते थे, दूसरा उद्योगपति थे। ये दो पॉइंट लिखोगे। फिर उसके बाद तीसरा पॉइंट में आप लिखोगे सामाजिक कारण, यानी कि सामाजिक कारण भारत में।
इसलिए था क्योंकि जो दयानंद सरस्वती थे, राजा राम मोहन राय जी थे, और उसके बाद तीसरा नाम है हमारे पास स्वामी विवेकानंद जी। इन्होंने धर्म सुधार आंदोलन चलाया, समाज में बुराई जो फैल रही थी, एकता को इन्होंने एकता के लिए बहुत प्रयास किए। ऐसे पॉइंट्स उठा के डाल सकते हो, चार नंबर पूरे मिल जाएंगे। बट याद रखना ये पॉइंट्स राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक, इतना लिख देना, इसके अंदर भाई कच्छू बना बना के लिखाना, नंबर पूरे मिलेंगे। बोलो क्लियर है? समझ में आ रही मेरी बात? मेरी बातों को सुन लो, कल पेपर मस्त जाएगा। सिर्फ मेरी बातों को सुन लो और एक रफ कॉपी लेकर बैठो, कल पेपर मस्त जाएगा, मेरी गारंटी है। ठीक है, चले अच्छा अगले क्वेश्चन पे आते हैं। मैंने क्लास को जब स्टार्ट किया तो मैंने अपने बच्चों से कहा कि आज के इस वीडियो में पंद्रह हजार से ज्यादा लाइक होना चाहिए, और मैं देख पा रहा हूं कि बच्चे जो है हमारे कम से कम अभी जो वीडियो को लाइक कर चुके हैं वो लाइक कर चुके हैं भाई बाईस से तेईस हजार, तेईस हजार हो गया, और बहुत अच्छा लग रहा है। आप सभी लोग जिन्होंने ना किया हो वो सारे बच्चे कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो अभी तक कितने लोग देख चुके हैं इसका आपको अंदाजा नहीं होगा। आपकी खुशखबरी आपको मैं सुनाता हूं, और एक लाख पचास हजार से ज्यादा ये वीडियो अभी तक बच्चे देख चुके हैं, जिसमें से पंद्रह हजार बच्चे लगातार हमारे साथ अभी भी लाइव जुड़े हुए हैं। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनके पास मोबाइल की समस्या, इंटरनेट की समस्या, ऐसी भी समस्याएं होंगी, वो सब सुबह मॉर्निंग में देख लेंगे भैया। नौ नंबर क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय स्वाधीनता संग्राम में सत्याग्रह और अहिंसा का किस प्रकार जो है प्रयोग किया, और कोई दो उदाहरण बता दो। सुनो, वर्ड समझना, कीवर्ड्स पकड़ना। अहिंसा यानी और सत्याग्रह, बेटा इनमें अगर सत्याग्रह और अहिंसा का अर्थ गुरुजी के मुंह से सुन लिया, क्वेश्चन खत्म। सत्याग्रह मतलब सत्य के राह पर हमें क्या करना है, जीतना है, इसे कहते हैं सत्याग्रह। बस ऐसे समझ लो। अहिंसा का मतलब कोई मारपीट नहीं, कोई दंगा नहीं, अपने अधिकार के लिए लड़ेंगे, कोई मारपीट नहीं, कोई दंगा नहीं, हम अपने अधिकार के लिए लड़ेंगे। इसी बात पे हम आपको तीस सेकंड लेते हैं, एक स्टोरी सुना देते हैं, थोड़ा मजा आएगा, अधिकार की बात बताते हैं। एक बार मैं बैंक में गया और इंडिया की number one bank State Bank of India मैं गया, और मैंने मतलब मैंने देखा है कि बैंक के कर्मचारी, बुरा मत मानना अगर कोई देख रहे हैं इस वीडियो को सबसे पहले तो, कुछ ऐसे बैंक के कर्मचारी, मैं गया, मैंने उनसे साधारण शब्दों में पूछा, पैर में चप्पल थी, लोअर पहने थे, टी शर्ट पहने थे, आज से दो तीन साल पहले मैं बैंक में गया, मैंने कहा सर ये बताइए कि अकाउंट में हम कितना पैसा रख सकते हैं एक अकाउंट में। तो उन्होंने ऐसे नज़र उठा के देखा, करे अरे यार ये पंद्रह बीस साल का छोरा पूछ रहा है अकाउंट में कितना पैसा रख सकते हैं।
तो उन्होंने बड़े गुरूर के साथ पता नहीं ऐसी लैंग्वेज में बोला कि उसकी टोन सही नहीं थी। उन्होंने हमको जवाब दिया कितना पैसा कमाए हो? तो जैसे उन्होंने मुझसे बोला कितना पैसा कमाए हो, मैंने कहा 2 करोड़। अब वो हक्का बक्का हो गए। फिर उसके बाद बोले इस तरह से बात की जाती है। तो मैंने कहा आप साधारण भी तो जवाब दे सकते थे कि कितना रख सकते हैं इस अकाउंट में, सेविंग में या उसमें। तो यह है अधिकार कि हम अपने अधिकार के लिए लड़ सकते हैं, हम अपने अधिकार के लिए कुछ कह सकते हैं, हमें अधिकार है। वो एक बैंक के कर्मचारी हैं, हम अपनी लैंग्वेज का सही इस्तेमाल करते हुए अपने हक के लिए हम लड़ सकते हैं। मेरी बात समझ में आ गई है? ये जिंदगी में याद रखिएगा कि आपका अधिकार है और उपभोक्ता का क्या-क्या अधिकार होता है। 41वां क्वेश्चन भी समझाऊंगा अभी, ठीक है। तो देखो, महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय स्वतंत्र, स्वाधीनता संग्राम में सत्याग्रह और अहिंसा का किस प्रकार से प्रयोग किया? तो सत्याग्रह एक प्रकार से दमनकारी के विरुद्ध जन आंदोलन था का एक अहिंसावादी ढंग माना जाता है, यानी सत्य की राह पे चलेंगे। और महात्मा गांधी जी जहां पाते थे आंदोलन छेड़ते थे, तो गांधी जी ने राष्ट्रीय स्वाधीनता संग्राम में सत्याग्रह और अहिंसा का बखूबी प्रयोग किया था, ठीक है, जिसके उदाहरण नीचे दिए गए हैं। देखो, अब मा-, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह की तकनीक का सफल प्रयोग किया था। यह बात आपको सभी को पता है कि गांधी जी पहले दक्षिण अफ्रीका से आए, वापस लौटे, वहां पे उन्होंने सत्याग्रह नीति का प्रयोग किया था, फिर उसी को भारत में लागू किया था। यह बात हम कल के मॉडल पेपर में समझाए थे आपको पूरा, शायद आपने पढ़ा भी होगा। देखो, अब गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में सत-, देखो क्या हुआ कि 1916 में गांधी जी चंपारण के, चंपारण के किसानों को न्याय दिलाने के लिए संघर्ष किया और सरकार को वर्ष 1918 में चंपारण के किसानों को के कल्याण के लिए एक अधिनियम पारित करना पड़ा। कब? 1918 में चंपारण के किसानों के कल्याण के लिए एक क्या की करना पड़ा, एक अधिनियम पारित करना पड़ा। और 1917 में इन्होंने गुजरात के खेड़ा जिले में किसानों की मदद के लिए सत्याग्रह का आयोजन किया। कब? 1917 में। कहां पर? गुजरात के खेड़ा जिले में। यहां से मैप का क्वेश्चन बनेगा। गुजरात के खेड़ा जिलों में, जिले में किसान की मदद के लिए सत्याग्रह का आयो-, आयोजन किया। फसल खराब हो जाने, और एक बात ध्यान से सुनिए, मैं चाहूं तो क्वेश्चन दिखा के जा सकता हूं, मैं चाहूं तो आपको स्क्रीनशॉट दिला दूं और बोलूं मैं जाऊं, नहीं। क्यों मैं चिल्ला रहा हूं? क्योंकि मैं चाहता हूं कि कल आप जब पेपर देके निकलो तो दिल एकदम गलगल हो, एकदम खुश हो जाओ आप, ठीक है। तो और देखो क्या हुआ, फसल खराब हो जाने और प्लेग की बीमारी के कारण, प्लेग, प्लेग की बीमारी के कारण खेड़ा जिले के किसान लगान चुना, चुकाने की हालत में नहीं थे। यानी कौन सी फसल खराब हो गई, प्लेग जैसी बीमारी हो गई, महामारी फैल गई, किसान लगान नहीं चुका पाते थे। ये चाहते थे कि लगान वसूली में छूट दे दी जाए।
सरकार को झुकना पड़ा। गांधी जी ने कहा नहीं देगा लगान। ठीक है, सरकार को झुकना पड़ा, लगान का भुगतान अगले वर्ष तक स्थगित कर, कर दिया गया। लगान पिक्चर देखा है आमिर खान वाली? हाँ, वो कैसे छक्का मारता है लास्ट में, देखा ना? नहीं देखा छुट्टी में देख लेना, गुरुजी ने कहा है, मजा आएगा, जुनून आएगा आपके अंदर। मैं कुछ मूवी के नाम बताऊंगा, देखना। ठीक, समझ गए? ले लो भैया स्क्रीनशॉट। अगले क्वेश्चन पे आओ। अगला देखो, रॉलेट एक्ट क्या था? मोस्ट इंपॉर्टेंट, रॉलेट एक्ट क्या था, उसका विरोध कैसे किया गया, क्या परिणाम हुआ, क्या क्या रिजल्ट निकला। देखो, भारतीयों के व्यापक विरोध के पश्चात भारतीयों ने विरोध किया और 1919 में रॉलेट एक्ट जो है वो पारित किया गया। अब ये रॉलेट एक्ट क्या था? इस एक्ट के अनुसार देखो ध्यान से, जो कैदी थे उनको बिना किसी मुकदमे के दो साल तक जेल में रखने का प्रावधान था। यानी कि रॉलेट एक्ट में यह था भैया, जिसको पकड़ा सीधे जेल के अंदर, कोई सुनवाई नहीं, कोई कोर्ट नहीं, कोई वकील नहीं, कुछ नहीं, बस सीधे सीधे इनको जेल में डालो, दो साल तक कोई कोर्ट नहीं, कोई सुनवाई नहीं, नो जेल नो बेल, कुछ नहीं होता था। जेल होती थी, ओनली जेल नो बेल, ये वाला सिस्टम था। देखो इस एक्ट में नो अपील, आप अपील नहीं कर सकते हो कि भैया हमने नहीं किया है जुर्म, हमका काहे अंदर किए है, नहीं कर सकते हो आप अपील। ठीक है, नो अपील, नो वकील एंड ऑल्सो नो दलील, इसका प्रावधान था। यानी आप वकील नहीं कर सकते, आप दलील नहीं कर सकते, आप अपील नहीं कर सकते, उठा के जेल के अंदर तो अंदर, कोई सुनवाई नहीं। यह था रॉलेट एक्ट, याद रहेगा। अच्छा, अर्थात किसी भी व्यक्ति को केवल संदेह के आधार पर बिना कारण बताए गिरफ्तार किया जा सकता है। हाँ, जैसे अभी सुनो मेरी बात, जैसे आपका आर्ट का पेपर हुआ, जैसे आपका अभी इंग्लिश का पेपर हुआ था, जैसे अभी आपका एसएसटी होगा, और कल पेपर में क्वेश्चन आएंगे इसी क्लास से, और कोई पुलिस वाला आए हमारे घर में और हमको सीधे गिरफ्तार कर ले, हमसे कोई पूछताछ ना करे और सीधे हमको जेल में डाल दे जाके, क्योंकि गुरुजी आपके, अब यार तुम लोग ये कमेंट में क्यों लिखते हो गुरुजी पेपर लीक कर दिया, सच्ची में जेल कराओगे क्या? हा? आज आर्ट का मैंने पोस्ट डाल दिया, उसमें सब कमेंट में यही गुरुजी लीक कर देते हो, लीक कर देते हो, आपको पहले से पता रहता है। यार हम सच्ची में अपने एक्सपीरियंस के आधार पे बताते हैं, हैं? <laughs> देखो, किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर बिना कारण बताए गिरफ्तार किया जा सकता था, यह था रॉलेट एक्ट। गांधी जी ने कहा कि नहीं, ये तुम्हारा कानून बहुत कलुआ है, ये काला कानून है। किसने बताया? गांधी जी ने कहा रॉलेट एक्ट ये काला कानून है, ये गंदा कानून है, ये काला कानून है, इसका विरोध करूंगा मैं। और रॉलेट एक्ट के विरोध में 6 अप्रैल 1919 को गांधी जी के नेतृत्व में एक आंदोलन चलाया गया जिसे अहिंसक आंदोलन कहते हैं। क्या कहते हैं? अहिंसक। क्या याद रखोगे? रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी के द्वारा एक आंदोलन चलाया गया था जिसको अहिंसक आंदोलन कहते हैं। कब चलाया गया था? 6 अप्रैल 1919 को। और इसके बाद फिर क्या हुआ? जालियांवाला बाग हत्याकांड हो गया था, ठीक है। इसी के बाद फिर आगे देखो क्या हुआ, जिसमें जगह जगह जुलूस और हड़तालें जो है वो की करी गई। आगे देखो फिर क्या हुआ, सरकार के दमनकारी कानून के विरोध में बड़ी संख्या में लोग 13 अप्रैल 1919 को कहां पर आ गए? पंजाब के अमृतसर में जालियांवाला बाग हत्याकांड, जालियांवाला बाग नामक स्थान पर एकत्रित हुए और एकत्रित लोगों ने रॉलेट एक्ट का विरोध किया। रॉलेट एक्ट का विरोध कर रहे थे, कौन कर रहा था? वो इंसान जो इकट्ठे हुए थे कहां? जालियांवाला बाग हत्याकांड में। और वहां पे जनरल डायर ने कहा भून दो इन सबको, चला दो गोली। और उसके बाद गोली मांग कर रहे थे, रिहाई की मांग कर रहे थे। और उसके बाद इस एक्ट का के कारण जो गिरफ्तार किए गए थे उनके रिहाई की मांग कर रहे थे। और जिसके बाद फिर क्या हुआ, जनरल डायर ने कहा चला दे गोली, उड़ा दे इनको। और फिर गांधी जी ने कहा अच्छा गोली चला के उड़ाओगे मेरे को, हाँ सबको उड़ाने की कोशिश करोगे जनरल डायर जी। फिर गांधी जी का दिमाग ठनका और फिर इनके अंदर राष्ट्रवाद की भावना और तेजी से जागृत हुई। और फिर क्या परिणाम हुए आगे अभी हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। अभी पहले इतना स्क्रीनशॉट ले लो, जितना मैंने बोला ना वो सारा यहाँ पे है, स्क्रीनशॉट ले लो बच्चे जल्दी से, ठीक। तो हमने क्या बताया स्टार्टिंग में, हमने आपको बताया कि 1919 में रॉलेट एक्ट पारित हुआ, सरकार ने पारित किया, जिसमें नो अपील, नो दलील, नो वकील का प्रावधान था। संदेह के आधार पर किसी को जेल भेज देते थे और जेल भेजने के बाद फिर उनको वहां से क्या करते थे पता नहीं, मारते थे कि पीटते थे कि पिज्जा पनीर खिलाते थे, हमको नहीं पता, लेकिन उनको बिना किसी वकील दलील के सीधे अंदर। गांधी जी ने कहा नहीं, इसका विरोध करूंगा मैं। इसका विरोध करने के चक्कर में गांधी जी ने कहा नहीं, ये तो अहिंसक आंदोलन चलाऊंगा। अहिंसक आंदोलन चलाने के चक्कर में वो 6 अप्रैल को अहिंसक आंदोलन चलाए, 13 अप्रैल को पंजाब में अमृतसर में जालियांवाला बाग हत्याकांड, अब जालियांवाला बाग नामक स्थान पे लोग इकट्ठा हो गए, भीड़ लग गई, रॉलेट एक्ट का विरोध कर रहे थे, उनकी रिहाई की मांग कर रहे थे जिनको गिरफ्तार किया गया था। फिर उसके बाद फिर क्या हुआ, उनकी रिहाई की मांग कर रहे थे और जनरल डायर ने कहा इनको गोली चला दो। जब उन्होंने कहा गोली चला दो, गांधी जी ने कहा अच्छा ठीक है, जालियांवाला बाग हत्याकांड हो गया, आज से हम तुम्हारा सहयोग नहीं करेंगे, असहयोग आंदोलन छेड़ देंगे। बस असहयोग आंदोलन जो है वो छेड़ दिया गया। बात समझ में आ रही है? मजा आ रही है कि नहीं बोलो? आ गया सभी को समझ में यहां तक? क्लियर है ना बच्चों, सभी को समझ में आ गया? फटाफट से गुरुजी एक गाना सुना दो जल्दी से, अभी अभी बीच में सुना देंगे, अभी बीच में सुना देंगे। मुझको छोड़ के जो तुम जाओगे कल बड़ा पछताओगे, बड़ा पछताओगे। ये गाना मैच कर रहा है ना, है ना? मैच कर रहा है कि नहीं बोलो? मैच कर रहा है ना? तो एक और है, मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया। अब उससे देखो, मेरा प्यारा बच्चा बनेगा टॉपर, करेगा अपने माँ बाप के सपने को साकार। अब साकार नहीं हो सकता था, साकार करना पड़ा। गाना वाना नहीं बन रहा है, लिरिक्स, लिरिक्स पे ध्यान दो। हाँ देखो बच्चों, क्या है कि भारत छोड़ो आंदोलन के किन्हीं तीन कारणों का उल्लेख करो। यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन कब चलाया गया? ये आंदोलन तब चलाया गया जब अंग्रेजों को बोला गया है छोड़ मेरा भारत, तो मेरे भारत को बोलता है ये सोने का चिड़िया मेरी है। तो ये भारत छोड़ो आंदोलन में क्या हुआ था, देखो क्या हुआ। इस आंदोलन का तात्कालिक कारण, ए मोटी सुन रही है ना, तो इस आंदोलन का तात्कालिक कारण क्रिप्स मिशन के समाप्ति तथा मिशन के किसी अनियतम निर्णय पर ना पहुंचना था। यानी कि इस आंदोलन का तात्कालिक कारण था क्रिप्स मिशन की समाप्ति। अब इसका रिलेशन बहुत अलग-अलग से है, इसलिए इसको बेटा रटना पड़ेगा आपको, मजबूरी है मेरी, हम आपको इसको समझाने के लिए बहुत डीप में जाना पड़ेगा, तो इसलिए इसके पॉइंट्स को आपको थोड़ा ध्यान में रखना पड़ेगा। दूसरा पॉइंट देखो, ब्रिटिश विरोधी भावना और पूर्ण स्वतंत्रता की मांग, ये इसका महत्वपूर्ण कारण था, जो कि आपको पता चल रहा है भारत छोड़ो, यानी भारत को छोड़ो यार, ब्रिटिश विरोधी भावना थी। हम ब्रिटिश के खिलाफ, हम चाहते थे ब्रिटिश जाए यहां से, ब्रिटिश सरकार खत्म हो, हमको पूर्ण स्वतंत्रता चाहिए, हमको पूरी आजादी चाहिए, हमारी जिंदगी से तुम जाओ, ठीक है। भारतीय जनता के बीच लोकप्रियता हासिल कर ली थी। बोलो क्लियर है यहां तक? I hope समझ में आया होगा। तीसरा पॉइंट है कि अखिल भारतीय किसान सभा, फॉरवर्ड ब्लॉक आदि जैसे कांग्रेसों से संबंध।
संबंध विभिन्न निकायों के नेतृत्व में दो दशक से चल रहे थे। ये पॉइंट याद रखिए, अखिल भारतीय किसान सभा, फॉरवर्ड ब्लॉक आदि जैसे कांग्रेस से संबंध विभिन्न निकायों के नेतृत्व में दो दशक से चल रहे थे। जन आंदोलन में इस आंदोलन के लिए पृष्ठभूमि निर्मित करती थी। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको भारत छोड़ो से याद रखना पड़ेगा। 2023 में आया है और 2022 में आया है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलें, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाए गए तीन आंदोलन, और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कल ये क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा, चाहे सविनय अवज्ञा आए, चाहे असहयोग आए, और चाहे अभी और एक दो और नाम है, वो सारे के सारे आपसे पूछे जा सकते हैं। नाम देखो जरा ध्यान से, चाहे असहयोग आए, चाहे सविनय अवज्ञा आए, चाहे भारत छोड़ो आए, ये इसमें से कोई भी एक आंदोलन आपके पेपर में पूछा जाएगा। तो चले बालकों शुरू किया जाए। देखो, पहला कि महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए तीन प्रमुख आंदोलन में कौन कौन से थे? असहयोग आंदोलन था, सविनय अवज्ञा आंदोलन था और भारत छोड़ो आंदोलन था। किसने चलाए थे? महात्मा गांधी जी ने चलाए थे। अब महात्मा गांधी जी ने क्या क्या कहा देखते हैं। पहले तो आया हमारे पास असहयोग आंदोलन। मैं सिर्फ इनको अपने शब्दों में एक्सप्लेन करके आपको दे दूंगा और जो लिखा है वो आप मैच कर लेना उससे। पहले समझते हैं असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन से क्या पता चल रहा है कि हम आपको कोई सहयोग नहीं देंगे, आपकी दुकानों में खरीदेंगे नहीं कुछ, आपके स्कूलों में बच्चों को नहीं पढ़ाएंगे, ठीक है, हमारे बच्चे आपके स्कूलों में नहीं पढ़ेंगे, हम आपके दुकानों से सामान नहीं खरीदेंगे, आपकी बनाई हुई वस्तुओं का इस्तेमाल नहीं करेंगे। यह था असहयोग आंदोलन। और असहयोग आंदोलन कब कब चलाया गया? जब जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, रॉलेट एक्ट पारित हुआ, उसके बाद गोलियां चलाई गई, उसके बाद ही तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन चलाया था। कहा था यार यार ये जनरल डायर तो बड़ा कमीना आदमी है, ये तो गोली चलवा देता है, आज से इसको सरकार से हमको हटाना है, इनको कोई सहयोग नहीं देंगे, इनका दाना पानी बंद कर देंगे। गांधी जी ने कहा। गांधी जी ने क्या कहा कि गांधी जी पहले क्या थे? ब्रिटिश सरकार के सहयोगी के रूप में जुड़े थे। गांधी जी क्या थे? गांधी जी किसके? ब्रिटिश सरकार के साथ में थे। लेकिन जब उनको क्यों जुड़े थे? क्योंकि उनको ईमानदारी और न्यायप्रियता में विश्वास था, इसलिए वो जुड़े थे। कहते थे यार ब्रिटिश बहुत अच्छे आदमी हैं, हमारे भारत को देखो कितना प्यार करते हैं, भारत को अपना देश मानते हैं। उनको नहीं पता था।
कि करते रहे खोखला तुम हमको, जिंदगी भर मुझे पता तक नहीं चला, वही वाला सिस्टम था। फिर उसके बाद क्या हुआ कि परंतु 1919 में भारत में ऐसी अनेक घटनाएं आई जिसके बाद गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध आंदोलन प्रारंभ कर दिया। और ये घटनाएं कौन सी थी? दमनकारी रॉलेट एक्ट, जालियांवाला बाग हत्याकांड, जिसके बाद गांधी जी ने कहा नहीं, इनको कोई सहयोग नहीं देना है, कोई सहयोग नहीं देंगे। दूसरा पॉइंट देखो, दूसरा पॉइंट था सविनय अवज्ञा आंदोलन। अब यह क्या था? इसका अर्थ था विनम्रतापूर्ण आज्ञा, कानून की अवहेलना करना। यानी कि सविनय अवज्ञा का मतलब है विनम्रतापूर्व आज्ञा, पूर्वक आज्ञा और या फिर कानून की अवहेलना करना था। क्या आपने जो कानून बनाया है, ये जो आपने कानून बनाया है, इसका हम, इसकी हम अवहेलना करेंगे, लेकिन विनम्रता पूर्व करेंगे, कोई हिंसा नहीं करेंगे। विनम्र और अहिंसक होकर सरकारी कानूनों का उल्लंघन करेंगे। आपके द्वारा जो कानून बनाए गए हैं मुझे नहीं पसंद, मुझसे मत पूछो ना, हम इनका क्या करेंगे, विरोध करेंगे। 1930 में महात्मा गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को प्रारंभ कर दिया। इसके लिए उन्होंने नमक सत्याग्रह की शुरुआत की। कहां करी नमक सत्याग्रह की शुरुआत? कहां करी थी, जल्दी बताओ। दांडी नामक स्थान पे नमक बनाकर क्वेश्चन बन सकता है। महात्मा गांधी के द्वारा 12 मार्च 1930 को ऐतिहासिक नमक सत्याग्रह का शुरू करने का निश्चय लिया गया। 12 मार्च को साबरमती आश्रम से अपने 78, देखो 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 यहां से क्वेश्चन बनेगा, कितने समर्थकों को लेकर गए थे? 78 समर्थकों के साथ दांडी के लिए पदयात्रा शुरू कर दी थी। कहां से? साबरमती से दांडी के लिए पदयात्रा शुरू की और 6 अप्रैल को गांधी जी ने नमक बना के इस कानून को तोड़ दिया था। ठीक, स्क्रीनशॉट ले लो। अगला देखो, अगला हमारे पास है भारत छोड़ो आंदोलन। गांधी जी ने कहा कि भैया 1942 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने मुंबई के ग्वालिया टैंक मैदान में हुए अधिवेशन में ऐतिहासिक भारत छोड़ो प्रस्ताव पास किया गया। यानी पहले धीरे धीरे सविनय, अहिंसक, ये ऐसी सत्याग्रह ये सब करते रहे, और जब इनको अंग्रेजों को एकदम से अंदर से खोखला कर दिया तब आखिरी में बोल बोले चल छोड़, मेरा भारत छोड़ दे, तो इसलिए छोड़ के जाना पड़ा उनको। इस आंदोलन की सफलता के लिए महात्मा गांधी जी ने लोगों से कहा वक्त आ चुका है करो या मरो का, जैसे आपके पास वक्त आ चुका है करो या रटो।
वैसे गांधी जी ने कहा करो या मरो, यह वक्त है रटो। ठीक है, तो करो या मरो का मंत्र दिया था। ब्रिटिश सरकार ने तत्काल भारत छोड़कर जाने की, उनको ब्रिटिश सरकार को तत्काल भारत छोड़ जाने की क्या बोली, चेतावनी। यानी गांधी जी तो वही हुए, जिस थाली में खाया उसी थाली में छेद, है ना। फिर क्या हुआ, यही तो अंग्रेजी करते थे और यही पूरी दुनिया करती है। ठीक, 18 अगस्त को रात्रि में भारत छोड़ो प्रस्ताव पास होते हुए होते ही इस आंदोलन की शुरुआत हो गई और ब्रिटिश सरकार को छोड़ के जाना पड़ा। और ब्रिटिश सरकार ने तत्काल प्रतिक्रिया करते हुए महात्मा गांधी समेत कांग्रेसों के लगभग सभी शीर्ष नेताओं को गिरफ्तार करके नजरबंद कर दिया। अर्थात किसी को नजरों में नहीं आने देंगे। महात्मा गांधी को उठा ले गए कि अच्छा भारत छोड़ने की बात करता है, तुमको नजर बंद कर देंगे। समझ गए? तो ये चीजें थी, ये था हमारा भारत छोड़ो आंदोलन। स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से मुन्ना, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। बहुत बढ़िया, तुम लोगों ने लाइक्स पहुंचा दिया अट्ठाईस हजार, वाह मजा आ गई भाई। हमने कहा था पंद्रह हजार लाइक करने को और आपने कर दिया दुगुना। वाह मुन्ना वाह, क्या बात है, अट्ठाईस हजार लाइक्स कर दिया आप लोगों ने वीडियो में, बहुत बढ़िया। Thank you thank you thank you thank you so much. चलो बेटा अगला देखो, अगला पॉइंट ये क्या है, यह आंदोलन जो था वो नेतृत्व विहीन था, अराजक और हिंसक हो गया था। कौन सा वाला? भारत छोड़ वाला। क्योंकि एक बात बताओ, अगर तुमसे कोई बोले कि छोड़ के निकल जा मेरे दिल से, तुम हिंसक हो ही जाओगे, खींच के रहापटा मार ही दोगे। तो बस वही हुआ, ये आंदोलन हिंसक हो गया। आंदोलन के समय अनेक स्थानों जैसे बलिया, सतारा, तामलुक, इन स्थानों पर ब्रिटिश अधिकारियों को हटाकर समानांतर सरकारें भी स्थापित की गई। यानी कि इन स्थानों पर ब्रिटिश सरकार को हटा दिया गया। सरकार ने बल प्रयोग किया और आंदोलन का दमन करना प्रारंभ कर दिया। ठीक, हालांकि आंदोलन का दमन कर दिया गया, किंतु इस आंदोलन ने ब्रिटिश राज की जड़ें हिलाकर रख दी। बोलो क्लियर है? समझ गए मेरे बच्चों? यहां तक सारे बच्चों को समझ में आ गया है? बहुत बढ़िया। सत्ताईस हजार बच्चे लाइक कर चुके हैं, सत्ताईस हजार नौ सौ तिहत्तर हो गए हैं। अभी हो जाएंगे सेकंड में कुछ अट्ठाईस हो जाएंगे। लो अभी देखना दो मिनट के अंदर अट्ठाईस हो जाएंगे। तुम लोग तो सक्का ही करते हो यार, हमने अट्ठाईस बोल दिया। हाँ चलो अगला है क्वेश्चन हमारे पास कि प्रौद्योगिकी ने वैश्वीकरण यानी ग्लोबलाइजेशन की प्रक्रिया को किस प्रकार से उत्प्रेरित किया है। उत्प्रेर उदाहरण के सहित समझाओ। ठीक, उदाहरण सहित आपको समझाना है। चलें आगे। चलो देखो क्या है हमारे पास। विगत 50 वर्षों में परिवहन, देखो ध्यान से, प्रौद्योगिकी ने वैश्वीकरण, एक मिनट।
प्रौद्योगिकी ने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को किस प्रकार से उत्प्रेरित किया है, यानी प्रौद्योगिकीकरण से वैश्वीकरण जो है वो किस प्रकार से उत्प्रेरित हुआ है, यह है क्वेश्चन का मतलब। और उदाहरण के साथ बताना है। देखो विगत 50 वर्षों में जैसे आपको पता है कि परिवहन में बहुत अधिक उन्नति हुई है। 50 साल पहले हम लोग बैलगाड़ी से डिग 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 जाते थे, हमको स्कूल जाना होता था तांगा में बैठ के जाते थे, घोड़ा गाड़ी की बात कर रहा हूँ। अब अगर स्कूल जाना है, किसी बच्चे को घोड़ा गाड़ी में बिठाया जाएगा तो कहेगा हम इससे नहीं जाएंगे, हमारे वहाँ सब बच्चे खिल्ली उड़ाते हैं, खिल्ली मतलब हंसी उड़ाते हैं, हम नहीं जाएंगे इससे पापा, आप हमको पापा हेलीकॉप्टर ला के दो ना। डिमांड तो हेलीकॉप्टर की, नन्हे नन्हे बच्चों की, पापा हमको आईफोन 15 प्रो मैक्स ही चाहिए, पापा आईफोन 15 प्रो मैक्स ही चाहिए हमको, और कुछ नहीं चाहिए। मतलब आप समझ सकते हो कि भैया परिवहन प्रौद्योगिकी में अधिक उन्नति हुई है, किसके कारण? इससे वैश्वीकरण को क्या लाभ हुआ है? देखो, इसने लंबी दूरियों तक की जो लंबी दूरियों तक वस्तुओं और वस्तुओं की तीव्र आपूर्ति को कम लागत पर संभव किया है। यानी अगर सोचो आपको दूर से कहीं से सामान मंगाना है, अब आप कहीं घूमने जाते हो और आपको घूमने जाना है तो पहले क्या था कि भैया इत-, सिर्फ ट्रेन में बैठ के जा सकते, अब तो हेलीकॉप्टर में बैठा एक घंटे पहुंच गया, आधा घंटे में, ठीक, चाहे जहां जाना हो। जिसने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को क्या कर दिया, उत्प्रेरित किया है। अगला पॉइंट देखो, अगला पॉइंट है कि सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग विश्व में दूसरे नंबर पे है। देखो पॉइंट याद रखोगे, प्रौद्योगिकी का वैश्वीकरण से क्या मतलब है। पहला पॉइंट परिवहन, बस आपको परिवहन पर ध्यान देना है। परिवहन से पेपर में बना के इतना लंबा चौड़ा लेख लिख के आओगे, मुझे पक्का पता है, सब बना के लिखोगे। परिवहन प्रौद्योगिकी, फिर उसके बाद संचार प्रौद्योगिकी, कि भैया संचार प्रौद्योगिकी, हम बैठे बैठे पाकिस्तान में मेरी वाली बैठी है, मैं पाकिस्तान वाली से बात कर लेता हूं, तो मतलब ये क्या है, संचार, यानी कम्युनिकेशन सिस्टम इतना बेस्ट हो गया है कि अगर हम पाकिस्तान में बैठे हैं तब भी हम इंडिया में बात कर सकते हैं। सीमा सचिन वाला सिस्टम इसी में तो गड़बड़ हुआ था, समझ गए ना, क्योंकि ये प्रौद्योगिकी हुई तो ये सीमा सचिन वाला सिस्टम तभी तो चला, नहीं तो क्या पड़ा था, सीमा वो चली आती पाकिस्तान से यहाँ, तो तभी तो आई जब प्रौद्योगिकी का उपयोग किया गया। ठीक, फिर देखो क्या हुआ कि सूचनाओं को तत्काल प्राप्त करने और दूरवर्ती क्षेत्रों में संवाद करने के लिए किया जाता है। आपको किसी से बात करना होता है तुरंत वीडियो कॉल कर लेते खट से, तो ये सूचना ही, ये प्रौद्योगिकी ही तो है। इससे वैश्वीकरण की प्रक्रिया सबसे तीव्र जो है उत्प्रेरित किया गया है। क्लियर हुआ? देखो रटने की जरूरत नहीं है, केवल मेरे शब्द सुनो, देसी लैंग्वेज में सुनो और उसके बाद उसको लिख के आओ। ठीक, अगला देखो, अगला पॉइंट, अगला है हमारे पास, ये तो पॉइंट हो गए दो, शॉर्ट क्वेश्चन था, स्क्रीनशॉट ले लो मेरे मुन्ना, मुझे पता है आपको स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत है। आए हाय, <clears throat> चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अगला है कि 19वीं शताब्दी में विश्व अर्थव्यवस्था को आकार देने में प्रौद्योगिकी की भूमिका। बेटा ये क्वेश्चन पक्का आएगा, ये चीज नोट कर लो। अर्थव्यवस्था किस प्रकार से प्रभावित हुई है इसके कारण, है ना, विश्व अर्थव्यवस्था ने कैसे स्थान ग्रहण किया, इसमें तकनीक का क्या योगदान है, अर्थव्यवस्था किस प्रकार से सुधरी, लोग शिक्षित हुए, प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल किया लोगों ने, और उसके बाद फिर क्या हुआ, परिवहन, संचार, लोग पैसा ज्यादा कमाने लगे, विदेश से पैसा यहां लाने लगे, तो इससे क्या हुआ, अर्थव्यवस्था सुधरी कि नहीं सुधरी भारत की। सोचो कि इतने सारे यूट्यूब चैनल बने हुए हैं, विदेश से पैसा आता है, तो भारत का ही तो फायदा हो रहा है। हम लोग जैसे टीचर जो हैं भारत के लिए क्या है भाई, हम भारत के लिए तो काम कर रहे हैं। भारत क्या हो रहा है, अर्थव्यवस्था में सुधार हो रहा है कि नहीं? बोलो भैया, भारत सरकार, हम आपका काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? <laughs> देखो अच्छा, 19वीं शताब्दी की विश्व अर्थव्यवस्था को आकार देने में तकनीकी की भूमिका निम्नलिखित रही है। अब देखो कैसे निम्नलिखित रही है, देखो जरा ध्यान से। विर्थ विश्व अर्थव्यवस्था में तकनीकी आविष्कार जैसे रेलवे, भाप के जहाज, टेलीग्राफ आदि महत्वपूर्ण आविष्कार हुए थे, पहले बहुत हुए थे, जिनके बिना 19वीं शताब्दी की विश्व अर्थव्यवस्था को आकार नहीं दिया जा सकता था। यानी पहले जब रेलवे, फिर भाप का जहाज, टेलीग्राफ, ये सारी चीजें जब सोची गई तभी तो इनको आगे बढ़ाया गया। अब आप सोचो, पहले व्हाट्सएप आया, हम अगर हम टेलीविजन और इनकी सबकी बात करेंगे तो नहीं समझ पाओगे। दिमाग लगाओ, पहले व्हाट्सएप आया, पहले लोग उसमें चैटिंग करते थे, फिर धीरे धीरे उसमें इमोशंस को ऐड किया गया, यानी इमोजी डाली गई कि अगर आप रोने वाली इमोजी भेजोगे तो सामने वाले को एहसास हो जाएगा यार फलाने रो रहे हैं। आप हंसने वाली भेजोगे तो हंसने वाली से आप समझ जाए फलाने हंस रहे हैं। तो सारा खेल इमोजी का हो गया, है ना। तो ये ये क्या हो रहा है, ये चेंजेस जो हो रहे हैं। मैंने कहा फायर इमोजी भेजो, मतलब बच्चे हमारे अंदर जोश, एकदम जोश से भरे हैं। हमने कहा लाइक, अंगूठा भेज दिया आपने। तो ये सब क्या हो रहा है, ये सब हो रहा है किस लिए, क्योंकि पहले इनके बारे में कुछ चीजें हो चुकी हैं। टेलीग्राफ, रेल का, रेलवे, भाप के इंजन, अगर ये सब नहीं होते तो 19वीं शताब्दी में नहीं हो पाता क्या, जिससे 19वीं शताब्दी में विश्व अर्थव्यवस्था को आकार नहीं दिया जा सकता था। ये सारी चीजें जरूरी थी। फिर बाजारों की परस्पर संबंधता, अब बाजार में क्या हुआ, इस समय परिवहन में निवेश सुधारों से तीव्रगामी रेलगाड़ियां, हल्की बोगियां, विशालकाय जलपोतों को कम खर्च में, कम खर्च में कृषि उत्पाद एवं अन्य उत्पादों को खेती से दूर दूर के बाजारों में सुगमता से पहुंचाने में क्या मिला, सहायता मिला। यानी कि इस समय परिवहन में नए निवेश, सुधार, तीव्रगामी रेलगाड़ियां, बुलेट ट्रेन चला दी गई, तो इससे अर्थव्यवस्था में सुधार हुआ कि नहीं, कम खर्च लगा कि नहीं लगा बताओ।
लगा कि नहीं लगा? अच्छा दिमाग लगाओ, राम जी को लंका जाना था, उस समय अगर हनुमान जी की तरीके से वो एरोप्लेन नहीं होता तो उनको दिक्कत होती, बस वैसे समझ लो। क्लियर हो गई मेरी बात? तो देखो भाई एक दूसरे से सब है रिलेटेड। अब अगला पॉइंट है मांस के व्यापार पर प्रभाव। अब इस पे क्या हुआ, 1870 के दशक में अमेरिका से यूरोप को मांस का निर्यात नहीं किया जाता था। कब? 1870 के दशक में अमेरिका से यूरोप को मांस का निर्यात नहीं किया जा सकता था, नहीं किया जाता था, किंतु जीवित जानवरों को भेजा जाता था जिन्हें यूरोप लेके जाके काट दिया जाता था। यानी अमेरिका से यूरोप मांस नहीं भेजा जाता था। क्यों? क्योंकि बहुत समय लगता था मांस भेजने में, मांस रास्ते में खराब हो जाएगा, जीवित जानवरों को भेजते थे। समझ रहे हो मेरी बात? जीवित जानवरों को भेज दिया जाता था कि जाओ लेके जाके वहां पे यूरोप में काट लेना। जीवित जानवर जलपोतों में अधिक जगह घेरते थे, बहुत ज्यादा जगह ले लेते थे, उसमें गंदगी भी कर देते थे, है ना। अब क्या हुआ कि अमेरिका में जीवित जानवरों को काटा पीटा, यूरोप के अन्य राज्यों, यूरोप के अन्य देशों में भेज दिया। इससे क्या हुआ? इससे क्या हुआ? गंदगी नहीं फैली, है ना। इससे क्या हुआ? गंदगी नहीं फैली। और इससे क्या फायदा हुआ? इससे यह फायदा हुआ कि गंदगी नहीं फैली, इससे यह फायदा हुआ कम जगह घेरी, इससे यह फायदा हुआ साफ सफाई बनी रही, इससे यह फायदा हुआ कि जानवर चेचे चेचे पे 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 करते नहीं जा रहे, ठीक है। तो इतने सारे फायदे हुए। फिर समुद्री यात्रा में कई पशु बेचारे मर भी जाते थे, तो इनको पहले ही काट लेते हैं कि वहां मरे ना रास्ते में, है ना। बीमार हो जाते थे, इनका वजन कम हो जाता था कि हम अपना देश छोड़ के जा रहे हैं, इनका वजन कम हो जाता था। फिर उसके बाद या फिर आघात बन जाते थे, यानी ओ सॉरी अखाद बन जाते थे, मतलब अखाद मतलब खाने लायक नहीं बचते थे। भाई कोई इन्फेक्शन हो गया, टूटा फूटी हो गई मान लो आपके शरीर में, आपको इन्फेक्शन हो गया, किसी ने खा लिया, मर जाएगा कि नहीं मर जाएगा? तो भाई अखाद हो जाए। अतः मांस के दाम बहुत ज्यादा बढ़ गए और निर्धन यूरोपियों की पहुंच से परे थे। जो निर्धन थे उनके पहुंच से क्या हो गए, परे थे। तो ये सब प्रौद्योगिकी से क्या हुआ, लाभ हुआ। समझ में आई मेरी बात? फिर से रिपीट करते तीनों पॉइंट। अरे मैम, दिव्यांशी मैम, आपको क्या लगता है कि बच्चों को पढ़ाया जाए दूर देर तक? तो हमको एक गिलास पानी दे दो, जीवित रखना है तो। तो क्या है कि विश्व अर्थव्यवस्था में तकनीकी आविष्कार, तकनीकी में हमने बताया रेलवे, भाप इंजन, फिर हमने बताया बाजारों की संबद्धता, बाजार क्या हुए, बाजार से रेलगाड़ी, हल्की बोगियां, इन सभी के क्या होने लगे, इन सभी से जलपोतों कम खर्च में उत्पाद और खेतों से दूर दूर सामान लाने में सुगमता होने लगी। फिर उसके बाद मांस के व्यापार पर प्रभाव, मांस के व्यापार में हमने लंबी चौड़ी कहानी बताई कि अमेरिका से यूरोप में जाता था मांस, फिर जानवर मर जाते थे रास्ते में, पटी शोटी कर देते थे, गंदा गंदा कर देते थे, बहुत ज़्यादा खर्च लगता था, मर जाते थे रास्ते में, अखाद बन जाते थे, खाने लायक नहीं बचते थे, जिससे बहुत ज़्यादा खर्च लगता था। बोलो क्लियर है? फिर जब खर्च लगता था भाई, जो उत्पादन में खर्च लगेगा तो उपभोक्ता को मिलेगा तो महंगा ना। बोलो क्लियर है इतनी बात? स्क्रीनशॉट ले लो, आगे चलते हैं। आगे मेरी बात समझ में सभी को? आगे चलें, चले बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात होने वाली महामंदी के आपको क्या बताने हैं? दो कारण बताने हैं। अब ये क्वेश्चन जो प्रथम महामंदी वाला जो मैं आपको बता रहा हूं, ये क्वेश्चन आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, जरा हमारी बात को ध्यान से सुनना। तो पहले तो ये पूछा जाएगा कि महामंदी कब हुई थी, तो याद रखोगे कब, 1929 में। आपसे दशक पूछा जाएगा तो 1930 में। लगभग कब तक चली थी? 1930 दशक के मध्य तक, अर्थात 1934-35 तक महामंदी चली थी। इसके क्या कारण थे महामंदी के? गेहूं का उत्पादन बहुत ज्यादा होने लगा था, गेहूं का उत्पादन बहुत ज्यादा होने लगा था, जिसके कारण महामंदी आई थी। उत्पादन ज्यादा हो गया, किसानों को मूल्य नहीं मिल रहा है, तो महामंदी का कारण बन गया। समझ गए मुन्ना? चलो समझते हैं इसको। <clears throat> देखिए क्या है कि 1929 के आसपास महामंदी शुरू हो गई और 1930 के दशक तक बनी रही। दशक है, वर्ष नहीं है, ध्यान रखिएगा। ठीक, इस अवधि के दौरान संसार के अधिके अधिकांश देशों ने उत्पादन, रोजगार, आय और व्यापार में अत्यधिक गिरावट देखी। महसूस किया कि मेरा रोजगार नहीं चल रहा, आय मेरी बहुत ज्यादा, बहुत कम हो गई है, मंदी आ गई है, हम कमा नहीं पा रहे, हमको सही मूल्य नहीं मिल पा रहा है। फिर क्या हुआ? पहला कारण क्या था महामंदी का? कि कृषि उत्पादन बहुत ज्यादा होने लगा था। कृषि उत्पादन बहुत ज्यादा होने लगा, बहुत समस्या बनी रही। इससे कृषि उत्पादों का मूल्य जो था वो घट गया। क्या हुआ? कृषि उत्पादों का मूल्य घट गया। और फिर क्या हुआ कि किसान ने अपनी संपूर्ण आय को बनाए रखने के लिए उत्पादन का विकास करने का प्रयास किया। किसान सोचता था हम जितना पैदावार करेंगे हमको उतना रुपया मिलेगा। तो अब आप सोचो, कोई इंसान गेहूं में गेहूं पैदा कर रहा है तो एक समय के बाद क्या होगा? गेहूं सस्ता हो जाएगा, उसको सही मूल्य नहीं मिलेगा। एक मैं छोटी सी 30 सेकंड की स्टोरी बताता हूं, बड़ी मजेदार है। हमारे घर में आज से 3-4 साल पहले आलू की खेती होती थी, प्याज की खेती होती थी। एक बार प्याज हमारे यहाँ लगाया गया, प्याज का मूल्य जब प्याज लगाया गया, मीन्स प्याज की बुआई हुई, फिर उसके बाद उसके सब बहुत कार्य जो काम वाम होते हैं, करने के बाद वो प्याज जिस समय हुआ उस, उस साल बहुत महंगा था, पचास रुपया, साठ रुपया, सत्तर रुपया किलो बिक रहा था प्याज। हमारे घर में जैसे प्याज हुआ, समझ लो महामंदी आ गई, सात रुपया पांच रुपया किलो प्याज बेचना पड़ा और ऐसा वो लो भैया बोरा बोरा ले जाओ। ये क्या था? उत्पादन ज्यादा हो गया, हम जैसे लोग प्याज बोने लगे, अब सबने प्याज की बुआई कर दी, प्याज सस्ता हो गया, बस वही था महामंदी। पहला कारण क्या था? किसान ने सोचा अरे हम तो खूब बुआई करेंगे, अपना विकास खूब करेंगे, खूब बुआई करेंगे, खूब उत्पादन करेंगे, और महामंदी आ गई। क्लियर है ना? तो पहला कारण यही था। ठीक, आगे देखो क्या हुआ। दूसरा कारण क्या था? दूसरा कारण था कि 1920 के दशक में मध्य में बहुत से देश ने अमेरिका से कर्ज लेकर, अब देखो ध्यान से, 1920 के दशक में मंदी कब आई थी? 30 में आई थी, 30 दशक में आई थी। 1920 में क्या हुआ दशक में, यानी कि 21, 22, 23, 24, 25, 26, इस दशक में क्या हुआ? बहुत सारे ऐसे देश थे जो अमेरिका अमीर देश, उससे कर्ज ले लिया, अपनी निवेश संबंधी आवश्यकताओं को पूरा किया। अमेरिका पैसा देता था, ये लोग इन्वेस्टमेंट करते थे, कर्जदार बनते थे। अब जैसे मान लो किस कोई देश को पैसा देना हो तो कोई देश दे सकता है, ऐसा सिस्टम होता है, ठीक, फिर वापस भी तो लेना पड़ेगा। अमेरिकी पूंजीवादियों ने यूरोपीय देशों को ऋण देना बंद कर दिया। अमेरिकी पूंजीवादियों ने कहा अब हम पैसा नहीं देंगे, नहीं देंगे तुमको पैसा, अमेरिकी पूंजीवादी बोले, और ऋण देना बंद कर दिया। इससे यूरोप में जो और देश थे, जो वहां पे कुछ बैंक वगैरह थी, वो सब हो गई एकदम धाराशायी। बैंकों का सिस्टम क्लोज। क्यों? क्योंकि अमेरिका ने कहा हम तुमको ऋण नहीं देंगे, हम तुमको पैसा नहीं देंगे, जाओ चलाओ अपना सिस्टम। महामंदी आ गई। समझ में आ रही है मेरी बात? प्रथम युद्ध के बाद महामंदी क्यों आई थी? दो कारण हमने बिल्कुल फटाफट से बताए, फिर रिपीट करते हैं। पहला कारण कि फसल का बहुत अधिक उत्पादन हो रहा था और उसमें से किसान बहुत ज्यादा फसल का उत्पादन कर रहे थे। पहली फसल कौन सी थी? गेहूं। दूसरी पता नहीं, लिखना ही नहीं है। फिर उसके बाद फसल का बहुत ज्यादा उत्पादन कर रहे थे, जिससे उनको उसका सही मूल्य नहीं मिल पा रहा था, और जब उसको सही मूल्य नहीं मिल पा रहा था तो वो किसान परेशान थे और महामंदी आ रही थी। दूसरा कारण कि 1920 के दशक में अमेरिका से पैसा ले रहे थे, क्या कौन ले रहा था? यूरोप के देश ले रहे थे, और उसके बाद वो अपना क्या पूरा कर रहे थे? अपना सिस्टम चला रहे थे, अपने निवेश की आवश्यकताओं को पूर्ण कर रहे थे, अर्थात इन्वेस्टमेंट की प्रोसेस चल रही थी। अमेरिका के पूंजीवादियों ने कहा ओए यूरोप तुमको नहीं देंगे हम पैसा। अब वो उनके पूंजीवादी बोले तुमको पैसा नहीं देंगे, अमेरिका के पूंजीवादी बोले। तो अब क्या हुआ, यूरोप की जितनी बैंकें थी उन्होंने कहा अरे यार अमेरिका तो हमको पैसा नहीं देता है, और जब अमेरिका हमको पैसा ही नहीं देता है तो बैंक हो गया धराशायी, महामंदी आ गई। समझ में आई बात? ये थे दो कारण। स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
आगे चले, अगला है हमारे पास कि भारत में पाई जाने वाली मिट्टियों पर एक निबंध लिखो। मेरे मुन्ना, कल के पेपर में एक क्वेश्चन आएगा, भारत में पाई जाने वाली मिट्टी में किन्हीं तीन प्रकारों की विवेचना करो। लेकिन सबको पता है गुरुजी आधा अधूरा ज्ञान आज तक नहीं दिए। अगर कंप्यूटर नहीं पढ़ाया गया तो कंप्यूटर नहीं पढ़ाया गया, आधा अधूरा अध कचरा ज्ञान हमारे चैनल पे ना मिलेगा। मिट्टी अगर तीन पूछी जाएंगी गुरुजी सब बताएंगे, क्योंकि पता नहीं कौन सी पूछ ली जाए। अब आपसे पूछ लिया जाए भारत में पाई जाने वाली तीन मिट्टियों का नाम दे दिया जाए, इनका उल्लेख करो, तब तो बेटा लोटिया डूब जाएगी, है ना। तो चलो भाई समझते हैं। देखो अब मिट्टी कैसे पहचानी जाती है। जैसे मेरी बात सुनो, मैंने कहा ये देखो एक लड़की, इसका नाम मोटी, हाँ, बड़े हंस रहे हो ना तुम, पता है मुझे तुम ही हंस रहे हो। फिर उसके बाद ये एक लड़का, इसका नाम मोटू, ये है मोटू, ये है मोटी, आ रही मेरी बात समझ में। और एक और लड़की जिसका नाम है लाली। अब मुझे एक बात बताओ, मोटू मोटा मोटा, मोटी पतली पतली, है ना, बात समझ में आ रही है, और लाली लाल लाल। इसका मतलब क्या हुआ कि हम इनके पहचान कैसे कर रहे हैं? इनके गुणों के आधार पर, इनके कणों के आधार पर। भाई इसमें मोटे मोटा मोटू है, मोटे मोटे कण है, ये पतली है तो ये भी अच्छा, ये भी मोटी है, ये भी मोटी है भाई, मोटू मोटा तो ये भी मोटी। तो ये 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 छोटे छोटे कण हैं इसमें, और अगर इसमें छोटे छोटे कण हैं और इस लाली के चेहरे में लालिमा है, तो इसका क्या मतलब है कि इनके गुणों की पहचान इनके रंग रूप से, इनके आकार से, इनके पाए जाने वाले सूक्ष्म सूक्ष्म कणों से, इनके रासायनिक गुणों से पहचान हो रही है इनकी। सेम ऐसी पहचान मिट्टी की भी होती है कि मिट्टी को पहचानना है तो उनके रंग को देखेंगे, उसकी बनावट को देखेंगे, उसके मोटाई को देखेंगे। इसके आधार पर भारत की मृदाओं की को निम्नलिखित वर्गों में बांटा जाता है। और उसमें से पहली मिट्टी कौन सी आती है? काली मैया। काली मिट्टी कहां पाई जाती है? महाराष्ट्र में। फिर कहां पाई जाती है? महाराष्ट्र में पाई जाती है, गुजरात में पाई जाती है। क्यों? क्योंकि तटीय क्षेत्र होता है उधर, ठीक है। कौन सा क्षेत्र होता है? तटीय क्षेत्र होता है। तो चलो भाई, पहली आ गई जलोढ़। काली मैया बाद में आएंगी, पहले आता है जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी किसको कहते हैं? सबसे ज्यादा उपजाऊ मिट्टी कहां पाई जाती है? सुनते रहना, सुनते रहना, पॉइंट्स पॉइंट्स। सबसे ज्यादा उपजाऊ मिट्टी कहां पाई जाती है? मैदानी इलाकों में पाई जाती है। सबसे ज्यादा उपजाऊ होती है, मैदानी इलाकों में पाई जाती है। और उसके बाद भारत में ये बहुत ज्यादा फैली है, क्योंकि भारत में मैदानी इलाका भी बहुत ज्यादा है, ठीक है। इसका निर्माण कैसे होता है? हिमालय के तीन महत्वपूर्ण नदी होती है, कौन?
सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र, इनके लाए गए निक्षेपों से होती है। इनसे जो पानी आता है, पानी में जो मिट्टी आती है उससे मिलती है मैदानी क्षेत्रों में जलोढ़ मिट्टी। इसमें किसकी खेती होती है? धान की। इसमें पानी बहुत ज्यादा रुकता है, इसके कण बहुत छोटे छोटे होते हैं। तो याद रहेगा, सब कुछ लिखा है इसमें, ठीक है। आगे चलें, अगला क्वेश्चन सुनो। अगला है काली मिट्टी यानी कि काली मैया। यह कहां पाई जाती है? काली कपास मृदा भी इसको कहा जाता है। यह भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 45.6% यानी काली मिट्टी बहुत ज्यादा पाई जाती है, भाग में विस्तृत है। यह बहुत महीन कणों से बनी होती है, वो भी महीन कणों से बनी होती है, यह भी महीन कणों से बनी होती है। यह कहां पाई जाती है? यह पाई जाती है मैदानी इलाकों में, यानी कि मैदानी क्षेत्रों में। और काली मिट्टी कहां पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है महाराष्ट्र, काली मिट्टी पाई जाती है महाराष्ट्र। काली मिट्टी पाई जाती है कहां? काली मिट्टी पाई जाती है गुजरात, जहां पे मोदी जी हैं, तो गुजरात और महाराष्ट्र याद रहेगा, भूलोगे तो नहीं ना, क्वेश्चन पक्का आएगा मुन्ना। अगला देखो, लाल और पीली। देखो मैं सबकी बात कर रहा था, मैंने मोटी की बात भी करी, मैंने मोटू की बात भी करी, अब मैं काली की बात कर रहा हूं, फिर काली के बाद फिर आया लाल पीली। अच्छा सुनो, एक सेकंड का इंतजार, दिव्यांशी मैम हमको कुछ खाने को दे गई हैं, क्या पेट में डाल लिया जाए? बस बस मुन्ना बस, दो सेकंड का इंतजार। बच्चों की संख्या पंद्रह हजार लगातार, वाह पावर आप गुरुजी। बेटा संसार का मैप नहीं आएगा पेपर में, केवल और केवल भारत का आएगा। स्पेशल वीडियो बना है, कल सवेरे उठ के देख लेना, पेपर वही आएगा। चलें आगे, चलो बात करते हैं लाल या पीली मिट्टी की। इस मृदा का रंग लाल होता है। कुल भौगोलिक क्षेत्र का 50.6% भाग विस्तृत है। इस मृदा का रंग लाल होता है। और लाल मिट्टी कहां पाई जाती है? दक्कन के पठार में। भैया इसको याद रखोगे, अभी मैंने स्टार्टिंग में बताया भी था, लाल पीली दक्कन के पठार में पाई जाती है। ढक्कन में मम्मी ने बनाया लाल पीला क्या? गाजर का हलवा। कम वर्षों वाले क्षेत्रों में लोहे के कणों से, लोहे के कणों से और रूपांतरित चट्टानों में फैलने के कारण होता है। यानी ये लाल लाल इसलिए होती है क्योंकि इसमें लौह तत्व पाए जाते हैं। यह मृदा जल योजना के कारण पीली हो जाती है। मृदा जल योजना मतलब मृदा बहुत ज्यादा इकट्ठी हो जाती है एक जगह, पानी वानी भर जाता है, पीली हो जाती है।
स्क्रीनशॉट ले लो बच्चे फटाफट से, आगे स्क्रीनशॉट ले लिया। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन। अब सुनो, आप सभी को बहुत बहुत बधाई। काहे बहुत बहुत बधाई? बधाई इसलिए कि ये वीडियो दो लाख बच्चे अभी तक देख चुके हैं कंप्लीट, दो लाख पांच सौ छियालीस डन। अरे दो सौ लाख लिख दिया है, दो सौ लाख लिख दिया गुरुजी ने, टू हंड्रेड के। ठीक, चले बच्चों आगे। अब अगली मिट्टी है लेटेराइट मिट्टी। अच्छा, लेटेराइट मिट्टी क्या होती है? लेटेराइट में इसका शब्द होता है ईंट। ये लेटेराइट मिट्टी उच्च तापमान और अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्र में विकसित होती है। लेटेराइट मिट्टी जो होती है वो उच्च तापमान वाले क्षेत्रों में क्या होती है, विकसित होती है, और जिसमें बारिश बहुत ज्यादा होती है। ये चीज भी याद रखिएगा, बारिश होने के कारण ये कटती रहती है, निछालन होते रहता है और उसके बाद ये मिट्टी फिर हमको मिल जाती है, याद रहेगा। अच्छा, लेटेराइट मिट्टी के निर्माण में निछालन की प्रक्रिया महत्वपूर्ण होती है। देखो ये पूछा जाएगा क्वेश्चन कि निछालन की प्रक्रिया में जिस मिट्टी का निर्माण होता है उस मिट्टी को हम लोग लेटेराइट मिट्टी कहते हैं, और ये लेटेराइट मिट्टी अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है, तभी निछालन हो पाएगा, और टेम्परेचर बहुत ज्यादा होना चाहिए, अर्थात तापमान भी बहुत ज्यादा होना चाहिए। ठीक, अगला पॉइंट देखो, मरुस्थलीय मृदा। यह मृदा भारत के भौगोलिक क्षेत्र में चार परसेंट भाग में विस्तृत विस्तृत है। ना भी याद करोगे परसेंटेज कोनो दिक्कत नहीं है। इस जितना मैं गोला कर दूं उतना जरूर याद करके जाना। इस क्षेत्र में मृदा में नमक की मात्रा इतनी अधिक होती है कि झीलों से जल वाष्पीकृत करके इससे नमक बना लिया जाता है। तो बेटा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन से मिट्टी में नमक की मात्रा ज्यादा होती है? मरुस्थलीय मिट्टी में। कहां पे? मरुस्थलीय, ना से नमक और मां से मरुस्थलीय, याद रहेगा, ना से नमक मां से मरुस्थलीय। ओके मुन्ना, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट मतलब पॉइंट देखो, कौन सी मिट्टी आई। अब आ गई वनीय मिट्टी और पहाड़ी मृदा। अब सुनो, नाम से ही पता चल रहा है ना, तो ये कम इंपॉर्टेंट है, बट लेटेराइट मिट्टी, जल जलोढ़ मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, काली मिट्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वनी ये पहाड़ों से हमको मिलती है, मोटे मोटे कण होते हैं इसमें, ढलानों पर इसके गठन मोटे मोटे कण होते हैं। किसमें मोटे मोटे कण होते हैं भैया? मोटू मिट्टी पहाड़ों में पाई जाती है। एक बार मैं घूमने गया था, कहां घूमने गया था? उत्तराखंड।
झील के पास खड़ा था, पहाड़ ऊपर से टूटा, टूट के नीचे रोड पे गिरा, धम्म से बच गया था मैं एकदम। मोटे मोटे कण होते हैं इस मिट्टी में और परत बहुत ज्यादा होती है इसमें, ठीक। अच्छा, लवणीय मृदा की बात करें, अब लवणीय मृदा का मतलब क्या हुआ, इसमें लवण बहुत ज्यादा पाए जाते होंगे। भाई देखो, लवण का मतलब क्या होता, सॉल्टी सॉइल, मतलब लवणीय मृदा। अब इसमें लवणीय मृदा में क्या होता है भाई, लवण का मतलब ही, साइंस के स्टूडेंट हो आप, कि सोडियम होगा, है ना, होगा कि नहीं? तो इसमें सोडियम पाया जाता है, पोटेशियम पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है, इनका अनुपात बहुत ज्यादा होता है और ये अनुर्वरक होती है। यानी कि ये अनुर्वरक मतलब अगर लवणीय मिट्टी है, इसमें खेती ना हो पाएगी, खेती ना हो पाएगी, अनुर्वरक है। चलो भैया फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, एक बची होगी और। ये है हमारे पास पीट या जैविक, जैविक मृदा। यह मृदा भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता से युक्त उन क्षेत्रों में पाई जाती है। उच्च आर्द्रता मतलब नमी बहुत ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा इसमें भारी वर्षा से मिट्टी बनती है, जहां वनस्पति की वृद्धि अच्छी हो, जहां वनस्पतियां ज्यादा बढ़ सकें। यह मृत जैव पदार्थ इसमें जो है, यहाँ मृत जैव पदार्थ बड़ी मात्रा में एकत्र हो जाते हैं। जहां मृत जैव पदार्थ इकट्ठे हो जाएं, इसमें जैव पदार्थ, जैव पदार्थ 40 से 50% तक होते हैं और यह गाढ़े काले रंग की होती है, है ना, जैविक मृदा। अच्छा सुनो मेरी बात सुनो, आपने कभी जैविक खाद के बारे में सुना है? बिल्कुल जैसे जैविक खाद होती है ना, बिल्कुल वैसे ही होती है हमारी ये जैविक मृदा। वो भी काले काले जैसी होती है, ये भी काले काले जैसी होती है। उसमें भी बहुत सारे वनस्पति के मृत जो है मृत जैव पदार्थ होते हैं, इसमें भी होते हैं। मुन्ना यहां तक समझ में आया? बोलो बच्चे, स्क्रीनशॉट लोगे? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, मैं हट जाऊं। क्लियर बेटा? देखो समझ लो, कल के पेपर में आएगा, बना के लिखना है, लेकिन सुनोगे नहीं तो दिक्कत होगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, बस एक सेकंड इंतजार, एक सेकंड का इंतजार, बस एक सेकंड। क्लास चल रही है बराबर? गाना सुना दे तब तक तुम लोग को। तुम दिल की धड़कन में रहते हो, रहते हो।
सुनाए आगे, बस करें पढ़ाएं। देखो, भूक्षरण या मृदा अपरदन क्या होता है और इसका अर्थ क्या है? भाई देखो ये क्वेश्चन पक्का है। और भूक्षरण को रोकने के उपाय बता दो। ठीक, देखो अब हमारे पास है उत्तर कि जल और वायु के, बेटा मैं एक मिनट भी टाइम वेस्ट आपका नहीं किया हूं, बराबर आपको पढ़ा रहा हूं। मैंने आपको एक मिनट भी आपका टाइम वेस्ट नहीं किया। बीच बीच में केवल दो बार मैंने बोला बीस सेकंड मेरी बात सुन लो, बीस बीस सेकंड बस, इसके अलावा एक मिनट भी हमने टाइम वेस्ट नहीं किया, है ना। तो जल व वायु के प्रभाव से मिट्टी की ऊपरी परत का बहकर उड़कर स्थानांतरित होना मृदा क्षरण कहलाता है। यानी बहकर का मतलब क्या होता है? पानी के बहाव से मृदा क्षरण होगा। अब ये मैंने क्यों बोला, क्यों बोला मैंने ये? क्योंकि कल एक बच्चा लगातार कमेंट कर रहा था पानी के बहाव से मृदा क्षरण नहीं होता, मृदा क्षरण नहीं होता गुरुजी। अरे होता है मुन्ना, तभी तो बहता है। ठीक है, उसके बाद पृथ्वी, मृदा पृथ्वी का एक अमूल्य संसाधन है। अगर मृदा नहीं होगा सोचो फिर कुछ होगा ही नहीं। मानव जीवन का अस्तित्व मृदा पर ही निर्भर है। यानी आपसे अगर मृदा के बारे में पूछा जा रहा है कि मृदा अपरदन क्या है, तो आपको पहले उसके बारे में बढ़ा चढ़ा के बात लिखना है। यार मृदा ही सब कुछ है, मृदा ही सब कुछ है। अब उसके बाद फिर तब लिखना है कि मृदा का अपरदन होगा तो क्या होगा। ठीक है, देखो मनुष्य की प्राथमिक, मनुष्य की प्राथमिक आवश्यकताएं जैसे भोजन, वस्त्र, इनकी पूर्ति किससे होती है? मृदा से होती है। अरे गुरुजी, अरे हमका वस्त्र हमारा मिट्टी से बनता है। अरे यार वस्त्र में जो तुम कपड़े में ये जो कॉटन है ना, रुई जो जिससे कपड़ा बन रहा है, ये मृदा में जब पेड़ पौधे होंगे तभी कपास मिलेगा, तभी हमारा काम चलेगा। यानी सब कुछ मृदा है, भोजन हो, कपास हो, सब कुछ मृदा है। सुनो, इसके अतिरिक्त मृदा सर्वाधिक लोगों को रोजगार प्रदान करती है। अब रोजगार गुरुजी कैसे? अरे कहीं वहां तालाब खुद रहा है तो रोजगार मिलेगा कि नहीं मिलेगा यार? हैं, रोजगार मिलेगा कि नहीं? वो मिट्टी को खुदाई हो रही है, उधर घर बन रहा है, तो रोजगार मिल रहा है कि नहीं? ठीक, मृदा पर विभिन्न वनस्पतियां भी उत्पन्न होती हैं, पर्यावरणीय आवश्यकताओं की पूर्ति भी करती है, जीव जंतुओं को रहने का। भैया मछलियां मिट्टी में डी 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 घुसते हुए चली जा रही हैं, घुसती है मिट्टी में, पानी में नहीं रहती, ये मत कहना। ठीक है, भोजन प्राप्त होता है मिट्टी से ही तो होता है। भूक्षरण के क्या क्या उपाय हैं समझते हैं। यानी हमसे पूछा गया कि भू अपरदन क्या है, हमने एक लाइन लिखा, फिर हमने मिट्टी के बारे में थोड़ा बढ़ा चढ़ा के क्वेश्चन को बड़ा कर दिया। फिर उसके बाद हमसे पूछा कि हम कैसे रोक सकते हैं, तो रोक सकते हैं कि भैया पेड़ पौधे लगाओ, खेतों में मेड़ का निर्माण करो, खेतों में मेड़ बनाओगे, पानी भरोगे, पानी दूसरे के खेत में बह के नहीं जाएगा, बारिश होगी आपके खेतों में पानी रुकेगा। सोचो अगर खेत में मेड़ ना हो तो पानी सब बह के क्या हो जाएगा, बगल में तालाबुआ में घुस जाएगा सारा का सारा पानी। इसलिए अगर मेड़ बना के रखोगे पानी रुकेगा, पानी रुकेगा तो मिट्टी रुकेगी।
गुरुजी ये बात हमको समझ में नहीं आई। मान लो तुम्हारा खेत ऊंचे पे है, बगल वाले खेत नीचे पे है, तुम्हारे खेत में ज्यादा पानी भर गया, मेड़ फट गई, क्या हुआ? पानी बह के दूसरे खेत में चला गया, ऊपर से एक बढ़िया गड्ढा गड्ढा बन गया। देखा होगा तुमने अपने गांव में। इसी को कहते हैं कि भैया खेतों में मेड़ बना लो, वृक्षारोपण कर लो, पेड़ पौधे लगा लो, मिट्टी नहीं कटेगी, क्योंकि उनकी जड़ें मिट्टी को बांध के रखती हैं। स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। अगला पॉइंट देखो, अगला पॉइंट है हमारे पास कि ढालों पर, ढालों पर सीढ़ीदार खेत बना लो, यानी जहां बहुत ज्यादा ढाल है। कैसी ढाल गुरुजी समझ में नहीं आया। देखो मैदानी इलाकों में ऐसे खेत होते हैं और जहां ढलवा वाला खेत हो वहां ऐसे खेत होते हैं। अब सोचो अगर यहां फसल लगाएंगे, ट्यूबवेल यहां रखेंगे तो पानी पानी बहते हुए चला जाएगा। अब यहां थोड़े छोटे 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 मेड़ बना लो, पानी रुकता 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 जाएगा, मिट्टी ना कटेगी। तो बच्चों क्या हुआ, ढालों पर सीढ़ीदार खेत बना लो। पशु चराई पर नियंत्रण करो भैया, ज्यादा खेत वेत में पशु वशु ना चराओ, मृदा का अपरदन हो जाएगा। क्योंकि पशु जब चरेंगे, घास को खींचेंगे, मिट्टी के मिट्टी धूल में बदलेगी, धूल में बदलेगी, हवा चलेगी, बारिश होगी, खत्म। तो पशु चराई भी नहीं होनी चाहिए। पैरों के रगड़ से मिट्टी उखड़ जाती है। अगला देखो, मृदा अपरदन का सर्वेक्षण, यानी समय समय पर मृदा अपरदन का सर्वेक्षण किया जाना चाहिए कि कहीं मिट्टी कटपिट तो नहीं रही। यह कार्य उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित केंद्रीय भू संरक्षण बोर्ड द्वारा किया गया था, यानी इलाकों में चेक किया गया था। अब देखो कोई मिट्टी जबरदस्ती नहीं खुदाई कर सकता, किसी को मिट्टी की जबरदस्ती खुदाई करनी है तो पहले परमिशन लेके आओ, तब मिट्टी खुदेगा, नहीं तो भूमाफिया कहलाओगे, मिट्टी खोदे जाओगे तो। ठीक है, चलो स्क्रीनशॉट ले लो मुन्ना। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आ गई मेरी बात समझ में सारे बच्चों को? <clears throat> चलिए भैया अपन लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा भोकल मार देते हैं मेरे मुन्ना। आई बस बढ़िया लग रहे हैं ना। चले आगे, अगला क्वेश्चन देखो हमारे पास क्या है। यार मैं असल जिंदगी में ऐसा हूं नहीं, जितना मजाक में क्लास में करता हूं ऐसा हूं नहीं मैं। पूरे दिन मैं शांत रहता हूं, आज भी हम पूरे दिन शांत रहे हैं, एक भी शब्द किसी से नहीं बोले हैं। पहला शब्द समझ लो क्लास ही में निकला है, ठीक। लेकिन आपको हंसाने के लिए, आपको समझाने के लिए, आपको प्यार से सब कुछ चीज़ें बताने के लिए, नहीं तो आप लोग की संख्या कहाँ पंद्रह हजार रुक पाएगी अगर हम इस तरीके के काम नहीं करेंगे तो, है ना। तुमको मजा नहीं आएगा, लगेगा बोरिंग बोरिंग हो रहा है। हुआ था ना, अभी पहला चैप्टर पढ़ाए थे फ्रांस की क्रांति में, कमेंट मारा तो गुरुजी बोर हो रहे हैं, फिर हमने शुरू कर दिया अपना खेला, बोरिंग वाला काम खत्म। तो बच्चों देखो प्राकृतिक संसाधन क्या है, इसके संरक्षण की आवश्यकता क्यों है। तो बच्चे देखो पहले तो समझते हैं प्राकृतिक संसाधन क्या है। प्राकृतिक संसाधन क्या है, जैसे मिट्टी हमको प्रकृति से मिली, जलवायु, वनस्पति, खनिज, वर्षा, ऊर्जा, ये सब क्या है, प्राकृतिक संसाधन है।
जो मनुष्य के लिए क्या है, उपयोगी है मुन्ना, उपयोगी है। और यह मनुष्य के लिए उपयोगी है। भारत में भूमि एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है। भूमि क्या है, एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है। भारत में विभिन्न भिन्न भिन्न प्रकार के उच्चावच भू आकृति, जलवायु तथा वनस्पतियां क्या होती हैं, पाई जाती हैं। इससे देश के विभिन्न क्षेत्रों में अनेक प्रकार की मिट्टियों के विकास में योगदान मिलता है। किसके कारण, किसके कारण, प्राकृतिक संसाधन के कारण, है ना। फिर क्या है कि प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण मानव जीवन के लिए अत्यंत जरूरी है। यानी कि अगर हम मिट्टी का संरक्षण नहीं करेंगे, जलवायु का नहीं करेंगे, वनस्पति का नहीं करेंगे, खनिज का नहीं करेंगे, वर्षा का नहीं करेंगे, ऊर्जा का नहीं करेंगे, जीवन तबाह हो जाएगा मुन्ना। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, जीवन नहीं चल पाएगा। फिर अगला है पॉइंट की, देखो जरा तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कि वन्य जीवों के संरक्षण के लिए जंगली जानवरों का शिकार करना बंद कर दो। कुछ लोग नील गाय को मारते हैं, है ना, क्या करते हैं, कुछ लोग जंगली जानवरों का शिकार करके उनको खाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लगातार क्या कर रहे हैं, जीवों को मार मार के खा रहे खा रहे खा रहे खा रहे। अरे खा रहे हो खा रहे हो खा रहे हो तो एक बार तो खाना खत्म होगा ना। तो जंगली जीवों को मत मारो मुन्ना। मगरमच्छ उनकी बेल्ट बना रहे हैं, कोई डिजाइन बना रहे हैं, अपने घरों को सजा रहे हैं मगरमच्छ से, वह भी नहीं करना मुन्ना। ठीक है, फिर क्या है देखो, किसानों को मिश्रित फसल की विधि, यानी कि किसानों को एक ही फसल नहीं बोनी खेत में, अलग अलग फसल करनी है। क्यों? अरे काहे गुरुजी, हम खाली गेहूं गेहूं बोएंगे, नहीं बोएंगे हम चावल यानी कि धान, हम गेहूं गेहूं बोएंगे। अरे गेहूं गेहूं बोओगे तो खेल खेत हो जाएगा उबड़ खाबड़। समय समय पे धान की खेती भी जरूरी है, तभी तो बेटा सपाट रहेगा, पानी भरेगा, बराबर लेवल आएगा। तो इसीलिए मिश्रित फसल होनी चाहिए। उर्वरक का सही उपयोग करना चाहिए, यह नहीं कि यूरिया यूरिया फेंके हैं, अरे कबो कबो गोबरो खाद का उपयोग करना चाहिए। फिर उसके बाद कीटनाशकों का सही इस्तेमाल करना चाहिए। अब ऐसा कीटनाशक इस्तेमाल किया कि सारे कछुए मर गए, अब सारे केचुआ मर गए तो फिर कहाँ हो पाएगा काम। फिर उसके बाद फसल रोटेशन के उपयोग का करना चाहिए, यानी कि फसल को समय समय पर रोटेट करना चाहिए। खाली गेहूं गेहूं नहीं पैदा करना है, सारी फसल पैदा करनी है मुन्ना। फिर आगे देखो, वनों की कटाई को नियंत्रित करना चाहिए, यानी कि वनों की जो कटाई हो उसको बहुत ज्यादा नहीं करना चाहिए कि हम मकाने मकान बनाएंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें सब कुछ ध्यान में रखना चाहिए कि अगर खेत नहीं होंगे भोजन नहीं होगा, जब पेड़ नहीं होंगे तो वातावरण शुद्ध नहीं रहेगा, वातावरण शुद्ध नहीं रहेगा तो हमारा जीवन अशुद्ध हो जाएगा। तो वनों की कटाई नहीं करना चाहिए। वर्षा के जल संचयन प्रणाली को स्थापित करना चाहिए। ये क्या होता है गुरुजी? यानी जो बारिश का पानी आपके घरों के आसपास हो उसको पोखरों यानी तालाबों में भरकर रखो, उसको संचित करो, बहने मत जाने दो।
उसको संचित करो, इससे वाटर लेवल बढ़ेगा। तो देखो जरा ध्यान से मुन्ना, ध्यान से सुनना, इधर एक दो तीन चार पांच छह पॉइंट है। इधर हमने क्या लिया, हमने वन्य जीवों के बारे में डाल दिया। इधर हमने बताया कि किसानों को किस तरीके से उपयोग करना चाहिए ताकि मिट्टी ना खराब हो। वनों की कटाई मत करो, नहीं तो वातावरण अशुद्ध हो जाएगा। वन प्राकृतिक संसाधन है हमारे। और वर्षा जल संचयन की प्रणाली को स्थापित करना चाहिए, अर्थात वर्षा का पानी स्टोर करके रखना चाहिए। मुन्ना क्लियर हो गई इतनी बात? सभी को आ गई मेरी बात समझ में? सभी को इतनी बात समझ में आ गई? समझ में आ गया? चलो भाई स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पॉइंट है कि सौर जल, सौर जल, पवन ऊर्जा, पवन ऊर्जा जैसे नवीकरणीय जो संसाधन है इनको प्रोत्साहित करना चाहिए, है ना। उसके बाद फिर क्या है, एक सेकंड, जो कृषि प्रक्रियाओं में पानी उपयोग होता है उसको दोबारा प्रयोग करना चाहिए। यानी एक बार आपने पानी इस्तेमाल किया, जो अगर पानी खेत में ज्यादा हो गया है तो उसको दूसरे ऐसे खेत में डाल दो पानी को, भाई मेड़ को काटना है जिससे पानी ज्यादा बर्बाद ना हो, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, प्रकृति के संरक्षण के लिए बिजली के उपयोग को भी सीमित करना चाहिए। बिजली का बहुत ज्यादा उपयोग नहीं करना चाहिए। क्यों? क्यों गुरुजी? अरे भैया बिजली है क्या, है क्या? एनर्जी तो है, ऊर्जा तो है। और हमने ऊर्जा संरक्षण का नियम पढ़ रखा है साइंस में कि ऊर्जा को ना तो नष्ट किया जा सकता है, एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। ये बगल में जो हमारे बड़ी बड़ी लाइटें जल रही हैं, इनसे क्या हो रहा है, विद्युत ऊर्जा उसमें ऊर्जा में बदल रही है, हमारा टेम्परेचर बढ़ रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रही है, हमको सांस लेने में दिक्कत हो रही है। मैम दरवाजा खोल दो जल्दी से। बोलो क्लियर है इतनी बात? आगे मेरी बात समझ में? ठीक। इसके बाद क्या है, विद्युत उपकरण जैसे आपके घर में ट्यूब लाइट्स हैं, इनका कम उपयोग करो जिससे बिजली की खपत कम हो, जैसे एलईडी लाइट, इनका प्रयोग करो। बड़े बड़े जो बल्ब होते हैं उनका प्रयोग मत करो, ऊर्जा की हानि मत करो, ठीक है। बोलो क्लियर है इतनी बात? ठीक है सर जी, आपने रोस्ट कर दिया इनडायरेक्टली, ठीक है। बोलो क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट अब हम लोग करते हैं अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि भारतीय वनों की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। जो भारतीय वन हैं उनकी प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए और वन, भारत में वन प्रबंधन को कितने भागों में विभाजित किया गया है इसकी विशेषताओं का वर्णन करें। भारतीय वनों की प्रमुख विशेषताएं कौन-कौन सी हैं देखते हैं। सुनो, पहला पॉइंट कि विभिन्न प्रकार के वनों की उपलब्धता भारत की भौगोलिक एवं जलवायु विविधता और उच्चवाच के कारण विभिन्न प्रकार के वन पाए जाते हैं। यानी कि भारतीय वनों की क्या विशेषताएं हैं पहले यह समझो। भारत में अलग-अलग प्रकार के वन पाए जाते हैं। अब ये वन कैसे टाइप के होते हैं ध्यान से सुना मुन्ना, ठीक है। भारत में वन बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, इससे भारत की भौगोलिक और जलवायु जो विविधता है तथा उच्चावच के कारण विभिन्न प्रकार के वन पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि भारत में क्या होता है, क्या होता है इंडिया में? अरे कभी गर्मी तो कभी सर्दी, कभी खुशी तो कभी गम, वैसे ही कभी सर्दी तो कभी गर्मी, कभी तो बरसात, यानी तीनों तरीके का रहता है मौसम। और सोचो कि एक बार खाली ठंडी ठंडी होती रहे तो क्या होगा? होगा क्या? वन नहीं बन पाएंगे अच्छे अच्छे। यानी कि मौसम बदलता रहता है। भारत की भौगोलिक दशा ऐसी है कि गर्मी भी है, सर्दी भी हो, बरसात भी है, तो इसका मतलब तीनों चीजें रहती हैं। इसमें उष्णकटिबंधीय जो वर्षा वन होते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती जो वन होते हैं, यानी जिनकी पत्तियां झड़ जाती हैं, शंकुधारी जो वन होते हैं, अल्पाइन जो वन है वो प्रमुख है। चार टाइप के बताए, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, शंकुधारी वन और अल्पाइन जो वन है वो क्या है, प्रमुख है। आई होप यहां तक समझ में आया होगा। अगला पॉइंट है आर्थिक रूप से संपन्न वन संपदा। भारतीय वनों में आर्थिक रूप से लाभदायक वन संपदा पाई जाती है। और इतने लंबे लाइन सुनो ध्यान से, आर्थिक रूप से संपन्न यानी जो वन होते हैं, ये भारतीय वन जो होते हैं ये भारत को आर्थिक रूप से क्या करते हैं, मजबूत करते हैं। क्योंकि भारत क्या करेगा, लकड़ी बहुत ज्यादा वनों से मिलेगी, उसको दूसरे देशों में भेजेगा, अलग-अलग प्रकार की लकड़ियां पाई जाती हैं, पैसा मिलेगा, पैसा, ठीक है। फिर क्या होगा, वनों से, वनों से इमारती लकड़ियां बनेंगी और ये इमारती लकड़ी वही होगी जो तुम्हारे शादी में तुमको दहेज में मिलेगी मुन्ना। हाँ। फिर सुनो क्या है, इससे औद्योगिक कच्चा माल, औद्योगिक कच्चा माल मिलता है, औषधियां भी मिलती हैं, है ना, औषधियां भी मिलती हैं। कैसे औषधि मिलेगी? जैसे, अ, हनुमान जी को बोला गया कि जाओ लक्ष्मण को, लक्ष्मण जी को मेघनाथ ने अस्त्र मार दिया है, जाइए लक्ष्मण जी के लिए मे-, हिमालय से ब-, बूटी लेके आइए और लक्ष्मण जी को बचाइए। तो औषधि मिली कि नहीं मिली? और सोचो अगर उस समय अगर ये वन नहीं होते, औषधियां नहीं होती, तो फिर क्या होता? तुम समझदार हो आगे। फिर क्या होता, पर्याप्त मात्रा में हमको मिल जाती है औषधियां, कच्चा माल मिल जाता है, इमारती लकड़ी मिल जाती है, आर्थिक रूप से भारत को मदद मिल जाती है। ये सब पॉइंट हमने बता दिए। अगला पॉइंट देखो, पर्णपाती वनों की अधिकता के कारण भारतीय वनों में सर्वाधिक क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन फैले हैं। ये वन जो होते हैं ये शुष्क ऋतु में अपनी पत्तियां गिरा देते हैं, तो इससे भी एक और फायदा मिलता है कि नई कलियां निर्मित होती हैं, एक नया जीवन मिलता है पेड़ों को, और उसके बाद फिर पेड़ और तेजी से ग्रो करते हैं, अर्थात बढ़ते हैं। तो ये पर्णपाती वनों की विशेषता है। अगला देखो, वन्य जीवों से समृद्ध जो वन है, कुछ ऐसे वन है। अच्छा एक बात बताओ, 30 सेकंड का कोई ब्रेक नहीं है, मोटिवेट तुमको करना चाहते हैं।
हमारी बात सुनना, अगर मैं आपसे कहूं कि आपको घूमने की इच्छा है तो कहां घूमना पसंद करोगे? मैं आपको एक सलाह दूं, कभी आपको सच में घूमने की इच्छा हो ना तो अपना गोल बनाना कि अपन को जिम कार्बेट नेशनल पार्क जाना है। मैं विदेश की बात नहीं कर रहा हूं, मैं भारत की बात कर रहा हूं। जिम कार्बेट नेशनल पार्क, अभी उसका नाम बदल गया है हाल में, मेरे को दिमाग में नहीं आ रहा है। जिम कार्बेट नेशनल पार्क जाना है, बहुत मजा आएगा आपको, बिल्कुल पास पास से जानवर देखने को मिलेंगे, खूब मजा आएगा। गए हैं हम, बहुत मजा आई थी। तो दो तीन साल पहले बगल से जो है एक तेंदुआ छलांग मार देता है, डर लगा था। मजा आएगी आपको देखने को, हाथी देखोगे पास से, हिरन देखोगे पास से, बहुत मजा आएगी। ये अपना गोल सेट करो कि यार मेरे को घूमने जाना है। और एक बात बताऊं, जब पढ़ लिख के कुछ करोगे ना जिंदगी में तो चीज़ें अपने आप और सब कुछ मिलेंगी। जो जो चाहते हो ना वो सिर्फ एक चीज़ से मिल सकती है, और वह है शिक्षा। अगर शिक्षा होगा तो सब कुछ होगा, एजुकेशन होगी तो सब कुछ होगा। अगर सोचोगे एजुकेशन ना हो, हम सब वही सब नेता नगरी और सब उनके चक्कर में पड़ के सब हमको हासिल हो जाएगा, तो कोई हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती। पर एजुकेशन में परसेंटेज बढ़ जाता है और साथ ही साथ आप शिक्षित होते हो, आप अपना जीवन अच्छे से बिता सकते हो। तो educate yourself my dear, educate yourself, अपने आप को एजुकेट करना। वन्य जीवों से समृद्ध वन, जिसमें भारतीय वन वन्य जीवों से काफी समृद्ध हैं। भारतीय वन जो है उनमें वन्य जीव बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, जिससे क्या होता है कि भौगोलिक विशेषताओं के अनुसार इसमें विविध प्रकार के वन्य जीव, पशु पक्षी, कीट पाए जाते हैं। इसलिए भी वन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। प्रजाति विविधता, भारतीय वनों में विभिन्न प्रकार के वृक्षों की तथा पादपों की प्रजातियां पाई जाती हैं। अलग अलग प्रकार की इसमें प्रजातियां पाई जाती हैं। जैसे अभी हमने एक नाम आपको बताया था, हिमालय यव। क्या नाम बताया था स्टार्टिंग में? हिमालय यव। ये क्या होता है? ये एक औषधीय, एक औषधीय क्या होता है? पौधा होता है। ठीक है, एक औषधीय क्या होता है? एक औषधीय पौधा होता है, जो कि कैंसर के रोग में क्या होता है? टैक्सोल नामक एक रसायन का स्रावण करता है और कैंसर रोग में काम आता है। तो ये इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। भारत में वन प्रबंधन को तीन भागों में विभाजित किया गया है, आरक्षित वन, रक्षित वन, अवर्गीकृत वन। अब इसको थोड़ा समझा देते हैं आपको। सुनो, सबसे पहले आपसे पूछा जा सकता है ना कि भारत में वन को कितने भागों में विभाजित किया गया, अलग से क्वेश्चन आ सकता है चार नंबर का। तो पहला है आरक्षित वन। देश में आधे से अधिक वन जो है वो आरक्षित वन घोषित किए गए हैं। इसका मतलब क्या होता है कि जहां तक वन और वन्य प्राणियों के संरक्षण की बात है तो वहां आरक्षित वनों को सर्वाधिक मूल्यवान माना जाता है। यानी कि आरक्षित का मतलब है कि रिजर्व कर दिया गया, इसमें किसी का अधिकार नहीं है, सरकार का अधिकार है। और इन वनों में सरकार मतलब इनमें आप ना तो जा सकते हो बिना परमिशन के, ना तो वहां घूम सकते हो, आपको परमिशन लेना पड़ेगा, आरक्षित हैं। और आधे से ज्यादा वन जो है वो आरक्षित घोषित कर दिए गए हैं, रिजर्व घोषित कर दिए गए हैं। और उसके बाद अगला है रक्षित वन। वन, वन विभाग के अनुसार देश के कुल वन का एक तिहाई भाग रक्षित है। इन वनों को और अधिक नष्ट होने से बचाने के लिए इनकी सुरक्षा की जाती है, इनको रक्षित वन कहा जाता है। फिर उसके बाद ध्यान से सुनो, अवर्गीकृत वन अन्य सभी प्रकार के वन और बंजर भूमि जो सरकार के व्यक्तियों और समुदायों के स्वामित्व में होते हैं उन्हें अवर्गीकृत वन कहते हैं। यानी कुछ ऐसे, जैसे आपने कहा ना, आपके इलाके में बहुत सारी जमीन होगी, आपको वो बोला जाएगा कि यार ये तो ग्राम समाज की जमीन है, यानी वो लोगों के, लोग उस पर कब्जा किए हैं। वही चीज बताने की कोशिश हो रही है, जो सरकार, व्यक्तियों, समुदाय के स्वामित्व में होते हैं, है ना, लोग उस पर क्या करते हैं, अपना अधिकार जमाने की कोशिश करते हैं, पर वो जमीन उनकी होती नहीं, वो है अवर्गीकृत वन के रूप में जानी जाती है। तो फटाफट क्लियर हो गया, स्क्रीनशॉट ले लो मुन्ना जल्दी से। आगे चलेंगे इसके बाद अगले क्वेश्चन पे। आ गई बात समझ में सभी को? चलें आगे, समझ गए बच्चों, क्लियर है, डन। चलो अब अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि वनों की हानि से क्या आशय है और वन की हानि से होने वाले किन्हीं तीन प्रभावों का आपको क्या करना है, उल्लेख करना है। कौन कौन सी हानियां हो सकती है वन से? आधुनिक समय में मनुष्य अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए क्या करता है, वनों का अंधाधुंध दोहन कर रहा है, यानी कि वनों को काट रहे हैं, जगह को खाली कर रहे हैं और उसके बाद वनों को काट के लकड़ी का उपयोग फर्नीचर बनाने में कर रहे हैं। ऐशो आराम की जिंदगी, चिल, कोई टेंशन नहीं। ये सब कौन कर रहा है? वन कर रहे हैं। वन वाले मतलब वन को काट के लोग कर रहे हैं, अंधाधुंध कटाई कर रहे हैं। वन संपदा का धीरे धीरे क्या हो रहा है, क्षरण हो रहा है। मैं जिधर जाता हूं, मैं लखनऊ एरिया में किधर जाता हूं, मुझे कोई पेड़ वेड़ दिखाई नहीं देते, लोग सब काट वाट के मकान बना रहे हैं, है ना। तो इससे क्या हो रहा है, जीव जंतु किधर रहेंगे? हाँ, वनों के क्षरण की प्रक्रिया को वनों की हानि या ह्रास कहते हैं। वनों की हानि से उत्पन्न होने वाली कौन कौन सी समस्याएं हैं? भैया समस्या देखो, वनों की हानि, अब मैं हेडिंग हेडिंग समझाऊंगा, ठीक है बच्चों। क्या होगा? मृदा अपरदन। मृदा अपरदन मतलब आदत नहीं है ना हेडिंग हेडिंग समझाने की, क्या किया जाए। मृदा अपरदन का मतलब क्या है कि मृदा का कटाव होगा, और मृदा का कटाव होगा क्यों होगा? क्योंकि वन ही कट रहे हैं तो मृदा तो कटेगी, अर्थात मृदा का अपरदन होगा।
मृदा उपजाऊ नहीं बचेगी, बारिश नहीं होगी। यही तो सब कारण है कि वर्षा में कमी आ जाएगी, बारिश नहीं होगी अगर वन नहीं होंगे तो। ठीक है, अगला पॉइंट देखो कि पारिस्थितिकी की जो क्षति हो जाएगी, जो इकोसिस्टम होगा वो बिल्कुल डिसबैलेंस हो जाएगा। क्यों डिसबैलेंस हो जाएगा? क्योंकि भैया वन पारिस्थितिकी के महत्वपूर्ण घटक होते हैं। कौन? वन जो होते हैं वो हमारा इकोसिस्टम के बहुत ज्यादा क्या होते हैं, घटक यानी कि कंपोनेंट होते हैं, और इनका ही अगर ह्रास हो जाएगा तो पूरा का पूरा क्षेत्र का, पूरे पूरे पारिस्थितिकी तंत्र का विनाश हो जाएगा। बोलिए, इतनी बात समझ में आ गई? ठीक, क्लियर हुआ? अच्छा, फिर देखो अगला पॉइंट। अगला है क्वेश्चन कि वनों के किन्हीं चार लाभों का वर्णन कर दो। एक क्वेश्चन आपके पेपर में वन से आएगा और दूसरा क्वेश्चन क्या है, वनों से होने वाले किन्हीं चार लाभों का आपको वर्णन करके बताना है। वनों के महत्व का वर्णन कीजिए। वन मानव जीवन के अनिवार्य अंग हैं। मतलब पहले आपसे पूछा गया कि वन के क्या लाभ हैं। जैसे आपसे मैं पूछूं कि गुरु जी की क्लास करने से क्या लाभ है, मान लो आपसे कोई पूछ ले शिवम सर की क्लास करने के क्या लाभ है, तो आप पहले उनका गुणगान करोगे थोड़ा सा, गुरुजी डीप में बताते हैं, गुरुजी हर क्वेश्चन को समझाते हैं, पहले लिखने से पहले उस क्वेश्चन का मतलब बता देते हैं। तो ये क्या है, उनकी बड़ाई कर दिया आपने। फिर मेन पॉइंट पे आए कि गुरुजी ऐसे ऐसे करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, मेन क्वेश्चन पे आ गए। ठीक, तो वही चीज है कि मन, जो वन होते हैं वो मानव जीवन के अनिवार्य अंग होते हैं, इसके बिना मानव जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती। अगर वन नहीं होंगे तो कल्पना नहीं की जा सकती, लेकिन फिर भी, फिर भी तो हम इनको काट रहे हैं, है ना। तो प्रत्यक्ष लाभ कौन से होते हैं? प्रत्यक्ष लाभ मतलब जो हमको डायरेक्ट मिल जाते हैं, यानी कि डायरेक्ट जो हमको लाभ मिल जाते हैं, यानी कि डायरेक्ट जो हमको बेनिफिट्स मिल जाते हैं वो कौन कौन से होते हैं? सुनो बच्चे, अब जो हमारे वन है, डायरेक्ट लाभ क्या मिलता है? देखो क्या डायरेक्ट लाभ मिलता है। अरे चल जा झिमसिम, खुल जाओ सिम सिम, पगलेट चलता ही नहीं है, ये मार खाने वाला काम कर रहा था। ठीक, देखो अभी पहला लाभ क्या है कि ऑक्सीजन की हमको पूर्ति मिलती है, डायरेक्ट ऑक्सीजन ले लेते हो ना। फिर उसके बाद घरेलू उपयोग की वस्तुओं की हमको प्राप्ति हो जाती है, डायरेक्ट मिल जाती है कि नहीं मिल जाती है? हम लोग जाते हैं फटाफट वन काटते हैं, बढ़िया वो गुल्ली डंडा बना लेते हैं, स्टंप स्टंप बना लेते हैं, वन को काट के लाते हैं, छप्पर पर बना लेते हैं। हम तुमसे थोड़ी ना कह रहे हैं कि तुम अपने लिए फर्नीचर बनाओ, वो तुमको मिलेगा ना शादी में, काहे परेशान हो। ठीक है, तो इसके बाद अगला क्या है, उद्योगों हुए तो हमको कच्चा माल भी नहीं से मिलता है, हम इससे कागज बना लेते हैं, रबड़, कत्था, माचिस, खेल उपकरण, तारपीन का तेल, सब इसी से मिल जाता है। ठीक, फिर उसके बाद औषधियों की आपूर्ति भी तो इसी से होती है। अगर हमको आ, कोई औषधि चाहिए तो हम जाते हैं वन से लेके चले आते हैं। बच्चों वन से लेके क्या आते हैं, चले आते हैं, जाते फटाफट, कहते हैं अच्छा आ, हमको औषधि चाहिए, हमको गांजा चाहिए, हमको अफीम चाहिए, डायरेक्ट औषधियाँ तो हैं, ले आते हैं। औषधियाँ ही हैं बच्चे ये सब, लेकिन सही प्रयोग करो तब।
गलत करोगे तो गलत है, ठीक। तो ये हमको सीधे मिल जाते हैं वन से, ये, ये हमको डायरेक्ट मिलते हैं, ये प्रत्यक्ष लाभ है जो डायरेक्ट हमको मिल जाते हैं। कुछ इनडायरेक्ट भी होंगे, स्क्रीनशॉट ले लो, इनडायरेक्ट बताता हूं। इनडायरेक्ट देखो, इनडायरेक्ट में आता है कि भैया वर्षा में सहायक है। अब अगर आप किसी ऐसे इंसान को जिसने पढ़ाई लिखाई नहीं करी है उसको समझाओ, यार पेड़ ना काटो भैया, पानी नहीं बरसेगा, सब पेड़ ही पेड़ काट डालोगे तो पानी कैसे बरसेगा? तो कहेगा अब हट बुड़बक, इस सब पानी से का लेना देना है। उसको तो ये मतलब है ना कि इसको काटेंगे तो फर्नीचर बनाएंगे, उसको थोड़ी ना मतलब है कि बारिश नहीं होगी उससे, क्योंकि उसको साइंस पता ही नहीं है। तो वो तो इनडायरेक्ट हुआ ना कि उसको नहीं पता है, उसको डायरेक्ट पता है पेड़ काटेंगे, गुल्ली डंडा बनाएंगे, स्टंप बनाएंगे, खेलेंगे, खे, खेल के उपकरण बनाएंगे, वो डायरेक्ट हो गया। और इनडायरेक्ट मतलब उसको नहीं पता, उससे मत पूछो ना कि उसको ऑक्सीजन की आपूर्ति कैसे होगी। हाँ, और ऑक्सीजन तो डायरेक्ट ले लेता है। वर्षा में कहा ऐसे सहायक है? भूमि कटाव पर रोक, उसको थोड़ी नहीं पता कि इसकी जड़ें मिट्टी को पकड़ के रहती हैं, उसको थोड़ी ना मतलब। तो ये सब क्या है? ये सब इसके इनडायरेक्ट जो बेनिफिट्स हैं कि भैया मिट्टी के कटाव नहीं होता है अगर पेड़ होते हैं। अगला देखो, बाढ़ पे नियंत्रण, उसको नहीं मतलब कि पेड़ अगर नहीं होंगे तो फिर बाढ़ बहुत ज्यादा आ जाएगी, है ना। क्यों? क्योंकि बाढ़ नियंत्रण में सहायक होते हैं। ये बाढ़ के जल की तीव्रता को कम कर देते हैं। पानी खूब तेजी से बहता हुआ जा रहा है, पेड़ खड़ा है, ओए निकल के दिखा, इधर से पीछे से हमको गिरा। बाढ़ की इतनी दम थोड़ी नहीं कि मोटे से मोटू को गिरा के निकल जाए, नहीं गिरा पाएगी। समझ में आ रही मेरी बात? तो ये सब, ये जो इनडायरेक्ट है, यानी कि ये इनडायरेक्ट जो बेनिफिट्स हैं जो हमको पता नहीं चलते पर हमको पेड़ों से मिल जाते हैं। आवाज चेक कर ले क्या? अरे तो रही है मैम, बोलो भाई आवाज आ रही है? अरे भैया आवाज चेक कर ले, आ रही है। चले आगे देखो, अब है कि बहुउद्देशीय। बेटा ये क्वेश्चन अगर मैं यहां लिख दूं 2024 तो ये बात गलत नहीं होगी, और ये 2024 में कल पेपर आएगा, ठीक है। ये 2024 में कल पेपर में क्वेश्चन आएगा, नोट करके ध्यान से सुन लो। बहुउद्देशीय नदी नदी घाटी परियोजना, बेटा पहले इसके शब्द को समझो, क्या कह रहा है? बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। अगर मैं आपसे कहूं कि बहुउद्देशीय शिवम सर की क्लास, तो बताओ उद्देश्य क्या है? पढ़ाई सीखने को मिलती है, थोड़ा बहुत संस्कार मिलते हैं, फनी फनी चीजें मिलती हैं, मोटिवेशन भी बीच बीच में मिलता रहता है, गुरुजी हमको बोर नहीं होने देते हैं, हंसाते खिलाते रहते हैं, उलरा करते एकदम बिल्कुल इधर उधर उछला करते हैं। अरे कोई बात नहीं, देहाती भाषा का भी प्रयोग कर लेते कभी कभी हंसाने के लिए, खेत में मेड़ वेड़ सब बता देते हैं। तो ये क्या हुआ, एक क्लास के बहुत सारे उद्देश्य हैं।
ऐसे ही नदी घाटी परियोजना यानी ऐसी परियोजना, ऐसा सिस्टम जिससे बहुत सारे उद्देश्यों की पूर्ति हो जाए। अरे बिजली भी बना लो, जीवों का पालन भी कर लो, खेतों की सिंचाई भी कर लो। क्वेश्चन का पकड़ रहे हो, क्वेश्चन पकड़ रहे हो ना मुन्ना? क्वेश्चन पकड़ में आ रहा कि नहीं? बना के लिख सकते हो। अरे अभी तो अपन बताएगा, टेंशन मत लो। बहुउद्देशीय नदी घाटी मतलब जिसके बहुत सारे उद्देश्य हो, है ना। खेतों में पानी भी लगा लो, बिजली भी बना लो, मछलियां भी पाल लो, तालाबों में भर लो, है? तो ये सब क्या है? ये सब भैया हमारे क्या हैं? बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के अंग हैं। तो चलिए देखो जरा ध्यान से, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का मतलब क्या होता है कि जिस नदी घाटी परियोजना के द्वारा एक साथ अनेक उद्देश्यों की क्या हो जाए, पूर्ति हो जाए, उसे कहते हैं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। यानी कि अनेक उद्देश्यों की पूर्ति जिससे हो रही हो उसे कहते हैं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि बांध ही हमारे मंदिर हैं, है ना। उन्होंने इसे आधुनिक भारत के मंदिर की संज्ञा दी थी। ये क्वेश्चन बेटा 2023 में आया है मेरे मुन्ना, ठीक है, क्योंकि इसके द्वारा देश के सर्वांगीण विकास की रूपरेखा तैयार की जा सकती है। क्योंकि अगर नदियां नहीं होंगी तो कच्छू नहीं होगा, ठीक है। फिर सुनो आगे, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद खेत में खाद्यान्न उत्पादन, ठीक है, एक मिनट, खदान उत्पादन, औद्योगिक विकास, भूमि संरक्षण में क्रांतिकारी परिवर्तन लाने के लिए इन परियोजनाओं को प्रारंभ किया गया था। यानी कि जब भारत देश में स्वतंत्रता की, भाई फटाफट से सारे बच्चे इस वीडियो को शेयर कर दो उन छोटे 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 नन्हे मुन्ने नन्हे मुन्ने बच्चों के साथ जिसको इसकी जरूरत है। अपने दोस्तों को बता दो कि यार अगले गुरु जी की एक क्लास से पूरा पेपर आने वाला है। कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात देश में खदान उत्पादन, औद्योगिक विकास, भूमि संरक्षण में क्रांतिकारी परिवर्तन लाने के लिए इन परियोजनाओं को प्रारंभ किया गया था। ठीक, अब सुनो, बहुउद्देशीय परियोजना का महत्व और लाभ क्या है। देश के बहुयाम, बहुआयामी विकास को गति प्रदान करने के लिए देश की अनेक नदियों पर बहुउद्देशीय परियोजनाओं की स्थापना की गई। यार ये सब बना बना के लिख रहे हैं। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना जिससे बहुत सारे उद्देश्यों के पूर्ण हो, ये शब्द ही काफी थे बस। ठीक, फिर क्या है, इसके अंतर्गत नदियों के जल का उपयोग करके एक से अधिक उद्देश्यों की पूर्ति की जाती है। इसके उद्देश्य निम्नलिखित है। पूरी लाइन में केवल एक चीज बताई गई है, इसमें एक चीज बताई गई है कि नदियां ही सब कुछ हैं और नदी से अगर बहुत सारे उद्देश्यों की पूर्ति हो जाए तो उसे कहते हैं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना।
बोलो क्लियर है? और इसके क्या लाभ होते हैं? जवाहरलाल नेहरू जी ने स्वतंत्रता के बाद कहा आधुनिक भारत का जो मंदिर है वो नदियां ही हैं, सॉरी बांध ही हैं, है ना। तो इन्होंने आधुनिक भारत के मंदिर की इन्होंने संज्ञा दी थी। फिर आगे देखो क्या हुआ। सबसे पहला काम कि हम इससे सिंचाई कर लेते हैं। मैं अभी थोड़ा फास्ट चलता हूं कि पहला उद्देश्य पूर्ण होता है कि हम इससे सिंचाई करते हैं, सिंचाई करते हैं, खेतों को हरा भरा बनाते हैं। इंदिरा गांधी नहर इसका प्रमुख उदाहरण है। इंदिरा गांधी नहर, जो बच्चे मोहनलालगंज से हैं, जो बच्चे गोसाईगंज से हैं, जो बच्चे कुढ़ा से हैं, इनको सबको पता है कि थोड़ा और पीछे बढ़ेंगे उधर इंदिरा गांधी है ना, इंदिरा नहर है ना, देखा है आप लोगों ने, लखनऊ वाले भी देखे होंगे। तो इंदिरा गांधी नदी जो नहर है हमारी, ये इसका प्रमुख उदाहरण है, जिसने राजस्थान के शुष्क क्षेत्रों को काफी हद तक हरा भरा बनाने की प्रमुख जो है भूमिका निभाई थी। सिंचाई भी हो गई। दूसरी देखो, जल विद्युत उत्पादन, यानी इससे बिजली भी बनाई गई, बांध बनाए गए, टरबाइन का उपयोग किया गया। शब्दों को सुनो, शब्दों को पकड़ो कि जल विद्युत उत्पादन, बिजली बनाने का काम हुआ। पानी को पहले स्टोर किया, एक बड़े से डैम यानी बांध को बना के पानी खूब सारा इकट्ठा किया, फिर ऊंचाई से बांध को नीचे से पानी छोड़ा, नीचे से एक बिजली घुमाने बनाने वाली मशीन टरबाइन को लटकाया, वो घूमेगी, पानी से बिजली बनाएगी। क्लियर है मैम? ये जो बाहर आवाज चल रही थोड़ा स्लो कर दो। कि वर्तमान में क्या हुआ, इससे बिजली भी बनती है। बस इतना मैं समझा दूं आपको। अगला पॉइंट कि बाढ़ नियंत्रण, यानी कि बाढ़ को नियंत्रित भी किया जाता है। बाढ़ को कैसे नियंत्रित किया जाता है? बड़े बड़े बांध बनाए जा रहे हैं। विनाशकारी बाढ़ों पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना की का उल्लेख किया जाता है। जब चाहेंगे तब पानी छोड़ेंगे। दामोदर नदी घाटी परियोजना इसका उल्लेखनीय उदाहरण है। ये सबसे बड़ी घाटी परियोजना के नाम से जानी जाती है, दामोदर नदी घाटी परियोजना, दामोदर नाथ मोदी, याद रहेगा। तो नरेंद्र दामोदर दास मोदी, तो उससे याद रहेगा, वो हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री और यह है हमारी सबसे बड़ी परियोजना। पूर्व में दामोदर नदी की विनाशक बाढ़ों के कारण इसे बंगाल का शोक कहा जाता है। पूर्व में दामोदर जो नदी है कि विनाशक बाढ़ों के कारण इसे बंगाल का शोक कहा जाता है, किंतु अब स्थिति जो है बदल चुकी है। जो दामोदर नदी थी वो पूर्व में क्या है, विनाश लेके आती थी, बाढ़ लेके आती थी, लेकिन अब बाढ़ पे नियंत्रण हो गया। क्यों? क्योंकि बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का इस्तेमाल हो रहा है। अगला है कि मत, मछली भी पाल लेते हैं इसमें।
बहुत बड़े बड़े जलाशय बनाते हैं, मछली भी पाल लेते हैं। क्लियर हो रहा है? ये क्वेश्चन आएंगे कल। इसके बाद है कि उद्योग धंधों का विकास। क्या उद्योग धंधों का विकास? उद्योग धंधे मतलब कि पानी भर लिया, उससे उद्योग चला रहे हैं कोई, है ना। जैसे देखो ऊर्जा उद्योग की अनिवार्य ऊर्जा जो है ना, ऊर्जा बना रहे हैं, एनर्जी बना रहे हैं, बिजली बना रहे हैं, है ना। फिर उसके बाद जल विद्युत द्वारा उद्योगों को प्रचुर मात्रा में क्या सस्ती विद्युत उपलब्ध कराई जा सकती है। अगर सोचो बिजली बनाना है, पानी अगर नहीं हो, बिजली कैसे बनती है पता है? जब कोई चीज घूमती है बहुत तेज से तब बिजली बनती है। इसका उदाहरण आपको पता होगा, नहीं पता तो मैं बताता हूं। जैसे शादी बारात में आपने जनरेटर देखा होगा, घूमता है ना, तभी तो बिजली बनती है। तो बिल्कुल वैसे ही बिजली बनानी है तो हम लोगों को क्या करना है, पानी भरना है, उसको ऊपर से नीचे गिराना है, नीचे टरबाइन घूमेगी। अब ये क्वेश्चन पेपर में नहीं आएगा ना कि बिजली कैसे बनती है, इसलिए हमें मतलब नहीं है। हमें तो इससे मतलब है कि भाई कैसे बन रही है, बस इतना समझ लेना है। फिर देखो पर्यटन का विकास। अच्छा गुरुजी पर्यटन का विकास कैसे होता है? अरे सुंदर सुंदर नदियां होंगी, अगल बगल बढ़िया पार्क बनाएंगे, उसके किनारे लोग घूमने आएंगे, अपना वेकेशन सेलिब्रेट करने आएंगे भैया, मतलब मनाने आएंगे, ऐसे समझ लो कि छुट्टी के दिनों में नदी के किनारे आराम से लेटे होंगे, इसे मजा धूप ले रहे होंगे। तो ये सब क्या है, पर्यटन का विकास होगा। लोग दूर दूर से आएंगे, कहेंगे अरे यार बड़ी जनेश्वर मिश्रा पार्क देखो, बढ़िया पानी बह रहा है, नदी नहीं है उसके अंदर, लेकिन एक एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं। या कोई एक बड़ी सी नदी जा रही है, उसके आसपास लोग घूम रहे हैं, है ना, तो पर्यटन का विकास होगा। खेलकूद की प्रतियोगिताएं होंगी, ये पर्यटन का विकास होगा। अब आता है हमारे पास अगला क्वेश्चन, इसका स्क्रीनशॉट ले लो मुन्ना जल्दी से, मैं पूरा आपको स्क्रीनशॉट लेने का मौका दे रहा हूं। ये देखो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अगला देखो, इसके बाद अगला क्वेश्चन, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया। इसके बाद इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब आता है कि टिहरी बांध परियोजना स्थित एवं महत्व पर प्रकाश डालिए। कल मैंने आपको बताया भी था, भाखड़ा नांगल बांध सतलुज नदी पर पंजाब और हिमाचल प्रदेश दोनों को मिलाकर बनता है हमारा भाखड़ा नांगल बांध। पंजाब मतलब भांगड़ा भाखड़ा बताया था मैंने आपको। तो वो कल वाली क्लास भी इंपॉर्टेंट थी, मॉडल पेपर वाली, बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। अब आता है हमारे पास टिहरी बांध परियोजना। अब यहां से क्वेश्चन कैसे आएगा? टिहरी बांध परियोजना भारत की एक जल विद्युत परियोजना है, यानी यहां पर बिजली बहुत ज्यादा बनती है। इसकी स्थिति व महत्व इस प्रकार से है। देखो टिहरी बांध परियोजना की स्थिति, टिहरी बांध परियोजना यहां पर यह है हेडिंग।
टिहरी बांध परियोजना उत्तराखंड के टिहरी जिले में हिमालय से निकलने वाली दो नदियां कौन सी हैं? भागीरथी और भिलंगना। ये दो नदियों के नाम याद रखोगे, इन्हीं के संगम पर बनता है। तो भैया यहां से क्वेश्चन बनेगा, टिहरी बांध कौन सी नदी पर बना बांध है? तो टिहरी मतलब भिलंगना और उसके बाद भागीरथी, इनके संगम, संगम मतलब दो नदियों का मिलना, ठीक है। तो ये इनके संगम पर बना है और ये कहाँ है? उत्तराखंड के टिहरी जिले में। अब मैं यहां पक्का घूमने जाऊंगा। यहां पे उत्तराखंड के टिहरी जिले में हिमालय से निकलने वाली दो नदियों पर बना हुआ क्या है? एक बांध है। क्या यहां तक समझ में आ गई मेरी बात सारे बच्चों को? अच्छा क्लियर है यहां तक? आगे चलें, जल्दी से बता दो, आगे चलें। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। देखो बच्चों, इससे ज्यादा स्पीड में चलेंगे तो चीजें कवर नहीं हो पाएंगी, ये बात ध्यान से सुन लो, है ना। अगला है हमारे पास कि यह बांध इतने मीटर ऊंचा है, इतने मीटर लंबा है, विश्व का पांचवा और भारत का सबसे ऊंचा बांध है। विश्व का पांचवा है और भारत का सबसे ऊंचा। ध्यान रखिएगा, लंबा और ऊंचा में फर्क होता है। यह सबसे ऊंचा बांध है। इस बांध का निर्माण उन्नीस सौ चौरानवे में प्रारंभ किया गया था, जो वर्ष दो हज़ार छह में इसको स्टार्ट कर दिया गया। इस बांध को मतलब काम चलने लगा, बिजली बनने लगी। इस बांध परियोजना के अंतर्गत तीन जल विद्युत संयंत्र आते हैं। अब सुनो, यहां से बेटा क्वेश्चन बनना तय है कि टिहरी बांध उत्तराखंड, उत्तराखंड, ठीक, जल विद्युत संयंत्र उत्तराखंड, कोटेश्वर जल विद्युत संयंत्र, मैप वाला क्वेश्चन, कोटेश्वर कहां? टिहरी बांध, टिहरी पंप स्टोरेज संयंत्र। ये जो कोटेश्वर वाला है ना, ये क्वेश्चन बनता ही बनता है पेपर में बेटा, ये क्वेश्चन बनता ही बनता है। कोटेश्वर स्वर जल विद्युत संयंत्र उत्तराखंड, नाम याद रहेगा, भूलोगे तो नहीं ना, उत्तराखंड, ठीक है। चले आगे, आगे देखो, धान की खेती के लिए उपयुक्त तापमान। अब देखो, एक क्वेश्चन अगर कृषि से बनेगा आपके चैप्टर में तो बेटा ऐसे बनेगा, देखो ध्यान से सुनना, एक बनेगा गेहूं से, एक बनेगा धान से, और धान मतलब चावल, एक बनेगा चावल या धान से, और एक बनेगा आपका गन्ना से। इनसे क्वेश्चन एक बनना तय है, या तो गेहूं, या तो धान, या तो गन्ना। बोलो समझ में आ रही बात? इनसे क्वेश्चन बनना तय है। चलिए आगे चलते हैं, बस मात्र एक सेकंड रुककर।
मात्र एक सेकंड रुक कर चलते हैं। वेरी गुड, चलो देखो, धान की खेती के लिए उपयुक्त तापमान, तापमान, वर्षा और मिट्टी का उल्लेख कीजिए। 2014 में आया है, यानी कि क्वेश्चन बनेगा तो आपसे ऐसे पूछेगा, तापमान का क्या रोल होता है धान की खेती के लिए, वर्षा का क्या रोल होता है, मिट्टी कैसी होनी चाहिए, या फिर पूछेगा तीन भौगोलिक दशाओं का वर्णन करो, कौन कौन सी भौगोलिक दशाएं होनी चाहिए। तो देखो भैया, अब आपको पता है कि जो धान की खेती होती है, धान क्या कौन सी फसल है, धान कौन सी फसल है? अरे भैया धान हमारा खरीफ की फसल है। यह जून जुलाई में बारिश के समय पे इसकी बुआई होती है, अर्थात रोपण होता है इसमें। रोपण का मतलब पहले धान की बुआई होती है, फिर धान इतने इतने तैयार हो जाते हैं, फिर उसको का, काटना नहीं, मतलब उसको जड़ से निकाल के फिर रोपण होता है उसका। तो इसको टेम्परेचर कैसा चाहिए? अगर बात करें कि जून जुलाई में हो रहा है तो कैसा टेम्परेचर चाहिए? पहली चीज तो इसको बारिश बहुत ज्यादा चाहिए, यानी कि सबसे पहले तापमान की अगर मैं बात करूं तो चावल की कृषि के लिए तापमान जो है वो बहुत ज्यादा चाहिए, और इसीलिए तो गेहूं की कृषि के लिए तापमान, देखो गेहूं मैं इसी में समाप्त कर दूंगा, फिर मैं आपको स्क्रीनशॉट लेने का मौका दूंगा। दो क्वेश्चन एक साथ समाप्त करो, ध्यान से सुनो। गेहूं धान साथ में लेकर चल रहा हूं, गन्ना अलग समझाऊंगा। बेटा गेहूं के लिए तापमान कम चाहिए, इसलिए तो गेहूं जाड़े के दिनों में होता है, और चावल यानी कि धान गर्मी के दिनों में होता है, अर्थात जून जुलाई में बुआई होती है, फिर अगस्त सितंबर कितना गर्मी होती है उधर, है ना। तो ये उच्च तापमान की आवश्यकता होती है। इसकी उपज के लिए 45 डिग्री से ज्यादा टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। इसमें प्रकाश की मात्रा ज्यादा की जरूरत होती है, गेहूं में कम प्रकाश चाहिए होता है। कहते कोहरा नहीं पड़ेगा गेहूं नहीं पैदा होगा। बादलों वाले मौसम होने चाहिए, तेज हवाएं चलनी चाहिए, अगर ऐसा होगा तो ये इसके लिए हानिकारक होगा। अर्थात बादलों वाले मौसम और तेज हवाएं अगर होंगी तो इसके लिए हानिकारक होगी। किसके लिए? धान की खेती के लिए। तेज हवाएं चलेंगी धान सूख जाएगा, बहुत तेज हवाएं नहीं चलनी चाहिए। वर्षा, चावल के लिए 100 से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा की आवश्यकता होती है। गुरुजी ये बात मैं समझ नहीं पाता हूं कि 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा क्या होती है। एक बार गुरुजी समझा दो, एक मिनट लगेगा, मैं समझा देता हूं। सुनो, मैं आपको एक बर्तन देता हूं, उस बर्तन का चौड़ाई, लंबाई और ऊंचाई सब एक एक सेंटीमीटर है। इसका क्या मतलब होता? इसका मतलब मैं उसको रख दूंगा, बारिश हो रही है, वो बर्तन भर जाएगा, तो बोलेंगे एक सेंटीमीटर वर्षा हुई है, यानी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब मिला के एक सेंटीमीटर, तो एक सेंटीमीटर। ऐसे ही अगर मैं सौ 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 सेंटीमीटर वाला रख दूं, सौ सेंटीमीटर लंबा चौड़ा सब, और पूरा भर जाए, इतनी बारिश की जरूरत होती है। समझ गए कि 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। चावल को अधिक नमी की आवश्यकता होती है, पानी ज्यादा चाहिए। पौधों को जल से भरे खेतों में लगाया जाता है, ये बात तो सबको पता है ना मुन्ना, खेतों में लगाया जाता है, जल से भरे होते हैं। कम वर्षा वाले क्षेत्रों द्वारा वर्षा की कमी पूरी की जा सकती है।
है ना। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में सिंचाई के द्वारा, सिंचाई करके वर्षा की कमी पूरी हो जाती है। मिट्टी कैसी होनी चाहिए चावल के लिए? चावल की कृषि के लिए चिकनी मिट्टी चाहिए, जलोढ़ मिट्टी चाहिए, दोमट मिट्टी चाहिए, इसकी आवश्यकता होती है। क्यों? क्योंकि इन मिट्टी में नमी धारण करने की क्षमता ज्यादा होती है और भ-, इसको नमी चाहिए ही चाहिए। नदियों के डेल्टा, बा-, बाढ़ के मैदान, सागर तटीय क्षेत्रफल चावल की कृषि के लिए सबसे अधिक उपयुक्त होते हैं। स्क्रीनशॉट। अब चावल के बाद यानी धान के बाद आता है हमारे पास गेहूं। इसी का जस्ट अपोजिट कि तापमान इसको क्या चाहिए? तापमान इसको कम चाहिए, यानी 10 से 25 के बीच में चाहिए, और उसको तापमान 25 से ऊपर चाहिए था। इसके लिए स्वच्छ मौसम की आवश्यकता है, इसके लिए पाला चाहिए, कोहरा चाहिए, ओला वृष्टि होनी चाहिए, अति शुष्क पवन हानिकारक है। ठीक बेटा, बहुत ज्यादा कोहरा नहीं होना चाहिए ना, बहुत ज्यादा, हद से ज्यादा नहीं होना चाहिए। होना चाहिए कोहरा, कोहरा नहीं होगा तो गेहूं पैदा नहीं होगा, पर हद से ज्यादा नहीं होना चाहिए। पाला नहीं लगना चाहिए खेतों में, नहीं तो गेहूं की पत्तियां पीली पीली हो जाती हैं। ठीक, इसके बाद शुष्क पवन जो होंगी वो हानिकारक हैं। इसको, इसे 3300 मीटर की ऊंचाई तक उतार जो है उगाया जा सकता है। मतलब अगर, अगर सागर तट से हम 3300 मीटर की ऊंचाई पर भी चले जाएं तो भी हम गेहूं का उगा सकते हैं, तब भी हम गेहूं की पैदावार कर सकते हैं। इसके बाद इसको पानी कितना चाहिए? पानी इसको 50 से 75 चाहिए, यानी कम चाहिए, लेकिन समय समय पर चाहिए। वर्षा धीरे धीरे और नियमित होनी चाहिए, यानी बराबर चाहिए, समय समय पर चाहिए। सबको पता है गेहूं की बुआई होती है, पहला पानी 21 दिन में लगता है, फिर दूसरा पानी एक महीने में लगता है, फिर तीसरा पानी और लगता है एक महीने बाद या 15 से 20 दिनों के बाद, क्योंकि तब हवाएं ज्यादा चलने लगती हैं। फिर उसके बाद मिट्टी कैसी चाहिए? बिल्कुल धान जैसी चाहिए, दोमट चाहिए, बलुई मिट्टी चाहिए, अधिक मानी जाती है अच्छी, पर जलोढ़ मिट्टी में भी गेहूं की खेती की जा सकती है आराम से। इस मिट्टी में चूने और नाइट्रोजन के अंश गेहूं की फसल के लिए लाभदायक होते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो, ये पूछा जाएगा। हाँ मैम पानी दे दीजिएगा थोड़ा। बोलिए, क्या इतनी बात सभी को समझ में आ गई? फटाफट से जल्दी से बता दो, क्लियर? चलो अभी गेहूं की खेती के बाद आता है गन्ने के उत्पादन के लिए अनुकूल भौगोलिक स्थितियां। गन्ने के उत्पादन के लिए सुनो बच्चों ध्यान से। अब इसके बाद ये जब कृषि वाले क्वेश्चन हो जाएंगे समाप्त, फिर हम जाएंगे हिस्ट्री के एमसीक्यूज करने के लिए, मजा तभी आएगा, है ना। तो बच्चों देखो, गन्ने के उत्पादन के लिए अनुकूल भौगोलिक दशाएं बता दो, जैसे कि टेम्परेचर, कैसे टेम्परेचर चाहिए? उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में गन्ने की कृषि के लिए अंकुरण के समय उच्च तापमान चाहिए। अब गन्ना कौन सी फसल है बताओ, खरीफ की है या रबी की है? कमेंट करके बताओ, गन्ना कौन सी है, खरीफ की फसल है या रबी की फसल है? कमेंट करके जल्दी जल्दी से बताओ, खरीफ या रबी, रबी या खरीफ, खरीफ या रबी, ठीक।
वर्षा, इसको वर्षा जो है ना बहुत, इसको गन्ने को पकने के लिए, देखो गन्ना क्या होता है, पहले गन्ने को बीच बीच से काटा जाता है, डंठल डंठल होते हैं जैसे, ऐसे मान लो गन्ना है ऐसे, ठीक, गन्ने को यहां से काटते हैं ऐसे, यहां से काट, गन्ने को यहां से काटेंगे, जब गन्ने को यहां से काटेंगे तो यहां का जो ये वाला हिस्सा होता है ऐसे ऐसे, तो ये जो हिस्सा होता है गन्ने का, बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो गन्ना सिटी से होंगे, नहीं पता होगा बहुत ज्यादा। तो मान लीजिए कि यहाँ गन्न, यहाँ से गन्ना काटा तो यहाँ इसको उठा के अलग से रोपण कर देते हैं, इसको उठा के अलग से रोपित कर देते हैं, इसको उठा के कर देते हैं, तो यहाँ पे छोटी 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 जड़ें निकल आती हैं ऐसे ऐसे, और ये जो जड़ें निकल आती हैं इससे जो गन्ना होता है वो और बहुत ज्यादा तैयार हो जाता है। रबी है या खरीफ है? खरीफ है ना बेटा। गन्ने कब तैयार होते हैं, कौन से मौसम में तैयार होते हैं? इस समय गन्ने की, गन्ने की बुआई हो रही है क्या? नहीं हो रही ना, बताओ जल्दी से। गन्ना रबी है या खरीफ है? रोपण है, रोपण की फसल है, बहुत बढ़िया। अभी मैं पूरा आपको डीप में समझा दूंगा पूरा रबी की फसल, खरीफ की फसल, बस एक सेकंड इंतजार करो, इस क्वेश्चन को कर लेने दो पहले, ठीक। गन्ने की फसल के लिए अत्यधिक नमी की आवश्यकता है, बहुत ज्यादा पानी लगता है सर, धान के बराबर लगता है। इसको 100 से 75 से 100 सेंटीमीटर तक वर्षा वाला चाहिए, यानी कि गेहूं में और कम, फिर गन्ना, फिर धान, ठीक। क्षेत्रों में उगाया जाता है। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में सिंचाई के द्वारा इसकी कृषि की जा सकती है। इसके बाद है कि मिट्टी इसको कैसी चाहिए, इसको मिट्टी चाहिए दोमट, नमी युक्त चाहिए, चिकनी मिट्टी चाहिए। दक्षिण के पठारी भागों में लावा निर्मित काली मिट्टी में भी गन्ने की पैदावार बहुत ज्यादा होती है। चूना और फास्फोरस, फास्फोरस युक्त जो मिट्टी होती है वो गन्ने की कृषि के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी होती है। इसकी कृषि में रासायनिक उर्वरकों की भी जरूरत होती है, यानी इसमें रासायनिक उर्वरक भी चाहिए, ठीक है, बिना रासायनिक उर्वरक के नहीं हो पाएगा, ठीक। इसके बाद एक और है कि मानवीय श्रम, गन्ने की खेती में मानवीय श्रम की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, इसमें बहुत ज्यादा आदमी लगते हैं, बहुत ज्यादा व्यक्ति लगते हैं। ये पॉइंट आपके इसमें आ जाएंगे। भौगोलिक दशाएं गन्ने के लिए 4 हैं, बाकी सबके लिए 3 हैं। आपसे भौगोलिक दशाएं पूछा जाएगा तो अगर आपने सिर्फ हेडिंग डाल दिया वर्षा, मिट्टी और ये तापमान, समझ लो बेटा नंबर पक्का है। फिर तो बना के लिख के आओगे, एग्जामिनर को पता रहेगा बच्चे ने पढ़ा है। कल पेपर यही आएगा, लिख के रख लो। अगला क्वेश्चन आपकी नजरों के सामने। और मैम भोजन वोजन हो गया आपका? पोल वोल कर देना आके, अभी बच्चों को थोड़ा सा एमसीक्यूज करा दें हिस्ट्री के, है ना। तो 30 क्वेश्चन के बाद करा दें मैम, 30 क्वेश्चन के बाद मैम भी कह रही हैं। तो देखो रबी और खरीफ, ये बोला गया कि भैया इनकी फसलों के में अंतर स्पष्ट करो। देखो अभी देखो जरा ध्यान से, जो रबी की फसलें होती हैं बच्चों, जो रबी की फसलें होती हैं और जो खरीफ की फसलें होती हैं, इनमें क्या अंतर होता है कि रबी की फसलें जो होती हैं वो अक्टूबर नवंबर या अक्टूबर से दिसंबर, क्योंकि हम बड़े हो चुके हैं आलसी, हम तो बोल जनवरी में भी साठा गेहूं बो देते हैं, तो अगर अक्टूबर नवंबर भी लिखोगे तब वो सही, अक्टूबर दिसंबर होगा तब भी सही, ठीक है, याद रहेगा। इनकी बुआई कब होती है? जून से जुलाई में होती है, ठीक है। ये फसलें अप्रैल से मई के बीच में काट ली जाती हैं, है ना, अप्रैल से मई के बीच में काट ली जाती हैं। ये अक्टूबर से नवंबर में काट ली जाती हैं, है ना, अक्टूबर नवंबर में काट के फिर गेहूं की बुआई हो जाती है। ये फसलें मृदा की नमी पर निर्भर करती हैं, यानी रबा रबी की जो फसलें होती हैं ये मृदा की नमी पर निर्भर करेंगी। और ये फसलें मानसून पर निर्भर करती हैं, यानी कि अगर मानसून नहीं होगा अर्थात बारिश नहीं होगी तो खरीफ की फसलें नहीं हो पाएंगी, बहुत ज्यादा इसमें पानी की जरूरत होती है। अच्छा, गेहूं, चना, तिलहन, ये जो आप यहां देख रहे हो ये हमारी कौन सी हैं? सरसों, ये हमारी इसकी फसलें हैं। और चावल, मूंगफली, कपास, ये सब खरीफ की फसलें हैं। बोलो बच्चे यहां तक समझ में आ गया कि नहीं? एक बार जल्दी से बता दो आप लोग, जल्दी से। ठीक, बहुत बढ़िया। अच्छा, अब बच्चे जो हमारे आंसर कर रहे थे कि गुरुजी खरीफ होगा कि रबी होगा, मैं बता देता हूं, गन्ना जिसको अंग्रेजी में शुगर केन कहते हैं, और ये हमारी एक खरीफ की फसल है, तो ये भी आप डाल के आ सकते हो। जैसे आपसे पूछा जाए धान या गेहूं, तो आप ये भी लाइन डालोगे तो उसको हाईलाइट कर दोगे तो नंबर मिलेगा। यानी गन्ना अगर आपसे पूछा जाए अर्थात शुगर केन पूछा जाए तो बच्चे हमारा क्या हो जाएगा, खरीफ की फसल हो जाएगी। ठीक है, चलें अगले क्वेश्चन पर। अगला है कि झूम खेती की क्या विशेषता है। झूम खेती अर्थात जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी, वो वाला सिस्टम है, वो वाली कृषि है। आए गुरुजी, ये क्या होता है? सुनो, जैसे मान लो एक खेत है, ठीक, इस खेत में फसल उगाई गई, इस खेत में फसल उगाई गई, फसल को ऊपर से काट लिया गया, ठीक है, इस फसल को ऊपर से काट लिया गया, और फसल को ऊपर से काटने के बाद फिर क्या किया गया, फसल को ऊपर से काटा गया, काटने के बाद जो इसमें खरपतवार था उसमें आग लगा दी गई, और फिर कहा गया जा सिमरन दो तीन साल तक जी ले अपनी जिंदगी में, फिर वापस आऊंगा, फिर से इसके ऊपर बुआई करूंगा। तो इसमें क्या हुआ कि झूम खेती में किसान दो या तीन मौसमों के लिए अस्थायी रूप से जमीन पर खेती करते हैं, इसके पश्चात वे जमीन को छोड़ देते हैं और दूसरी जगह चले जाते हैं।
ठीक, भारत में अभी भी झूम खेती का प्रयोग उत्तरी पूर्वी क्षेत्रों के पहाड़ी क्षेत्र जैसे कि आंध्र प्रदेश, सिक्किम, बिहार, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल आदि में किया जाता है। लेकिन झूम खेती सबसे ज्यादा जहां पाई जाती है वो है भैया मिजोरम। क्या है भैया? मिजोरम में झूम खेती सबसे ज्यादा पाई जा रही है, हाँ, होती है बच्चे। अच्छा, इस खेती में पेड़ को काटकर जलाकर भूमि के टुकड़े को साफ कर दिया जाता है। मेरी बात नहीं समझे? मैं बताऊं क्या, फिर से बताऊं। खेत में फसल को काटा, फसल को काटने के बाद जो खरपतवार था उसको जला दिया, और जलाने के बाद उसको साफ सफाई कर दी, और फिर बोला जा सिमरन जा, जी ले जिंदगी, अर्थात उसको 2-3 साल के लिए छोड़ दिया। ठीक, फिर उसके बाद फिर क्या हुआ, फिर दूसरा पॉइंट देखो, यह कृषि प्रायः मानसून, मृदा की प्राकृतिक उर्वरता और अन्य पर्यावरणीय परिस्थितियों की उपयुक्तता पर निर्भर करती है। यानी कि कैसी मिट्टी है, मानसून कैसा है, पर्यावरण का वहां इकोसिस्टम जो है वो कैसा है, ठीक है, फिर इस पर निर्भर करेगी। 2 या 3 वर्षों के बाद जो उसको छोड़ के चले गए थे, जैसा मैंने कहा किसी से जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी, 2 साल में मैं कह रहा हूं ए सिमरन तू क्यों अपनी जिंदगी जी रही है, तुम मेरे पास आ जा। बस वही वाला खेल इधर चलता है झूम खेती में कि जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी, 2 से 3 साल तक छोड़ा, फिर उसके बाद वापस से फिर ले लिया, है ना, छोड़ दिया था। 2 से 3 वर्षों बाद भूमि को उस टुकड़ों को छोड़ दिया जाता है, क्योंकि मृदा अपरदन और मृदा की उर्वरता कम होने से उत्पादन भी कम हो जाता है, है ना, कि भैया मृदा अपरदन और मृदा की उर्वरता कम हो जाती है और उत्पादन क्या हो जाता है, कम हो जाता है। वापस से 2-3 साल बाद फिर से सिमरन आ जाती है, काम स्टार्ट हो गया। क्लियर हो गया? आगे मेरी बात समझे। गुरुजी लॉन्ग क्वेश्चन को कितने शब्दों में लिखें, शॉर्ट क्वेश्चन को कितने शब्दों में लिखें? कल आपको मॉर्निंग में एक वीडियो मिलेगा जिसमें आपको सब बता दिया जाएगा, लॉन्ग कैसे लिखो, शॉर्ट कैसे लिखो, निश्चिंत रहो। अब है कि निम्नलिखित में, निम्नलिखित में अंतर 30 शब्दों से अधिक ना दें, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। और क्वेश्चन है कि लौह और अलौह अयस्क है, खनिज है सॉरी, और परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन। मेरी बात गौर से सुनना मेरे मुन्ना, ठीक। सबसे पहले आया हमारे पास लौह, ठीक है, सबसे पहले कौन आया? सबसे पहले आया लौह खनिज, ठीक। अब लौह खनिज क्या होते हैं ध्यान से समझना, ठीक। देखो लौह खनिज वह खनिज जिसमें लोहे का अंश हो उसे लौह खनिज कहेंगे। भाई जिसमें लोहा हो लौह खनिज कहलाएगा। जैसे मैंने कहा लौह पुरुष, यानी कि लोहे जैसा जिसमें बल हो उसे कहते हैं लौह पुरुष।
हैं? बोलो, क्लियर है? इसके बाद फिर क्या हुआ, अलौह वह खनिज जिसमें लोहे का अभाव हो, इस श्रेणी में आता हो, उसे बोलेंगे अलौह खनिज, यानी कि जिसमें लोहा ना हो, जैसे जैसे तांबा, सीसा, जस्ता, बॉक्साइड। बॉक्साइड मतलब एल्यूमिनियम का अयस्क, इनमें लोहा नहीं पाया जाता। जैसे लोहे के अयस्क मैग्नीज, निकल, कोबाल्ट, है ना, लोहे के जितने अयस्क हैं, फिर मैग्नीज है, निकल है, कोबाल्ट है, इनको लौह खनिज कहते हैं। समझ गए? इनको क्या बोलते हैं? लौह खनिज बोलते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो मुन्ना जल्दी से, ठीक। अब दूसरा क्वेश्चन है कि ऊर्जा के परंपरागत और गैर परंपरागत स्रोत। पहले मेरी बात ध्यान से सुनो। परंपरागत मतलब अनवीकरणीय स्रोत और गैर परंपरागत मतलब नवीकरणीय स्रोत। क्या है क्वेश्चन, ध्यान से सुनो। परंपरागत ऊर्जा के संसाधन जैसे कि लकड़ी, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, इसमें यह आता है, है ना, जो कि जिनकी भरमार है, इतनी जल्दी समाप्त नहीं होगा। और गैर परंपरागत एक बार इस्तेमाल कर लिया समाप्त हो सकते हैं, राइट। तो सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, बायोगैस। तो इतनी बात समझ में आ रही है। तो ये परंपरागत है, गैर परंपरागत जिसको हम लोग बोलेंगे नवीकरणीय। अब बेटा सुनो, आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि सूर्य की ऊर्जा अर्थात सौर ऊर्जा, यह है नवीकरणीय स्रोत। समझ गए, यह है नवीकरणीय स्रोत। तो मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं, हो सकता है मेरे मुंह से उल्टा निकल गया हो, मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं, ध्यान से सुनना। नवीकरणीय स्रोत यानी इतनी जल्दी समाप्त नहीं होगा। सौर ऊर्जा समाप्त हो सकती है, ज्वारीय ऊर्जा समाप्त हो सकती है, नहीं हो सकती ना। बट आप एक बार पेट्रोल को इस्तेमाल कर लिए, कोयला को एक बार इस्तेमाल कर लिए, दोबारा उसका यूज हो सकता है? नहीं, नहीं हो सकता। ठीक, आपने एक बार लकड़ी को जला डाला, इस्तेमाल कर डाला, प्राकृतिक गैस का एक बार आपने इस्तेमाल कर डाला, विद्युत को एक बार आपने इस्तेमाल कर डाला, दोबारा आएगा नहीं। तो ये क्या है? अनवीकरणीय। आप लोग कंफ्यूज ना हो जाओ, इसलिए इसको ध्यान से नोट कर लो। परंपरागत अनवीकरणीय, गैर परंपरागत नवीकरणीय, अन्यथा कंफ्यूजन में हो जाओगे। रेडी हो आप? चले आगे। अब आता है तीस नंबर क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट ले लो। मैम अभी हमारे कितने बच्चे हैं इस वीडियो में? ग्यारह हजार प्लस बच्चे इस वीडियो में अभी भी बने हैं, ग्यारह हजार एक सौ सत्रह। बहुत बहुत बधाई। लगभग दो लाख साठ हजार बच्चे इस वीडियो को अभी तक देख चुके हैं। आप सभी को बहुत बहुत बधाई।
अभ्रक की उपयोगिता बताइए। क्वेश्चन है कि अभ्रक की उपयोगिता बताइए। भारत में दो उत्पादक राज्यों के नाम भी लिखिए, और ये 2023, 22 और 17 में पूछा गया है। बच्चे ने सोचा तक नहीं होगा कि ये क्वेश्चन 2024 में आएगा, और कल 2024 के बोर्ड के एग्जाम में ये क्वेश्चन जब सामने रखा होगा, चाहे तो MCQ आए, चाहे तो 4 का आए, चाहे तो 6 का आए, पर आएगा जरूर। ठीक, अभ्रक की उपयोगिता बता दो। तो बच्चों देखो ध्यान से, अभ्रक पहली चीज तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये एक प्रकार का आधातु खनिज है। ध्यान से सुनो, उच्च गलनांक होने के कारण इसका उपयोग बहुत से उद्योगों में किया जाता है। इसका गलनांक बहुत ज्यादा होता है, टंगस्टन से कम है। वर्तमान में इसका उपयोग बिजली के उपकरणों में किया जाता है, क्योंकि यह ताप और विद्युत का कुचालक होता है। कुचालक है अधातु। ठीक, मुख्य रूप से इसका उपयोग छोटे छोटे डायनमो बनाने में किया जाता है। डायनमो जानते हो क्या होता है? डायनमो जानते हो? जनरेटर की बात हो रही है। ठीक, फिर उसके बाद बिजली की मोटर बनाने में होता है, बेतार के तार बनाने में होता है। बात समझ में आ रही है? बेतार के तार बनाने में होता है, नेत्र रक्षक चश्मा बनाने में होता है, मोटर में काम आता है, हवाई जहाज में काम आता है, तार बनाने में काम आता है, टेलीफोन बनाने में काम आता है, रेडियो, स्टोव, साज श्रृंगार की सामग्री बनाने में आता है। यानी इससे साज श्रृंगार की सामग्री भी बना देते हैं। अब भैया साज श्रृंगार की सामग्री कैसे बना देते हैं, ये तो हमको ब्यूटी पार्लर वाली आंटी जी से पूछना पड़ेगा। अब इसके लिए तो कल सुबह जाना पड़ेगा, फिर पेपर देने आप लोग चले जाओगे, नहीं तो पक्का मैं एक्सप्लेन कर देता। पर निश्चिंत रहो, 2025 के बच्चे जो भी पेपर देंगे तो साज सामग्री का कैसे इस्तेमाल होता है मैं आंटी जी से पूछ के जरूर आऊंगा मुन्ना, टेंशन मत लो, ठीक है। उसके बाद फिर क्या है अगला क्वेश्चन कि इसके अतिरिक्त कपड़ों, पंखों, खिलौनों, मिट्टी के बर्तनों, इनमें चमक देने के लिए इसका भी उपयोग किया जाता है। भारत में अभ्रक के दो उत्पादक राज्य हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, झारखंड और आंध्र प्रदेश। आज से आंध्र प्रदेश, आज से अभ्रक, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये मैप में क्वेश्चन बन सकता है। बोलिए समझ में आया क्या? डन, ले लो फिर स्क्रीनशॉट। अब हम लोग कितने क्वेश्चन कर चुके? 30 क्वेश्चन कर चुके। अभी हमारे पास 41 क्वेश्चन थे, यानी कि अभी 41 क्वेश्चन है। अब हम आते हैं इतिहास के कुछ क्वेश्चन करते हैं, लगभग 50 करेंगे, फटाफट से करेंगे, तेजी के साथ करेंगे, और फिर जो बचे हुए 11 लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं वो आपको कराएंगे। जाना मत मुन्ना, खाना लेके बैठो, हम तो भूखे प्यासे पढ़ा रहे हैं, तुम आराम से पढ़ाई करो।
मैम बच्चों का MCQ के लिए क्या तैयार हो आप लोग? देख लेते हैं एक बार। और हाँ जी, एक बात सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जल्दी जल्दी से सारे बच्चे जल्दी से फटाफट से लाइक कर दो, ठीक है। फिर मैं आगे बढ़ जाता हूं, बस 10 से 5 सेकंड के अंदर, 10 से 5 सेकंड के अंदर मैं आगे बढ़ जाता हूं, बस एक सेकंड इंतजार। gyanoday ke guru ji, यस, बहुत बहुत बधाई, हम लोग 7.5 लाख होने वाले हैं। चलो रेडी रेडी बच्चों, जल्दी जल्दी से बता दो सर, प्लीज बता दो कितने क्वेश्चन और हैं। बेटा अभी 11 सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं और ऑब्जेक्टिव हैं बहुत सारे, निश्चिंत रहो, पढ़ा के तब जाएंगे चाहे जितना बच जाए। चलो पहला क्वेश्चन, फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा कब हुई थी? फटाफट से करेंगे तेजी के साथ, मैम बच्चों को पोल देते रहना, नंबर 1 2 3 डाल के। फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा कब हुई थी? फटाफट से आंसर चैट में करोगे, पोल का इंतजार नहीं करोगे। फटाफट से चैट में आंसर करोगे, पोल का इंतजार नहीं करोगे। तो फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा कब हुई थी? 1848 में हुई थी, ठीक है बच्चे। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो 1789 में हुई थी, 1789 याद रहेगा, 1789। फटाफट से आंसर करोगे। हाँ पोल मैम दे दीजिए, नहीं तो रहने दीजिए, कोई जरूरत नहीं है, फटाफट से कर लें। बोलो अच्छा बताओ, बिना पोल के फटाफट किया जाए। देखो अगर बिना पोल के करेंगे तो समय बचेगा, जिसमें एक्सप्लेन करने की नीड होगी वहां मैं बिल्कुल एक्सप्लेन कर दूंगा, जिसमें एक्सप्लेन करने की नीड होगी वहां मैं बिल्कुल एक्सप्लेन कर दूंगा, लेकिन भाई आप लोग आंसर करो। कहां हुई थी? सेवन, वन सेवन एट नाइन में हुई थी। अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि 1789 में फ्रांस किस प्रकार का राजतंत्र था, है ना, किस प्रकार का राज्य था? असीमित राजतंत्र, सीमित राजतंत्र, गणतंत्र या फिर प्रजातंत्र? क्या आंसर होगा? यह हमारा एक असीमित राजतंत्र था, यानी कि बच्चों हमारा असीमित राजतंत्र था। फिर अगला है कि नेपोलियन का संबंध किस देश से था? बच्चों आपको बताया गया था, 3-4 नाम आपको बताए गए थे। बच्चों ध्यान से हमारी बात को सुनोगे, बच्चों ध्यान से सुनो। हमने आपको क्या बताया था कि नेपोलियन का संबंध किस देश से था? तो फ्रांस से था। इटली का सम, अ, मैत्सनी का संबंध इटली से था। ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध जर्मनी से था। Otto von Bismarck Germany, Italy से मैत्सनी, फ्रांस से नेपोलियन बोनापार्ट। एक MCQ पक्का।
एक MCQ पक्का मेरे मुन्ना, एक MCQ पक्का, ठीक है। चलो अभी ध्यान से आ जाओ, आगे बढ़ते हैं इधर, ठीक है। तो हम लोग थे तीसरे चौथे क्वेश्चन पे कि भैया बता दो कि नेपोलियन का संबंध किस देश से था, तो फ्रांस से इसका संबंध था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अब देखो इंपॉर्टेंट कुछ नोट है, कुछ इंपॉर्टेंट नोट है कि नेपोलियन का जन्म 15 अगस्त 1769 को हुआ था और उसके बाद ये इस राजधानी में हुआ था, ठीक है। उसके बाद उसे नेपोलियन वन के नाम से जाना जाता है। फिर एक फ्रांसीसी सैन्य प्रमुख और सम्राट जिसने 19वीं शताब्दी की शुरुआत में यूरोप के अधिकांश हिस्से पर विजय प्राप्त की थी, उसे कहते हैं नेपोलियन बोनापार्ट। सुनो, 1789 जब फ्रांस की क्रांति हुई, उसके बाद नेपोलियन बोनापार्ट 1790 फ्रांस में जाता है और जाने के बाद अपना अधिकार जमाने की कोशिश करता है। 1804 में अपना कोड डालता है, कहता भैया मैं नेपोलियन संहिता नामक कोड है, अपना शासन 1805 में लागू कर देता है। फिर 1815 में उसकी मृत्यु हो जाती है। ये पॉइंट्स याद रखना, ठीक है। इसके बाद 1804 में इसने स्वयं को सम्राट घोषित कर दिया। फिर पांच मई 1821 को सेंट हेलेना द्वीप पर उसका निधन हो गया। कब? 1821 में। क्यों? क्योंकि उसकी पराजय हो गई थी 15 में, हार हो गई थी उसकी, फिर छह साल बाद निपट गया मुन्ना वो। नेपोलियन के नागरिक संहिता को कब लागू किया गया था? जल्दी जल्दी आंसर कर दो पांच नंबर में, जल्दी से जल्दी से, कि नेपोलियन के नागरिक संहिता को कब लागू किया गया था? तो 1804 ईस्वी में लागू किया गया था। क्वेश्चन बनेगा, नेपोलियन की पराजय कब हुई थी? 1815 में हुई थी। क्वेश्चन बनेगा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा नेपोलियन के 1804 कोड में शामिल नहीं था? यह भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा ऐसा एक अधिकार था जो नेपोलियन कोड में जोड़ा नहीं गया था? जन्म से प्राप्त विशेषाधिकार, संपत्ति का अधिकार, सामंती व्यवस्था का अंत, या फिर कानून के समक्ष समानता। ए बी सी डी क्या होगा? ए आंसर करेक्ट हो जाएगा कि जन्म से प्राप्त विशेषाधिकार जो थे वो नेपोलियन कोड में शामिल नहीं थे। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ किस देश से हुआ था? राष्ट्रवाद का प्रारंभ सबसे पहले कौन से देश से हुआ था? फ्रांस से, अमेरिका से, रूस से। कब, कहां से हुआ था राष्ट्रवाद का प्रारंभ? फ्रांस से हुआ था। फ्रांस की क्रांति भी उसी का एक परिणाम थी। राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म किस घटना से माना जाता है? फ्रांस की क्रांति से, गौरवपूर्ण क्रांति से, पुनर्जागरण से, धर्म सुधार आंदोलन से। जल्दी बताओ किससे माना जाता है? फ्रांस की क्रांति से माना जाता है। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फ्रांस की क्रांति हो जाएगा। ठीक है मैम, एक काम करिए बेटा, एक सेकंड का बस दस सेकंड का इंतजार करना। मैम आइए आप इधर, मैम आपको ऑप्शन देंगी फटाफट से। मैम तीन चार क्वेश्चन करा देना, मैं एक मिनट के अंदर आया।
बोल दे ऑप्शन आगे।
ये वाला क्लियर हो गया ना सर? हाँ, तो बच्चों देखिए 9 नंबर प्रश्न क्या है हमारे सामने, यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय का कारण निम्नलिखित में से कौन से हैं? ठीक है, देखिए प्रश्न पे आप, आपने फोकस कर लिया कि बच्चों क्या है, यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय के कारण निम्नलिखित में से कौन से हैं, और चार ऑप्शन आपके सामने है, नए मध नए मध्यम वर्ग का उदय, या फिर उदारवादी विचारधारा का प्रसार, क्रांतिकारियों का उदय, या फिर डी ऑप्शन है आप सभी के सामने बच्चों ये सभी, है ना। तो चार ऑप्शन है, फटाफट हम देख रहे हैं कि बच्चे सभी आंसर कर रहे हैं। क्या होगा इसका सही जवाब, क्या होगा बच्चों? ये सभी, ठीक है। हाँ, फिर उसके बाद चलते हैं टेंथ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट हम लोग, है ना। सर बस एक मिनट में तुरंत आप सभी के सामने आए बच्चों। फिर देखिए हमारे सामने दसवां प्रश्न क्या है बच्चों, दसवें, दसवें प्रश्न का आंसर देने के लिए फटाफट एक बार तैयार हो जाइए आप सभी। क्या है कि मध्य वर्ग के उदय का कारण क्या था, है ना। ये क्वेश्चन है आप सब, आप सभी के सामने। औद्योगिकीकरण होगा बच्चों, या तकनीकी होगा, मानवीकरण होगा, या वैश्वीकरण हो गया। चार ऑप्शन है आप सभी के सामने, है ना। चार ऑप्शन है बच्चों, फटाफट आंसर दीजिए इन चार में से क्या होगा। हम लगातार आप सभी के आंसर देख रहे हैं, बच्चे आंसर कर रहे हैं, वेरी गुड वेरी गुड बच्चों, है ना। सही जवाब इसका क्या होगा, ए ऑप्शन होगा बच्चों, क्या होगा, औद्योगिकीकरण, ठीक है। हाँ वेरी गुड, अच्छा रिस्पांस दिख रहा है आप सभी का बच्चों। बस आज और मेहनत करना है आप सभी को, है ना। उसके बाद फिर कल फोड़ के फिर से आना है और सर का दिल एक बार सभी को जो है फिर से खुश करना है, ठीक है। काफी लगातार देखिए देर से क्लास हो रही है, फिर भी सर इतने जोश के साथ में पढ़ा रहे। सर दिया जाए माइक।
मध्य वर्ग का उदय का कारण क्या था? तो इसका कारण क्या था? औद्योगिकीकरण, राइट, याद रहेगा, है ना। तो अगला आप हमारे पास क्वेश्चन क्या है? अगला है कि जैलवराइन, जैल जॉलवेराइन का गठन कब हुआ था? याद होगा आप सभी को, मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में समझाया था कि जब गैरीबाल्डी मिला था, याद आ रहा है, ठीक है। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? कब गठन हुआ था? अट्ठारह सौ सैंतीस में, अठारह सौ चौंतीस में, अठारह सौ पैंतीस में। मैम पेन क्या हो गया मेरा?
पैंतीस में कब हुआ था? तो बच्चे का करेक्ट आंसर हो जाएगा 1834 में। कब हुआ था? जर्मन शुल्क संघ था, है ना। फिर इसमें अधिकांश जर्मन राज्य जो थे वो शामिल थे। इस शुल्क संघ की स्थापना 1834 में की गई थी। शुरुआत में पूरा समझाया था मैंने आपको, है ना। अगला हमारे पास क्या है क्वेश्चन की नेपोलियन की पराजय कब हुई थी? अभी मैंने मुंह से भी बोल के बताया था कि नेपोलियन से क्वेश्चन बनेगा, कब आया था फ्रांस, कब उसने अपना कोर्ट जारी किया, कब उसकी पराजय हुई, कब उसकी मृत्यु हुई, डेट याद रखना। तो नेपोलियन की पराजय कब हुई थी? नेपोलियन की पराजय हुई थी 1815 में, ठीक है। क्या हो जाएगा? कौ-, कौन से युद्ध में हुई थी? वाटरलू नामक एक लड़ाई थी, उसमें हुई थी उसकी हार, और उसे प्रसिया, ब्रिटेन और नीदरलैंड के गठबंधन ने हराया था। अकेले हराने की उसके किसी को हिम्मत नहीं थी। तो प्रसिया, ब्रिटेन और नीदरलैंड, इनके गठबंधन ने उसको हराया था, ठीक। फिर उसके बाद है कि वियना सम्मेलन की मेजबानी निम्नलिखित में से किसने की थी? मैटरनिख ने, चार्ल्स दसम ने, बिस्मार्क ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। किसने किया था वियना सम्मेलन की आ, मेजबानी? मैटरनिख ने किया था। वियना कांग्रेस यूरोपीय देशों का राजदूत एक सम्मेलन था वियना। अब देखो अलग से क्वेश्चन आ सकता है कि वियना क्या है। वियना था यूरोपीय, यूरोपीय देशों के राजदूतों का सम्मेलन था, और वो सितंबर 1804 से 1815 को वियना में आयोजित किया गया था। इसकी अध्यक्षता ऑस्ट्रियाई राजनेता मैटरनिख ने किया था। किसने किया था? मैटरनिख ने किया था। और मैटरनिख ने मैत्सनी को क्या बताया था? याद आ रहा है ना क्वेश्चन? अभी स्टार्टिंग में बता के आया हूं मैं, भूलना मत वो क्वेश्चन, ठीक है। अगला है हमारे पास कि फ्रांस में किस शासन वंश की पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी। क्वेश्चन नंबर 14। मैम बच्चे हमारे लगातार वीडियो को लाइक कर रहे हैं ना, बहुत ही बढ़िया, तगड़े से आप लोग आंसर कर रहे हो जी। 40 वाला रिकॉर्ड तोड़ देंगे ना बच्चे हमारे, बहुत बढ़िया। मैम का एक रिकॉर्ड था 40,000 लाइक्स, वीडियो चलते चलते हो गई थी, 38,000 इसमें हो गई हैं, और मैम का रिकॉर्ड टूटने वाला है। 40,000 बच्चे इस वीडियो को लाइक्स कर, लाइक करने वाले हैं। वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया। सब लोग जल्दी जल्दी कंप्लीट करोगे। फ्रांस के किस वंश की पुनर्स्थापना वियना के अंग्रेज के द्वारा की गई थी? तो बच्चे करेक्ट आंसर होगा बूर्बा वंश, है ना। इसके बाद है यूरोप में प्रथम विद्रोह कब हुआ था? मई 1830 में, मई अठारह में, मई जुलाई 1830 में, जुलाई अठारह में। इस बात का ध्यान रखिएगा कि हम लोग फास्ट तरीके से रिवीजन कर रहे हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा, कल पेपर है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? जुलाई 1830 में। यूरोप में प्रथम प्रथम विद्रोह कब हुआ था? 1830 में हुआ था।
अब देखो, प्रथम विद्रोह फ्रांस में जुलाई 1830 में हुआ था। पूर्व जो राज थे, पूर्व राजा जो थे, उन्होंने 1815 के बाद हुई रूढ़िवादी प्रतिक्रियाओं के दौरान सत्ता से उनको बहाल किया गया। उस, उन्हें अब उदारवादी क्रांतिकारियों ने उखाड़ फेंका था। उनकी जगह एक संवैधानिक राजतंत्र स्थापित किया गया था, जिसका अध्यक्ष जो था वो लुई फिलिप था। यानी प्रथम विद्रोह हुआ और विद्रोह के बाद जो पूर्व राजा थे उनको उखाड़ फेंका गया और उसके बाद लुई फिलिप को वहां पे संवैधानिक राजतंत्र जो है उनका राजा वहां का बना दिया गया। 1830 की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ, जल्दी से बता दो। 1830 की क्रांति के बाद फ्रांस की क्रांति क्या हुई थी? 1789। लेकिन 1830 की जो क्रांति हुई थी उसके बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन जो है वो स्थापित हुआ था? फ्रांस गणतंत्र कब हुआ घोषित? 1848 में। फ्रांस की क्रांति कब हुई? 1789 में। लेकिन निरंकुश राजतंत्र जो था वो तो हो नहीं सकता ऑप्शन में, ऑप्शन आंसर नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? वो इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि निरंकुश राजतंत्र तो 1789 के पहले था, उसको खत्म करने के लिए तो क्रांति हुई थी। तो क्या हो जाएगा? संवैधानिक राजतंत्र जो है वो स्थापित हुआ। और गणतंत्र की घोषणा 1848, 1848, याद रखोगे। अगला है कि मैत्सनी का संबंध किससे था? अभी मैंने आपको समझाया भी था, पूरा चित्र के माध्यम से बताया था, है ना, कि मैत्सनी का संबंध किससे था? इटली के एकीकरण से था। चित्र मैंने आपको बताया था कि मैत्सनी का संबंध इटली से, नेपोलियन का संबंध फ्रांस से, बिस्मार्क का संबंध जर्मनी से। ठीक। अच्छा, यूरोप के किस दशक में बड़ी आर्थिक मंदी आई थी? दशक पूछा गया है। अगर हमसे दशक पूछा जाएगा तो हम 1800, अगर हमसे दशक पूछा जाएगा तो हम 1830 लगाएंगे आंसर। ठीक है, क्या लगाएंगे? 1830 आंसर लगाएंगे। और अगर मुझसे वर्ष पूछा जाएगा तो हम वो लगाएंगे 1829। ठीक है, क्या लगाएंगे? 1829 लगाएंगे। ओके मुन्ना, इस बात से मुझे ये याद आता है कि इसके पहले अभी जो महामंदी वाला मैं जो क्वेश्चन बता रहा था उसमें लिखा बिल्कुल सही है, मैं 18 की जगह 19 लिखकर आया हूं, शायद चेक कर लीजिएगा, फिलहाल ऐसा है नहीं, मैं कंफर्म कर दिया हूं आपको। इसके बाद है कि वोक्स जिस्ट का क्या आशय है। अब एक बच्चा लगातार इस कमेंट में लगा था कि जर्मन संस्कृत में वोक्स जिस्ट का आशय क्या था। यह बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह 2024 का क्वेश्चन बन सकता है कि जर्मनी भाषा में वोक्स जिस्ट का क्या आशय था। इसका आशय था राष्ट्र। क्या आशय था? राष्ट्र आशय था, यानी वोक्स जिस्ट का मतलब था राष्ट्र, यानी कि देश। अगला है कि ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध किससे था? अभी मैत्सनी का इटली से था, ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध किससे था? जर्मनी से था। वो वाली टेबल याद रखना जो मैंने अभी पीछे दिखाया है आप सभी को, ठीक है।
बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग इस तरीके से क्लास करोगे तो मैं पक्का कह रहा हूं कि इस क्लास के बाद आप समझ लो टॉपर बन के निकलने ही वाले हो, ठीक है, हंड्रेड परसेंट निकलने ही वाले हो आप, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि जर्मनी के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी? जर्मनी के एकीकरण में, है ना, गैरीबाल्डी की, ऑटो वॉन बिस्मार्क की, नेपोलियन की, विलियम प्रथम की। जर्मनी के एकीकरण में मैत्सनी की, गैरीबाल्डी की और काबुर की, तीनों की भूमिका थी। नाम याद रख लो, मैत्सनी की, काबुर की और गैरीबाल्डी की। यहां पर तीनों में से जो नाम आपको दिख जाए, यानी गैरीबाल्डी दिख रहा है तो गैरीबाल्डी करेक्ट हो जाएगा। नाम याद रखोगे क्या? मैत्सनी, नोट कर लो कहीं पर, मैत्सनी, ठीक है। और मैत्सनी यार स्पेलिंग सही लिखा मैंने, मैत्सनी सही लिखा मैंने, देखे, हाँ मैत्सनी सही है। देखो मैं लिख देता हूं सब कुछ, है ना, कि या ए हो, एक मिनट, जर्मनी के एकीकरण में बोला गया ना, ओह वो इटली का एकीकरण था, ठीक। तो यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑटो वान बिस्मार्क। अगर आपसे पूछा जाए कि इटली का एकीकरण, मैं गलती से लिख गया उसको, अगर आपसे पूछा जाए इटली का एकीकरण, क्या इटली का एकीकरण, तो इटली के एकीकरण में तीन लोगों की भूमिका थी। कौन कौन से थे? गैरीबाल्डी, नाम लिख लो कहीं पर, गैरीबाल्डी, मैत्सनी, मैत्सनी, है ना। तीसरा मुन्ना कौन था? तीसरा बच्चा था काबुर, है ना। ये नाम आपको याद रखने हैं, एक, दो और तीन, ये इटली के एकीकरण में थे। और जर्मनी के एकीकरण में ऑटो वान बिस्मार्क, है ना, मंत्री चुना गया था इनको। निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली, यंग इटली या फिर युवा इटली, याद करो युवा इटली किसने बनाया था? युवा इटली, मैत्सनी, काबुर या गैरीबाल्डी? गैरीबाल्डी तो आए थे, काबुर आए थे, शामिल हुए थे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मैत्सनी। मैत्सनी ने क्या किया था? यंग इटली नामक एक संगठन बनाया था। याद आ रहा है आपको? स्टार्टिंग में बताया था अभी पूरा डीप में। इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्नलिखित में से कौन था? इंग्लैंड, रूस, ऑस्ट्रिया, प्रसा। Important question, important, very good, बहुत ही बढ़िया। सब बास मेरे लाल। कौन होगा इसका आंसर? ऑस्ट्रिया। क्योंकि इटली और जर्मनी के एकीकरण में जो विरुद्ध था, देखो इंग्लैंड, रूस और ऑस्ट्रिया, ये तो थे पक्ष में, लेकिन ये जो हमारा, सॉरी, इंग्लैंड, रूस और प्रसा, ये तो पक्ष में थे। ऑस्ट्रिया जो था वो हमारा क्या था? विरुद्ध था। ये मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में डीप में एक्सप्लेन भी किया है लॉन्ग क्वेश्चन में। निम्नलिखित में से किस युद्ध में जर्मनी के एकीकरण का स्वप्न जो है वो पूर्ण हो गया?
याद करो, मैंने बताया था एक युद्ध हुआ था, उस युद्ध में एक इंसान की हार हुई थी, याद आ रहा है? वो कौन सा युद्ध था? फ्रांस प्रशा युद्ध। कब हुआ था? 1871 से 1870 से 71 के बीच में। ठीक, ये चीज मैं आपको समझा के भी आया हूं पीछे कि फ्रांस जो प्रसा का युद्ध हुआ था उसमें जो है हमारा जो जर्मनी का एकीकरण हुआ था, उसका जो स्वप्न था वो क्या हो गया था? पूर्ण हो गया था। अगला क्वेश्चन है कि प्रसा के राजा विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट कब घोषित किया गया? ये भी सारे क्वेश्चन अभी हमने लॉन्ग में कराए हैं, इसलिए आंसर देना बहुत आसान है। दिसंबर 1870 में, जनवरी 1871 में, जनवरी 1870 में और 1872 में। जल्दी से, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जनवरी 1871 में घोषित किया गया था। प्रथम विश्व युद्ध कब प्रारंभ हुआ था? 1914 ईस्वी में प्रथम विश्व युद्ध जो था वो प्रारंभ हुआ था। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? आपको पता है सभी को, सत्याग्रह की खोज में, है ना। कब लौटे थे? 1915 ईस्वी में लौटे थे। फिर इसके बाद है, भारत में राष्ट्रपिता कहकर किसे संबोधित किया जाता है? तो राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया जाता है महात्मा गांधी जी को। भाई ये सारे क्वेश्चन आपको कल के पेपर में देखने को मिलेंगे बच्चों, हम इसलिए थोड़ा फास्ट तरीके से कर रहे हैं, ठीक। और अभी इसके बाद हमारे पास 11 शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन बचे हुए हैं, तो ये महात्मा गांधी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत वापस आने पर गांधी जी ने पहला सत्याग्रह कहां किया था? कहां किया था बताओ जल्दी से। बारदोली, अहमदाबाद, खेड़ा या चंपारण? याद आ रहा है आपको? क्या आंसर हो जाएगा इसका? चंपारण में किया था, ठीक। तो तब पहला सत्याग्रह कहां किया था? चंपारण में किया था। गांधी जी का विचार क्या था? धर्म को कभी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता, धर्म का राजनीति से कोई संबंध नहीं है, धर्म और राजनीति अलग-अलग हैं। सही आंसर हो जाएगा कि धर्म को राजनीति से कभी अलग नहीं किया जा सकता। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? अभी हमने बहुत डीप में समझाया था आपको कि असहयोग आंदोलन में क्या हुआ था। असहयोग आंदोलन मतलब हम सहयोग नहीं देंगे। सहयोग क्यों नहीं देंगे? क्योंकि रॉलेट एक्ट हो था, फिर उसके बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ रॉलेट एक्ट के चक्कर में, फिर वहां गोलियां चला दी गई, फिर असहयोग आंदोलन छिड़ गया कि भैया हम इनको कोई सहयोग नहीं देंगे तो बिना फर्जी गोली मारते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या था कि रॉलेट एक्ट इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक। अगला हमारे पास है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल, डेट नोट कर लो, 13 अप्रैल 1919 में। किसने बोला था? किसने बोला था गोलियां चला दो? जनरल डायर ने बोला गोलियां चला दो, और गोलियां चलाने के बाद बहुत सारे लोग वहां मारे गए। उसके बाद गांधी जी ने कहा कि भैया असहयोग आंदोलन चला दो और इनको कोई भी सहयोग मत दो। तो ये 13 अप्रैल 1919 करेक्ट आंसर हो जाएगा।
गोलियां चलाने का आदेश किसने दिया था? तो जनरल डायर ने दिया था। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारे पास कि कांग्रेस द्वारा असहयोग आंदोलन कब अपनाया गया? सूरत 1920, नागपुर दिसंबर 1920, कलकत्ता जनवरी 1921, नागपुर दिसंबर 1921। देखो, अगर हमारी बात हो कि अपनाया कब गया, अगर अपनाने की बात हो, हमारी बात गौर से सुन लेना, अगर अपनाने की बात हो तो नागपुर, प्रस्ताव रखने की बात हो अगर तो फिर कलकत्ता। डेट याद रखना, भूलना मत। कल नागपुर दिसंबर 1920 और कलकत्ता सितंबर 1920, ये दो डेट याद कर लो। प्रस्ताव रखा गया कलकत्ता 1920 में, और अगर पार, ये मैप का क्वेश्चन भी बन सकता है, इसलिए मैं बहुत एक्सप्लेन कर रहा हूं अच्छे से ताकि आप गलती मत करो। यार गुरुजी ने तो बताया था राष्ट्र कांग्रेस क्वेश्चन अपनाया और प्रस्ताव रखने में कंफ्यूज कर देगा आपको। तो अगर अपनाने की बात हो तो नागपुर दिसंबर 1920 में होगा, और अगर ये होता, अगर ये होता, उसमें तो ऑप्शन में नहीं है कि अगर ये होता कि प्रस्ताव कब रखा गया तो कलकत्ता सितंबर 1920, पारित कब हुआ या अपनाया कब गया तो ये नागपुर। बोलो क्लियर है? सभी को समझ में आ गया है? किसी बच्चे को कोई समस्या नहीं है? आ, बेटा असहयोग आंदोलन जो है ना, रॉलेट एक्ट, अभी इतने लंबी चौड़ी थ्योरी बताई है, तो अगर किसी किताब में कुछ और दिया है तो हम कुछ नहीं कर सकते, रॉलेट एक्ट ही इसका सही आंसर होगा, ठीक है। और अगर जालियांवाला बाग हत्याकांड भी होता है इस ऑप्शन में तो वो भी सही माना जाता, ठीक। दिसंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था? दिसंबर 1920 में कहाँ हुआ था? दिल्ली, कलकत्ता, बॉम्बे, नागपुर। अभी मैंने समझाया पूरा डीप में कि क्या होगा नागपुर में। अगर ये क्वेश्चन होता कि भैया सितंबर 1920 में, तो फिर आंसर हो जाता बच्चों क्या, कलकत्ता। याद रखोगे, नो कंफ्यूजन, ओनली डिस्कशन। असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू और यार सबको पता है, जहां आंदोलन की बात आ जाए बस एक ही इंसान है जो हर जगह आंदोलन छेड़ देता था, है ना, महात्मा गांधी। असहयोग आंदोलन के दौरान अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया था? फिर वही बात, बाबा रामचंद्र। हर जगह थोड़ी ना होंगे हमारे महात्मा गांधी जी, ठीक है, बाबा रामचंद्र इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि असहयोग आंदोलन के दौरान अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया था। आंदोलन छेड़ने की बात नहीं हो रही है, किसानों का नेतृत्व करने की बात हो रही है, तो फिर होगा बाबा रामचंद्र। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चौरी चौरा कांड किस वर्ष में हुआ था और ये चौरी चौरा कांड कहां हुआ था? ये कहां पे है? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर।
गोरखपुर में हुआ था। और ये स्थान मैं देख भी चुका हूं दूर से बस में बैठे बैठे। तो चौरी चौरा कांड किस वर्ष घटित हुआ था अगर ये पूछा जाए तो सबको ये बात बहुत अच्छे से पता है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड के तीन साल बाद, ठीक, चौरी चौरा कांड। फिर उसके बाद क्या हुआ, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी में। यह भी मैं अभी पीछे समझा के आया हूं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद भारत में राष्ट्रवाद की भावना का उदय हो गया और अठारह सौ पचासी में क्या बन गया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। मैंने डीप डीप में समझाया था, गोला बड़ा बड़ा करके याद करो। इसके बाद क्या है अगला क्वेश्चन, साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया था, क्यों? क्योंकि क्योंकि मेरे मुन्ना असहयोग में कोई भारतीय सदस्य नहीं था, इसलिए साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया था। क्यों? क्योंकि उसके आयोग में कोई भारतीय सदस्य नहीं था, इसलिए उसका क्या किया गया था, बहिष्कार किया गया था। सर महात्मा गांधी के बारे में क्या आ सकता है? बेटा महात्मा गांधी के बारे में आंदोलन ही आएंगे, है ना, सत्याग्रह है, इनके निबंध आएंगे। मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं जितनी भी क्लासेस हमने दी हैं इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, निश्चिंत रहो। साइमन कमीशन का विरोध करते हुए निम्नलिखित में से कौन पुलिस की लाठियों के पहाड़ से शहीद हो गए थे? याद रखना, लासे लाठी, क्या याद रखोगे? लासे लाठी और लासे लाला, ठीक है, लासे लाला, लासे लाठी, लासे लाली, लासे माँ से मोटी, माँ से मोटू, याद रहेगा। तो लासे लाठी यानी कि बच्चों क्या, लाला लाजपत राय। ये लाठी से क्या हो गए थे, घायल हो गए थे और बाद में शहीद भी हो गए थे देश के लिए, लाला लाजपत राय। अब अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है? अगला है हमारे पास कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज प्राप्त करने का लक्ष्य कब घोषित किया? यानी पूर्ण स्वराज्य, तो आपको पता है भारत छोड़ो आंदोलन उसी समय की बात है ये। तो जब भारत छोड़ो आंदोलन तभी तो होगा, यानी कि उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज्य की क्या लक्ष्य का एक घोषित किया था। ये सारी डेट्स शॉर्ट आंसर्स में सब समझा के आया हूं। तो ये आ, हमारा उन्नीस सौ उन्नीस में, उनतीस में। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया? सविनय अवज्ञा आंदोलन किसने चलाया? महात्मा गांधी जी ने चलाया। क्यों चलाया? इन्होंने कहा हम अपने अधिकारों के लिए बिना हिंसा के, यानी अहिंसक होते हुए, आग्रह करते हुए एक आंदोलन चलाएंगे। और कब चलाएंगे? उन्नीस सौ तीस में चलाया। बोलो क्लियर है इतनी बात, समझ गए? यहां तक सभी को समझ में आ गया? अच्छा सुनो, मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूं और इसके बाद आपको हंसी आएगी, बहुत मजा आएगा, ठीक है? सुनाया जाए?
सोच ले कुछ तुम्हारे लेवल वाला, ताकि तुमको नींद ना आए। मैम कुछ बता दो, थोड़ा आइडिया वाइडिया दे दो, क्योंकि हम तो फुलों में चले जा रहे थे। हाँ, हमारे बच्चे कह रहे हैं कि इनको नींद आ रही है। जानते हैं नींद तो कारण है क्योंकि रात बहुत हो चुकी है, ग्यारह बजने वाला है। बट एक बात बताऊं, पढ़ाई वाले बच्चों के लिए नींद कुछ नहीं होती। एक काम करो, मैं बताता हूँ, जहाँ बैठे हो अपने दोनों हाथों को ऐसे उठाओ और जयकारा मैया लगाओ, नींद चली जाएगी। और नहीं तो एक काम करो, जहाँ बैठे हो खूब अंगड़ाई ले लो, और अगर मोहल्ले में सोए ना हो सब लोग, चिल्ला दो एकदम से, बिल्कुल सन्नाटा जो पसरा है, तुम्हारा दिमाग की बत्ती भी गुल हो जाए, खुल हो जाएगी, मतलब एकदम जल जाएगी और तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक। या फिर अगर नींद आ रही है आपको तो एक और बढ़िया सा तरीका है, हम आपको बताते हैं। पास आओ थोड़ा सा ऐसे, और और थोड़ा सा और और आओ, देखा है, ऐसे मारो अपने, चली जाएगी नींद। अरे हमको नहीं आ रही, पांच घंटे से खड़े हैं यार, हाँ पांच घंटे से खड़े हम एक मिनट के लिए भी गए गए थे चालीस सेकंड के लिए, तुम समझदार हो काहे गए होंगे। तो केवल चालीस पचास सेकंड के लिए, एक मिनट के लिए गए बस, और आप कह रहे हो उनको नींद नहीं आ रही है। अरे कल पेपर में बेटा क्या होगा, अगर यही से क्वेश्चन आ गए तो क्या होगा, पाँच छह नंबर भी अगर अभी से आगे से पक्के हो जाएंगे तो समझ लो तुम्हारे क्लास वाली जो निकिता है उससे ज्यादा नंबर ले आओगे तुम। देखो जरा ध्यान से, अगला क्वेश्चन है कि गांधी जी ने नमक कानून का उल्लंघन कहाँ किया था? गांधी जी ने नमक सत्याग्रह कहाँ प्रारंभ किया था? तो भैया, अरे भैया दांडी में किया था, दांडी नमक है ना, याद रहेगा। हल्दी मसाले सच सच, M D H M D H, Dandi नमक, ठीक है, याद रहेगा मुन्ना। चलो अब अगला है कि गांधी जी ने दांडी की यात्रा की थी रॉलेट एक्ट के विरोध में, क्रिप्स प्रस्ताव के विरोध में। क्रिप्स प्रस्ताव तो फिर भारत छोड़ो, उसका कारण था उत्तरदायी शासन की स्थापना हेतु, नमक कानून तोड़ने हेतु, नमक कानून को तोड़ने हेतु किया था गांधी जी ने, ठीक है। करेक्ट आंसर हो जाएगा नमक कानून, क्योंकि ये तो भारत छोड़ो था। रॉलेट एक्ट के विरोध में तो दांडी यात्रा नहीं थी, रॉलेट एक्ट के विरोध में तो उन्होंने बोला कि भैया जो है हम काला कानून इसको बता देंगे, काला कानून है भैया ये तुम्हारा रॉलेट एक्ट काला कानून है, नो अपील नो दलील ओनली नो वकील। तो वो उसके विरोध में उन्होंने बोला कि भैया हम छः अप्रैल को एक आंदोलन छेड़ेंगे, अहिंसा का आंदोलन, और ये दुनिया भर का, फिर असहयोग उसके बाद आया था। अब देखो, किस भारतीय जन आंदोलन की शुरुआत महात्मा गांधी जी की प्रसिद्ध दांडी मार्च से शुरू हुई थी? खिलाफत, असहयोग, सविनय अवज्ञा, भारत छोड़ो। भारत छोड़ो तो नहीं हो सकता, क्या हो जाएगा इसका? सविनय अवज्ञा आंदोलन।
है ना, कि भैया वहां नमक कानून बनाकर फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरुआत कर दिया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में किसके साथ शुरू हुआ था? रॉलेट सत्याग्रह, दांडी मार्च, चंपारण, दांडी मार्च। क्या हो जाएगा आंसर? दांडी मार्च। ठीक, फिर उसके बाद है करो या मरो का नारा किसने दिया था? शिवम सर ने कहा था, पढ़ो या रटो कल छापो, बस इतना हम जानते हैं। पढ़ो या रटो, समझो या रटो, लेकिन केवल कल छाप के आना पेपर में, इतना मैं जानता हूं। इसी तरीके से गांधी जी ने कहा कि करो या मरो, कब कहा था? कब कहा था? भारत छोड़ो आंदोलन के बाद कहा पूर्ण स्वराज की मांग है, करो या मरो बेटा। ठीक है, तो बच्चों क्या होगा? करो या मरो का नारा दिया था महात्मा गांधी जी ने। हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन है? महात्मा गांधी जी हैं, याद रहेगा। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। अब आप मुझे बताओ, जैसे तुम छोटे बच्चे होते हो एकदम, मम्मी वो टॉफी मेरी है मैं इसको लेकर रहूंगा, कब कहते हो? बाल अवस्था में कहते हो ना, मम्मी वो मेरी टॉफी है मैं उसको लेके रहूंगा। वैसे बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा स्वराज मेरा सर जन्मसिद्ध अधिकार है मैं इसको लेके रहूंगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बाल गंगाधर तिलक। याद रहेगा। अरे याद करने के तरीके ऐसे ही हमने भी याद किए हैं, बस अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहे हैं, हम भी तो भूल जाते थे। वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन है? मैम इसका जरा पोल दे दीजिएगा एक बार बच्चों को, इनकी आंखें खुल जाएं। वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन है? 51 का पोल दे दो मैम, जल्दी जल्दी से। वेरी गुड। वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी, सोहनलाल द्विवेदी, रामधारी सिंह दिनकर। जल्दी से, रामधारी सिंह दिनकर। मैम इससे तू ना गई मेरे मन से, कौन है? तो वंदे मातरम गीत के रचयिता, मैम बोल दे दिया आपने। क्या कर रहे हैं बच्चे मेरे आंसर? कितने परसेंट मैम बी, बी किया है बच्चों ने? 74% बच्चों ने इसका आंसर बी किया है। और यार बच्चे देखो, अगर वंदे मातरम गीत हो तो बंकिम चंद्र चटर्जी होगा, है ना, और बहुत सारे मैम बच्चे ए भी कर रहे होंगे। राष्ट्र गीत की बात हो तो वंदे भारत, वंदे ये हमारा वंदे मातरम। राष्ट्रगान की बात हो तो वही जनगण मन, उसमें रविन्द्रनाथ टैगोर है, और गीत में बंकिम चंद्र। याद रखना, गलत ना कर देना पेपर में कल। पेरियार रामास्वामी नायकर कौन थे? तो ये एक समाज सुधारक थे। अगला है, आयरलैंड के गरीब काश्तकार किस पर निर्भर थे? मक्का पर, रेशम पर, आलू पर, दाल पर। बेटा आयरलैंड से आ गया आलू, याद रहेगा, आयरलैंड आलू। आयरलैंड में आलू का अकाल कब पड़ा था? आलू का अकाल पड़ा था 1845 से लेकर अठारह उनचास के बीच में। ठीक है, याद रहेगा आलू का अकाल कब पड़ा था? जब आलू हो गई थी पैंतालीस रुपया से उनचास रुपया के बीच में, याद रहेगा मेरे मुन्ना को। ठीक है, उसके बाद अगला हमारे पास है कि दक्षिण अमेरिका का एल डोराडो किस लिए प्रसिद्ध है? सोने के लिए, हीरो के लिए, कोयले की खनिजों के लिए, तांबे की खदानों के लिए। तो किसके लिए? सोने के लिए। ठीक, फिर उसके बाद है कॉर्न लॉ। बेटा कॉर्न का मतलब क्या होता है? आपने पढ़ा होगा लंचो वाले चैप्टर में, कॉर्न का मतलब होता है मक्का। कॉर्न का हिंदी अर्थ होता है मक्का, यानी कॉर्न लॉ फेमस है कॉर्न के लिए, यानी मक्का के लिए। वैश्विक कृषि अर्थव्यवस्था का विकास कब शुरू हुआ था? तो 1890 में शुरू हुआ था। ये सारे कल क्वेश्चन आपको पेपर में मिलेंगे ही मिलेंगे। ठीक, अगला है कि रिंडर पेस्ट का दूसरा नाम क्या है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कल पेपर में आपको मिलने वाला है। 2024 का ये क्वेश्चन यहां पर हम आप सभी को लिख करके दे रहे हैं कि रिंडर पेस्ट का दूसरा नाम क्या है? रिंडर पेस्ट का प्लेग है, महामारी है, मवेशी प्लेग है, या इनमें से कोई नहीं। तो ये एक हमारी क्या है? मवेशी प्लेग है। ठीक है, रिंडर पेस्ट क्या है? एक मवेशी प्लेग है। ठीक है, ये इसका दूसरा नाम क्या है? मवेशी प्लेग। रिंडर पेस्ट क्या है? एक बीमारी है, एक व्यक्ति है, एक जगह है, एक स्मारक है। तो बच्चों ये एक बीमारी है और रिंडर पेस्ट जो है ना वो हमारी एक मवेशी प्लेग है, याद रखिएगा इस चीज को। उन्नीस सौ अठारह सौ नब्बे के दशक में अफ्रीका में फैलने वाली पशु बीमारी कौन थी? तो रिंडर पेस्ट थी। अब तीन क्वेश्चन बन गए। रिंडर पेस्ट क्या है? एक बीमारी है। क्या है? मवेशी प्लेग है, जानवरों को होती थी। अफ्रीका में ये जानवरों को फैल गई थी। तो इससे कितने क्वेश्चन बन रहे हैं आप देख रहे हो, तीन क्वेश्चन। ठीक, कि रिंडर पेस्ट एक मवेशी प्लेग है। प्लेग का मतलब समझते हो आप लोग, हैजा। ठीक है, तो हैजा रहे। फिर उसके बाद ये अफ्रीका में फैल गई थी, मवेशी इससे मर रहे थे और उसके बाद ये एक बीमारी है। बेटा अभी मैं मैप के बारे में बता रहा हूं, निश्चिंत रहो आप लोग। ब्रिटेन में कॉर्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? जनसंख्या में वृद्धि, कॉर्न आयात पर नियंत्रण, उद्योगपति और शहरी लोगों का विरोध। यार देखो सीधी बात है, अगर कॉर्न कानून की बात होगी तो कॉर्न आयात ही होगा, उस पर नियंत्रण लगा दो। ठीक, 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कहां आयोजित किया गया था? तो कहां आयोजित किया था ब्रेटन वुड्स? अमेरिका में आयोजित किया गया था। फिर उसके बाद अगला है कि 19वीं शताब्दी के गिरमिटिया को, 19वीं शताब्दी के गिरमिटिया को अक्सर वर्णित किया गया है जबरन अभिवादन, गुलामी, नई प्रणाली, सफरान या इनमें से कोई नहीं। अच्छा एक बात मेरी ध्यान से सुनो, ये वाला जो पीडीएफ है वो हमारे ऐप पर आप सभी को फ्री में उपलब्ध कराया जाएगा।
फ्री में उपलब्ध कराया जाएगा। ऐप को खोलोगे, उसमें संपूर्ण नोट्स नामक एक बैच बना हुआ है, उस पर क्लिक करोगे, लाइव और रिकॉर्डेड आएगा। रिकॉर्डेड पे क्लिक करोगे तो आपको ऐप में ये फ्री उपलब्ध करा दिया जाएगा, बिल्कुल फ्री, ठीक। और जो बच्चे पेड वाले हैं तो उनको तो मिल ही जाएगा। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, डाउनलोड कर लेना, इससे पूरा रिवीजन करके कल चले जाना, ठीक। तो ये आपको क्लियर हो गई इतनी बात। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? गुलामी की नई प्रणाली, ये हो जाएगा करेक्ट आंसर। अधिकांश भारतीय गिरमिटिया मजदूर तत्कालिक क्षेत्रों से आए थे। कहां से आए थे? तो बच्चे ये आए थे इनमें से सभी, तमिलनाडु के शुष्क जिलों से भी आए थे, बिहार से भी आए थे, उत्तर प्रदेश से भी आए थे। 19वीं शताब्दी के मध्य में भारत में कौन सा परिवर्तन हुआ था? कुटीर उद्योग का पतन, जमीन का किराया बढ़ गया था, खदानों के लिए जमीन की सफाई। मुझे लगता है कि इनमें से सारे के सारे। तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है कि 19वीं शताब्दी में अनुबंध को किस रूप में वर्णित किया गया था? तो दासता की प्रथा, अनुबंधित दासता, दासता से मुक्ति या मजदूर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दासता की प्रथा से उनको क्या किया गया था बच्चों? अनुबंध को किस रूप से वर्णित किया गया था? तो बच्चे करेक्ट आंसर हो जाएगा दासता की प्रथा। बच्चे पूछ रहे हैं क्या? बोल रहने दीजिए मैम, लैपटॉप घुमा दीजिए मेरे पास। बच्चे हमारे समझदार हैं, उन्हें पता है कि हम स्पीड में कर रहे हैं। अभी 11 क्वेश्चन शॉर्ट और लॉन्ग वाले भी हैं अभी। इसके बाद है किस वर्ष, मैं शुरू से इसी स्पीड में चल भी रहा हूं, किस वर्ष अनुबंधित श्रम प्रथा का उन्मूलन हो गया था? तो 1921 में हो गया था। प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक लड़ा गया था? तो बच्चे 1914 से लेकर 1918 तक लड़ा गया था। उसके बाद है किसने पूर्व आधुनिक दुनिया में रेशम मार्गों के द्वारा यात्रा नहीं की है? तो कौन था? पर्यटक। निम्नलिखित में से मित्र राष्ट्र कौन से हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट, ब्रिटेन फ्रांस रूस, ब्रिटेन भारत रूस, ब्रिटेन जापान रूस, जापान रूस, रूस और इटली। क्या इसका आंसर हो जाएगा? ब्रिटेन फ्रांस और रूस। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। बोलो क्लियर है इतनी बात? क्या हम इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो क्या हम पेपर में आंसर को हिंदी में करके आ सकते हैं? बेटा हिंदी में कैसे करके आ सकते हो? मैं तो आपको नहीं सलाह दूंगा हिंदी में करने की, क्योंकि मैं आपको हिंदी में सलाह करने की दे दूंगा, आप गलत करके आ जाओगे, फिर उसके बाद आप मुझे बोलोगे कि गुरुजी आपने सलाह दे दिया था, तो ऐसा मत करना, ठीक है।
बस एक सेकंड इंतजार कर लो, चलो आगे चले। अब अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि निम्नलिखित में से किस शहर में 1885 ईस्वी में यूरोपीय शक्तियों, शक्तियां अफ्रीका को आपस में बांटने के लिए मिली थी? किस शहर में? लंदन में, न्यूयॉर्क में, बर्लिन में या एस एम स्टर, क्या लिखा हुआ है यार पता नहीं, इतनी जल्दी में फ्लो में नहीं पढ़ पा रहे ना। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? बर्लिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या लिखा है कि ब्रिटन वुड्स नामक संस्था निम्नलिखित में से कहां स्थित है? ब्रिटन वुड्स अभी बताया भी था मैंने, इसके ऊपर एक और क्वेश्चन था अभी हमारे पास, क्या हो जाएगा? अमेरिका में है। ठीक, कहां पे क्वेश्चन था दिखाते हैं कि वो क्वेश्चन क्या था। देखो ब्रिटन वुड्स नाम एक और क्वेश्चन था अभी हमारे पास, एक ब्रिटन वुड्स का भी हम करके आए हैं ना। ये देखो कि ब्रिटन वुड्स सम्मेलन कहां आयोजित किया गया था? अमेरिका में। और फिर अभी क्वेश्चन क्या आ गया हमारे पास, अब हमारे पास क्वेश्चन आ गया कि ब्रिटन वुड्स नामक संस्था निम्नलिखित में से कहां स्थित है? तो ये अमेरिका में है। ठीक, हेनरी फोर्ड ने कार के उद्योग की स्थापना कहां की थी? ये एक कार है, हेनरी फोर्ड, फोर्ड एक कार भी आती है। हेनरी फोर्ड ने कार उद्योग की स्थापना कहां की थी? तो डेट्रॉइट में किया था, ये नाम आप याद रखोगे। निम्नलिखित में से किस कानून ने ब्रिटिश सरकार को मकई के आयात को प्रतिबंधित करने के लिए अनुमति दी? मकई यानी कि बेटा कॉर्न, और कॉर्न का मतलब होता है कि भैया कॉर्न लॉ, कॉर्न लॉ का मतलब मकई कानून। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? मकई कानून। ठीक, क्वेश्चन केवल घुमा के पूछ लिया गया। महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष में हुआ था? तो आपसे पूछा गया कि 1919 में, उन्नीस सौ, आ, ती-, आ, उन्नीस सौ चौबीस में, उन्नीस सौ उनतीस में या 1934 में। तो आंसर यहां पे 1929 है। ठीक है, बस एक चीज रुकना जरा ध्यान से, एक सेकंड बस वेट। हाँ, महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष में हुआ था? तो ये होगा 1929 इसका सही आंसर। ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। इसके पहले जो मैं क्वेश्चन बता के आया हूं वो दूसरा था और ये दूसरा है, कंफ्यूज मत होना। ठीक, आर्थिक महामंदी का प्रारंभ कब से हुआ था? तो आर्थिक महामंदी आपसे पूछा गया है कब से हुआ था, तो 1930 में। शासकों ने किस एक विशिष्ट उत्पाद प्रणाली के अधिकार दिए थे? शासकों ने किसको एक विशिष्ट उत्पाद प्रणाली के अधिकार दिए थे? करेक्ट आंसर हो जाएगा गिल्ड।
कपास आधारित आधारित उद्योग की स्थापना कहां हुई थी? तो बच्चे हुई थी कहां पर? ब्रिटेन में, और ये वहां का सबसे फास्ट यानी कि बहुत तेजी से चलने वाला उद्योग था। ठीक, तो करेक्ट आंसर ब्रिटेन हो जाएगा। ब्रिटेन में सबसे तेजी से कौन सा उद्योग चलता था? तो सबको पता होना चाहिए, कपास सबसे तेज गतिशील उद्योग था वहां पे। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि 1871 में भाप इंजन का पेटेंट किसने कराया था? जेम्स वाट ने, जेम्स हॉप, हॉप, हॉपकिंग ने, या फिर बच्चों मैथ्यू बोल्टन ने, या न्यूकामेन ने? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जेम्स वाट। ठीक, अगला है कि श्रमिकों के द्वारा नई प्रौद्योगिकी के विरुद्ध में विरुद्ध होने के क्या कारण थे? श्रमिकों के द्वारा नई प्रौद्योगिकी के विरुद्ध होने के क्या कारण थे? नई प्रौद्योगिकी आई थी तो उससे क्या हुआ था भाई? नई प्रौद्योगिकी आ गई तो श्रमिक क्या हो जाएंगे? रोजगार मिलेगा, बेरोजगारी मिलेगी, मूल्य वृद्धि होगा, या सभी होगा? भाई सीधी बात है, बेरोजगारी फैलेगी अगर प्रौद्योगिकी बहुत ज्यादा हो जाएगी तो जो श्रमिक होंगे, जो पढ़े लिखे लोग नहीं होंगे, जो सिर्फ श्रम करेंगे, उनको क्या होगा? बेरोजगारी मिलेगी और कुछ मिलेगा नहीं उनको, तो बेरोजगारी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलिए समझ में आ रहा है यहां तक? गुरुजी ये क्लास कितने बजे खत्म होगी? अभी आधे घंटे से ज्यादा और चलेगी आपकी ये क्लास। यूरोपीय कंपनियों ने भारत यूरोपीय कंपनियों ने भारत आना कब शुरू किया था? यूरोपीय कंपनियां भारत कब आई थी? तो यूरोपीय कंपनियां भारत आई थी 1700 में, 1735 में, या फिर 1720 में, या फिर 1750 में। क्या कब आई थी यूरोपीय कंपनियां? 1750 में आना स्टार्ट हुई थी, है ना। ईस्ट इंडिया कंपनी आपकी। भारतीय व्यापार पर किसने एकाधिकार स्थापित कर लिया था? फ्रांस, डच, ब्रिटिश, पुर्तगाल। क्या आंसर हो जाएगा? ब्रिटिश। गुमास्ता का क्या अर्थ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान से देखना। गुमास्ता का क्या अर्थ है? गुमास्ता का अर्थ है कपड़े की गुणवत्ता को जांचना। गुमास्ता है ना, गुमास्ता का मतलब कपड़े की गुणवत्ता को जांचना। मद्रास में भारत की पहली कताई तथा बुनाई मिल ने उत्पादन कब से कब तक प्रारंभ किया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 1874 ईस्वी में। भारत में पहले लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना कहां की गई थी? तो जमशेदपुर, और जमशेदपुर को कहा जाता है इस्पात नगरी। जमशेदपुर को कहा जाता है इस्पात नगरी, ये बात भी आपको याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि बड़े उद्योग भारत में कहां है? बंगाल में, चिनासुरा में, मद्रास में, सूरत में। बड़े उद्योग कहां है? बंगाल में है। बड़े बड़े लोग पश्चिम बंगाल, बंगाल, याद रहेगा। फिर उसके बाद है कि किस उद्योग को आर्थिक विकास की रीढ़ माना जाता है? वस्त्र, लौह इस्पात, ऑटोमोबाइल, चीनी, चाय। सीधी बात है भाई, रीढ़ किसको माना जाएगा? लौह इस्पात, है ना, टाटा।
किस प्रणाली के अंतर्गत व्यापारियों तथा शिल्पियों के समूह संगठित हुआ करते थे? तो कौन सी है प्रणाली? वो गिल्ड प्रणाली है। इसके बाद हमारे पास है कि रेशों के आधार पर ऊंट ऊन छांटने वाले श्रमिकों को क्या कहा जाता है? बुनकर, रंगराज, फुलर या स्टेपलर? क्या कहा जाता है इनको? इनको कहा जाता है स्टेपलर। ये बात याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कि रेशों के आधार पर ऊन छांटने वाले श्रमिकों को क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है स्टेपलर। ये स्टेपलर किसे कहा जाता है, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। 1840 के 40 के दशक में औद्योगिकरण के पहले चरण का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा बन चुका था? 1840 के दशक में, तो 1840 के दशक में सबसे बड़ा उद्योग कपास उद्योग बन चुका था। किस उद्योग में मौसमी बेरोजगारी देखने को मिलती है? मौसमी बेरोजगारी यानी मौसम के अनुसार सिस्टम चलता है, है ना। गैस घर उद्योग, जहाज, रानी मरम्मत, शराब खाना या इनमें से सभी। मौसमी बेरोजगारी, अब मैं मौसमी बेरोजगारी में कौन आएगा बताओ? सारे आएंगे। क्यों सारे आएंगे? क्योंकि देखो, जहाज जरानी मरम्मत उद्योग, शराब खाना, अब शराब एक मौसम में ज्यादा पी जा रही है, एक मौसम में कम पी जा रही है, गैस घर उद्योग, तो ये सारे के सारे हमारे करेक्ट आंसर हो जाएंगे। ब्रिटेन में हस्तशिल्प उत्पादों को किस महारानी के समय अधिक महत्ता में पहचान प्राप्त हुई थी? तो महारानी एलिजाबेथ, महारानी विक्टोरिया, महारानी मेरी, महारानी एनी। हमारा आंसर हो जाएगा महारानी विक्टोरिया। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि मुद्रण की प्रणाली, मुद्रण की प्रणाली सबसे मुद्रण की मुद्रण प्रणाली की सबसे पहली तकनीक चीन में कब विकसित हुई थी? तो याद रखोगे पांच सौ चा-, पांच सौ चौरानबे ईस्वी में। ठीक है, पांच सौ चौरानबे ईस्वी में याद रहेगा बच्चों को। डायमंड सूत्र जापान की सबसे प्रम-, प्राचीन पुस्तक है, उसकी छपाई कब हुई थी? तो ये एक स-, क्वेश्चन यहां से अलग बन सकता है कि जापान की सबसे प्राचीन पुस्तक कौन सी है, तो वह है डायमंड सूत्र। इसकी छपाई कब हुई थी? इसकी छपाई हुई थी 1868 में। जर्मन व्यापारी जोहान गुटरबर्ग के गुटेनबर्ग के पुत्र ने सबसे पहली पुस्तक कौन सी छापी थी? तो सबसे पहली पुस्तक छापी थी बाइबिल। ठीक है, इसके बाद मुद्रण संस्कृत के आने से नए विचार का जन्म हुआ, वे विचार कौन से थे? धार्मिक, रूढ़िवादी, अराजक या ये सभी? तो ये सारे विचारों का जन्म हुआ था। पेनी चैप बुक्स क्या था? ये बच्चों एक सस्ती पुस्तक थी। फिर उसके बाद कुछ इतिहासकारों के अनुसार फ्रांसीसी क्रांति किसकी देन है? ये बच्चों है मुद्रण प्रणाली की। और इसके बाद महिलाओं के विकास के लिए कौन सी पत्रिका का प्रकाशन किया गया? महिलाओं के विकास के लिए तो पेनी मैगजीन्स। ये थे हमारे कुछ 100 ऐसे क्वेश्चन जो हमारे एसएसटी के थे। ठीक, हमारे पास, अ, 8 क्वेश्चन और बचते हैं MCQ के, तो ये भी कर लें, फिर उसके बाद शॉर्ट में जाएं। बोलो क्लियर रहेगा? तब उसके बाद शॉर्ट में जाएंगे।
बोलिए बच्चों, क्लियर हुआ इतना? देखो फास्ट इसलिए कर रहे हैं आपका समय बच जाए। पांच घंटे हो चुके हैं और पांच घंटे से क्लास चल रही है और वो बच्चा ही इस वीडियो को देख रहा है जिसे कुछ करना है। बाल पुस्तक छापने के लिए प्रेस की स्थापना कहाँ हुई थी? तो बाल पुस्तक छापने के लिए अगर प्रेस की स्थापना पूछी जाए तो फ्रांस में हुई थी। जेम्स अंगस्टॉन हिक्की ने भारत में प्रथम साप्ताहिक पत्रिका बंगाल गजट का प्रकाशन कब किया था? तो 1780 में किया था। 1821 में प्रकाशित संवाद कौमुदी के लेखक रचनाकार कौन है? तो रचनाकार कौन है बच्चों? इसके रचनाकार कौन है हमारे? राजा राम मोहन राय जी। अगला है कि मुद्रण की सबसे पहली तकनीक निम्नलिखित में से किस देश में विकसित नहीं हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया। ठीक है, इसके बाद एक कार की काठ की तख्ती वाली, देखो नहीं पे ध्यान देना, काठ की तख्ती वाली छपाई की तकनीकी प्रक्रिया चीन से इटली किस यात्री के माध्यम से पहुंची थी? यानी काठ की तख्ती, बेटा काठ मतलब लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े ने मारा हथौड़ा, ऐसे करके। <laughs> तो चीन से कहां पहुंची थी? इटली। किसके माध्यम से पहुंची थी? वास्टो, वाक्सो, Vasco da Gama, Marco Polo, या फिर किलागावा, या फिर जोहान गुसेनबर्ग। क्या आंसर हो जाएगा इसका? मार्को पोलो। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि वुड ब्लॉक प्रिंटिंग का प्रयोग निम्नलिखित में से किस चित्रण में किया जाता है? कपड़ों को प्रिंट करने में, ताश के पत्ते बनाने में, धार्मिक चित्रों को बनाने में, या फिर इनमें से सभी। सर्वप्रथम किस धार्मिक पुस्तक की पुस्तक की छपाई की गई थी? तो वो थी हमारी बाइबल। प्रोस्टेट धर्म में सुधार हेतु, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, या तो बाइबल वाला क्वेश्चन आएगा और या तो ये क्वेश्चन आएगा। पंचानवे स्थापनाएं किसने लिखी थी? तो इसका आंसर होगा मार्टिन लूथर। ये थे हमारे 70 MCQ हमने आपको कराए हिस्ट्री को छोड़ के बाकी सबके, और 108 हमने कराए हिस्ट्री के, क्योंकि हिस्ट्री में हमें ईयर्स को ध्यान में रखना था, है ना, तो डेट्स को ध्यान में रखना था, ये क्वेश्चन कराए। और मैं 30 क्वेश्चन कर चुका हूं, शॉर्ट एंड लॉन्ग सफिशिएंट थे। अभी आते हैं वापस, वापस आते हैं और इन क्वेश्चंस पे आते हैं। ये क्वेश्चन हम लोग कर चुके थे, है ना। अब मुझे बताओ, क्या आप आगे तैयार हो? जल्दी से, क्या आगे आप तैयार हो?
हाँ, अब कुछ बच्चे हमारे ऐसे हैं जो मैप के लिए बहुत ज्यादा परेशान हैं। देखो भैया, स्टार्टिंग में हमने ये चीज आपको बताई थी मुन्ना कि हम लोग मैप एक स्पेशल क्लास कर चुके हैं। ये बात आपको पता होनी चाहिए कि हम लोग मैप के लिए एक बहुत स्पेशल क्लास कर चुके हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। इस क्लास को देख लो, मैप आपका पूरा हो जाएगा। क्योंकि देखो मैप एक ऐसी चीज है कि हम इसको अगर अभी बता देंगे तो आप बोलोगे सर भरे कैसे, अभी बता देंगे तो आप बोलोगे सर इसमें कौन से क्वेश्चन आएंगे। इसलिए हमें डीप में समझ लेना है मैप के सारे क्वेश्चन, मैप के सारे पॉइंट, मैप में कहां पे कौन सी जगह है, सब। ठीक, तो ये क्वेश्चन हम लोग कर चुके थे। अब आता है हमारे पास 31 नंबर क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन होंगे यहां से? 11। ध्यान से सुनना और आराम से समझाएंगे, कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे। अब MCQ में जो करना था कर लिया। अब हमारे पास 31 नंबर क्वेश्चन है कि हमारे, हमें खनिजों के संरक्षण की आवश्यकता क्यों है। अच्छा मुझे बताओ, खनिज क्या होते हैं? भूमि की, आपको पता है कि भूपर्पटी से मिलते हैं, और खनिज नहीं होंगे तो हमें धातुएं नहीं मिलेंगी। तो हमें खनिज की आवश्यकता क्यों है? क्योंकि खनिज संसाधनों के निर्माण में लाखों वर्ष लगते हैं। जब खनिज का निर्माण होता है ना तो लाखों वर्ष लगते हैं, तो इसलिए हमें इनके संरक्षण की जरूरत है। तो यहां पे है कि भैया इनको निर्माण में लाखों वर्ष लग जाते हैं, इसलिए इनका संरक्षण चाहिए। जबकि उनका उपभोग मात्र कुछ दिनों में किया जा सकता है, हम चाहें तो कुछ दिनों में उसको खर्च कर देते हैं, है ना। तो इसलिए उनका संरक्षण जरूरी है। खनन को घातक उद्योग बनने से रोकने के लिए दृढ़ सुरक्षा नियम, यानी खनन का मतलब होता है बहुत ज्यादा खुदाई ना हो, दृढ़ सुरक्षा नियम और पर्यावरणीय कानूनों का क्रियान्वयन अनिवार्य है। खनिज संसाधन सीमित और गैर नवीकरणीय है। गैर नवीकरणीय का मतलब परंपरागत है। हमें खनिज संसाधनों को संरक्षित करने की आवश्यकता है। साथ ही खदानों के निरंतर उत्खनन, यानी बहुत ज्यादा खुदाई से खानों की गहराई बढ़ने लगती है, जिससे खनिजों की गुणवत्ता में भी क्या आ जाती है, कमी आने लगती है, और उत्खनन की लागत बढ़ जाती है। क्योंकि फिर ज्यादा खुदाई होगी तो फिर जब दोबारा खनिज हमको मिलने होंगे तो वो बहुत ज्यादा और गहराई में मिलेंगे, तो फिर और ज्यादा हमको लागत लगानी पड़ेगी। इसलिए हमें खनिजों की क्या होनी चाहिए, संरक्षण की आवश्यकता करनी चाहिए। मैंने मेन मेन की तीन पॉइंट पढ़े। पहला कि इनको निर्माण में लाखों वर्ष लगते हैं। दूसरा हमने पढ़ा कि इनका उपयोग हम कुछ ही दिनों में खत्म कर देते हैं। फिर उसके बाद है कि भैया ये खनिज जो है वो सीमित है, सीमित संसाधन है, ये गैर नवीकरणीय है, है ना, हमें इनको संरक्षित करने की आवश्यकता है। उत्खनन से इनकी गहराई बढ़ने लगती है तो फिर लागत बहुत ज्यादा लग जाती है। ये कुछ पॉइंट्स थे जो हमने आपको समझाए।
गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन के किन्हीं चार संसाधनों पर प्रकाश डालिए, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब अलग से आएगा गैर परंपरागत यानी कि नवीकरणीय। बच्चों देखो, सबसे पहले है सौर ऊर्जा, है ना। अब देखो सबसे पहले समझ लेते हैं कि ऊर्जा के वे संसाधन जो दीर्घकाल तक उपयोग करने के पश्चात भी पुनः पुनः जो है बने रहते हैं तथा उपयोग में लाए जाते हैं और उन्हें अक्षयी या नवीकरणीय या गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन कहते हैं। ध्यान से सुन लीजिए सारे नाम, ये इंपॉर्टेंट है कि गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन क्या होते हैं, तो जिनका उपयोग हम लंबे समय तक कर लें। अब मैं धीरे क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि मेरे डैडी सो गए हैं, फिर उनको जग जाएंगे। हाँ, हम पिताजी की बात कर रहे हैं यार, अंग्रेज से थोड़ी ना है। सुनो तो वो फिर ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधनों के किन्हीं चार संसाधनों पर प्रकाश डालना है। तो पहले हमें यह पता होना चाहिए कि गैर परंपरागत संसाधन, डोर बंद कर दीजिए, गैर परंपरागत संसाधन क्या होते हैं। ये वो संसाधन होते हैं जिनका उपयोग कर लो लेकिन वो फिर लंबे समय तक बने रहे, इनको कहते हैं गैर परंपरागत। और सौर ऊर्जा इसका सबसे बड़ा क्या है, एक उदाहरण है। ये हमें सूर्य की किरणों से प्राप्त होती है। प्रौद्योगिकी के उपयोग द्वारा विद्युत ऊर्जा तापीय ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं। यानी कि हम सौर ऊर्जा लेते हैं और उस सौर ऊर्जा को किसमें बदल देते हैं, विद्युत ऊर्जा में बदल देते हैं, या फिर हम उसको तापीय ऊर्जा में बदल देते हैं। किसकी सहायता से बदल देते हैं बच्चों, प्रौद्योगिकी की सहायता से बदल देते हैं, है ना। भारत में सौर ऊर्जा की असीम संभावनाएं हैं, बहुत संभावनाएं हैं, और सौर ऊर्जा से हम अपने घर के ऊपर पैनल लगा के बिजली बना सकते हैं, ठीक है। सौर ऊर्जा का उपयोग तेजी से सरकार का ध्यान गया हुआ है और सरकार ने हाल ही में अभी कल ही एक जारी किया है सिस्टम, मतलब दो तीन दिन हो गया है, कि आपको अगर पैनल लगवाना है, सौर पैनल लगवाना है तो आपको छूट मिलेगी। छत के ऊपर लगवाइए ऑन ग्रिड वाला, वापस से बिजली हमको भी दीजिए बनाकर, है ना। ये सिस्टम लागू किया है। भारत में गुजरात के पाटन में एशिया का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया है और इससे क्या होता है, बिजली बनती है, ठीक। फिर उसके बाद है कि भूतापीय ऊर्जा, इस ऊर्जा के अंतर्गत भूगर्भ की ऊर्जा का उपयोग करके, भूगर्भ मतलब भूमि की आंतरिक ऊर्जा का उपयोग करके विद्युत उत्पादन या ताप ऊर्जा के लिए किया जाता है। इस प्रकार के संयंत्र गर्म जल के स्रोत के पास लगाए जाते हैं। गर्म जल जहां होता है वहां स्रोत वहां लगाए जाते हैं। भारत में छत्तीसगढ़, पूर्व घाटी यानी कि जम्मू कश्मीर, चमेली चमोली या वो उत्तराखंड में है, पार्वती घाटी हिमाचल प्रदेश में है। इसकी संभावनाएं बहुत ज्यादा हैं भूतापीय ऊर्जा की। इन स्थाप इन स्थानों पर ऊर्जा के संयंत्र स्थापित किए जा रहे हैं। डन, स्क्रीनशॉट लेना है।
अगला क्वेश्चन देखो, पवन ऊर्जा। पवन ऊर्जा क्या है? पवन ऊर्जा एक संभावी संसाधन है। अगर आपसे पेपर में पूछ लिया जाए कि संभावी संसाधन कौन सा है, तो कल पेपर में पूछा जा सकता है कि संभावी संसाधन कौन सा है, तो आपका आंसर होगा कि पवन ऊर्जा। ठीक, इसके अंतर्गत वर्ष भर हवा के प्रवाह वाले स्थानों पर पवन चक्कियां लगाकर उनसे विद्युत उत्पन्न की जाती है। क्यों मोटी, सही कह रहे हैं ना? उसके बाद भारत पवन ऊर्जा उत्पादन में विश्व में पांचवें स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? पांचवें स्थान पर है। वर्तमान में भारत में पवन ऊर्जा की उत्पादन क्षमता इतने मेगावाट है। मेगा का मतलब समझते हो क्या होता है? दस की घात छह। सोचो दस की घात छह का मतलब दस लाख। दस लाख को इससे गुणा करो, सोचो कितना बड़ा नंबर होगा। उतने वॉट जो है क्या बनाई जा सकती है? पवन ऊर्जा की उत्पादन क्षमता। क्षमता का मतलब शक्ति। भारत के प्रमुख पवन ऊर्जा उत्पादन केंद्र कहाँ कहाँ पे हैं? तमिलनाडु में है, महाराष्ट्र में है, और तमिलनाडु सबसे ज्यादा पवन ऊर्जा का सबसे ज्यादा क्षेत्र है। ठीक है, गुजरात, कर्नाटक, राजस्थान, ये राज्य हैं जहां पर पवन ऊर्जा के बहुत बड़े बड़े स्रोत मिल सकते हैं हमको। बोलो यहां तक क्लियर है? एक बच्चा है, नाम तो उसका नहीं लेना चाहेंगे क्योंकि फिर वो लगातार इसी तरीके के क्वेश्चंस आने लगेंगे। गुरुजी अब बस करो बेटा, जितना मैं बोल के आया हूं ना उतना करा के जाऊंगा, उतना मैं करा के जाऊंगा, ठीक, चाहे कितना भी समय लगे। अगला है हमारे पास कि ज्वारी ऊर्जा, और आराम से करा के जाऊंगा। अगर आप में नहीं क्षमता है ना तो मत पढ़ो, कल पेपर में नहीं कर पाओगे, जिम्मेदार आप होगे, हम नहीं, है ना। इसलिए अभी ना, अभी नहीं पढ़ोगे तो बाद में पछताओगे। ध्यान से सुनो मेरे बच्चों, ज्वारी ऊर्जा। अब ज्वारी ऊर्जा क्या होती है कि जो ज्वार से उत्पन्न हमको मिलती है ज्वारी ऊर्जा, ठीक। इस ऊर्जा का दोहन समुद्र के सकरे मुहाने में बांध का निर्माण करके किया जाता है। कि समुद्र का सकरा जो है एक मुहाने में बांध का निर्माण करते हैं और जिससे जिसमें ज्वार के समय समुद्री पानी एकत्रित हो जाता है। जब ज्वार आता है बहुत तेजी से तो समुद्री पानी क्या होता है, एकत्रित हो जाता है। इसके द्वारा टरबाइन घूमती है। क्या घूमती है? इसके द्वारा टरबाइन घूमती है और जिससे बिजली बनती है। और मैंने आपको बताया भी था कि जब पानी नीचे गिरता है, टरबाइन में गिरता है, टरबाइन घूमती है, जैसे जनरेटर घूमता है, तो उससे क्या बनती है, बिजली बनती है। ठीक। भारत में खंभात की खाड़ी में ज्वारी ऊर्जा की संभावनाएं हैं। भारत में 8000 मेगावाट ज्वारी ऊर्जा निर्माण की क्षमता आंकलित की गई है। यानी इतनी ऊर्जा ज्वारी ऊर्जा होती है जिससे बिजली बनाते हैं। अब अगला है हमारे पास बायोगैस। इसमें बायोगैस क्या होती है समझो, पशुओं से जो गोबर वोबर मिलता है, यानी कि अपशिष्ट या गोबर जो मिलता है, इससे हम इसको ऊर्जा में बदल देते हैं, इसको बायोगैस कहते हैं। इसका उपयोग हम भोजन को पकाने में करते हैं, ठीक, भोजन।
इसका उपयोग हम भोजन को पकाने में करते हैं। भारत में इसकी बड़ी संभावनाएं हैं बायोगैस की, क्योंकि विश्व में सर्वाधिक पशु भारत में ही पाए जाते हैं। भारत में इतने करोड़ घन प्रतिवर्ष बायोगैस उत्पन्न की, की क्षमता है। I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। इसके बाद है कुटीर एवं कुटीर एवं लघु उद्योग में अंतर आपको बताना है कि जो लघु उद्योग होता है और जो कुटीर उद्योग होता है उसमें क्या अंतर होता है, और कुटीर उद्योग के विकास के लिए हमको कुछ सुझाव देने हैं। अब आप क्वेश्चन देख लो कि कितने बार पूछा गया है। बोलो तैयार हो आप? मैं आपसे पूछना चाहता हूं। गुरुजी इकोनॉमिक्स और सिविक्स के क्वेश्चन नहीं है बेटा, हैं क्यों नहीं, इंतजार करो ना। मेरे <laughs> कोई एक बच्चा पूछ रहा है सर जी आपके बचपन का नाम क्या है, बता दूंगा ना तो हंसते हंसते बेटा सारी जितनी नींद आ रही है ना सब चली जाएगी अगर मैंने अपने बचपन का नाम बता दिया। हाँ, मोहल्ले वाले हमको इसी नाम से पुकारते थे। सही में नींद चली जाएगी तुम्हारी, फिर तुम मजाक उड़ाओगे हमारा, इसलिए हम बताएंगे नहीं। चालू चालू इंसान हो तुम बहुत। अंशु चौधरी जी कह रहे हैं कि मैम जी का रिकॉर्ड आपने तोड़ दिया। चलो कुटीर उद्योग नहीं भाई, मैम बेस्ट है भाई, मैम मैम है, है ना, मैम मैम है भाई, बहुत मेहनत करी है मैम आप लोगों के लिए। तो कुटीर उद्योग और लघु उद्योग, देखो कुटीर उद्योग क्या होते हैं कि इन जिन उद्योगों में उत्पाद और सेवाओं का सृजन अपने घर में ही किया जाता है उन्हें हम कुटीर उद्योग कहते हैं। यह उद्योग केवल मानवीय कार्य बल पर आधारित होता है, इसमें किसी मशीन की, किसी यंत्र की, विद्युत की जरूरत नहीं होती। कुटीर उद्योग, हथकरघा कुटीर उद्योग ही तो है, है ना। गांधी जी को चरखा चलाते हुए देखा होगा आपने। लघु उद्योग, इसमें बहुत ज्यादा पैसा की जरूरत लगती है, नाम केवल लघु है, पैसा बहुत ज्यादा लगता है। पांच करोड़ रुपए तक की लागत इसमें लग सकती है, इन्वेस्टमेंट इतना हो सकता है। इसमें बिजली भी चाहिए, यंत्र भी चाहिए, इसमें केवल मानव चाहिए, ठीक। अच्छा, कुटीर उद्योग के विकास के लिए सुझाव। अब क्या सुझाव है देखो, पूंजी की उपलब्धता। भाई देखो, अगर कुटीर उद्योग में सरकार थोड़ा मदद करने लगे, है ना, जैसे सरकार बढ़ावा देने लगे कि घर में चीजों को बनाओ, ठीक, घर में मिट्टी के बर्तन बनाओ, तो सरकार को पूंजी की उपलब्धता पर विशेष ध्यान केंद्रित करना होगा, जिससे कुटीर उद्योगों के विकास में सहायता मिल सके। फिर उसके बाद संसाधनों का प्रयोग, यानी सरकार को स्थानीय संसाधन के प्रयोग पर विशेष बल देना होगा। सरकार को चाहिए होगा कि वो जो स्थानीय संसाधन है उनको थोड़ा और अच्छे से दे सके जनता को।
विद्युतीकरण की अनिवार्यता, यानी कि जो विद्युतीकरण का मतलब समझते हो कि कुटीर उद्योग में बिजली का भी प्रयोग किया जाए। हथकरघा से हाथ से घुमा के हम नहीं धागा बनाएंगे, हम उसमें मोटर लगा देंगे, ठीक। तो इसमें क्या है कि इससे हम आसानी से कम समय में ज्यादा उत्पादन कर सकेंगे। इसके अभाव में कुटीर उद्योगों का विकास संभव नहीं है। अगर विद्युत की, विद्युतीकरण नहीं होगा तो फिर क्या नहीं होगा, इसके अभाव में कुटीर उद्योग अच्छे से नहीं हो पाएगा। समझ गए? स्क्रीनशॉट ले लो। अगला है भारतीय रेलवे के छह महत्वों पर प्रकाश डालिए। भारतीय रेलवे के, है ना, रेलवे बोला गया है तो बच्चों देखो जरा ध्यान से, भारत में रेल परिवहन यातायात का सबसे महत्वपूर्ण साधन है, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण, सबसे बड़ा संसाधन भी है ये, है ना, साधन सॉरी यातायात का। भारत में रेलों के आवागमन ने अब तक आर्थिक विकास में अपनी महत्वपूर्ण उपयोगिता सिद्ध की है। अब इनके कौन से छह बिंदु हैं, एक एक करके समझेंगे। रेल परिवहन के द्वारा औद्योगिक विकास को गति मिली है। औद्योगिक विकास इससे बहुत हुआ है। क्यों? क्योंकि कच्चे माल को उत्पादन केंद्रों तथा निर्मित माल को उत्पादन केंद्रों से वापस केंद्रों में लाने पर मदद मिलती है। यानी पहला पॉइंट यह हुआ कि भैया इससे हम कच्चे माल को एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं और वहां से बना हुआ माल वापस ला सकते हैं। हर बार दिलवाले दुल्हनिया नहीं ले जाएंगे, कभी-कभी कच्चा माल भी लेके जाएंगे यार। हर बार थोड़ी ना दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, ले जाएंगे, ले जाएंगे, ऐसा नहीं है। अभी अभी उसका भी उपयोग लिख देंगे यहाँ दिलवाले भी दुल्हनिया ले जाएंगे, मत परेशान हो। लेकिन कभी-कभी हम रेल परिवहन के द्वारा बहुत औद्योगिक विकास में गति मिली है कि कच्चे माल के उत्पादनों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में मदद मिलती है। दूसरा पॉइंट देखो, रेलवे ने उद्योगों के विकेंद्रीकरण में प्रमुख भूमिका का निर्वाह किया है। कच्चे माल को रेल आसानी से स्रोतों, उत्पादनों केंद्र तक पहुंचा देती है। रेलों के निर्यात को बढ़ावा दिया गया है। निर्यात का मतलब देना दूसरे लोगों को, दूसरे देशों को। रेल, रेल तैयार माल को बड़ी मात्रा में बंदरगाह तक सस्ती दरों में पहुंचा देते हैं। जो रेल होते हैं वो बंदरगाहों तक सस्ते दर में पहुंचा देते हैं, कम पैसे में पहुंचा देते हैं। सोचो जहाज अगर जरूरत लग जाए इसके लिए बहुत समय लगेगा। कृषि उपजों के विकास में भी रेलों का उल्लेखनीय योगदान है। यानी कृषि उपज में कैसे रेलों ने अतिरिक्त उत्पादन को सुदूर क्षेत्रों में पहुंचाने का क्या किया है, कार्य किया है। जो उत्पादन ज्यादा हो रहा है, अब जैसे उत्तर प्रदेश में बहुत ज्यादा गेहूं हो रहा है तो उस गेहूं को अलग-अलग राज्यों में जहां पर गेहूं की कम पैदावार हो रही है पहुंचाना, जिससे आम जनता को सस्ते में उपलब्ध हो जाए। अब सोचो अगर हेलीकॉप्टर से गेहूं लेके जाएंगे, जहाजों से गेहूं लेके जाएंगे तो गेहूं का मूल्य भी तो ज्यादा हो जाएगा, कोई अपने घर से थोड़ी ना दे देगा। तो इतनी बात सभी को समझ में आ गई।
क्लियर हो गया? आगे मेरी बात समझे। चलो नेक्स्ट हमारे पास क्या है, वस्तुओं के उत्पादन और वितरण को सुगम बनाकर रेलवे ने व्यापार को महत्वपूर्ण प्रोत्साहन दिया है। अकाल व बाढ़ या किसी आपदा के समय राहत सामग्री को रेलों के द्वारा पहुंचाया जाता है। तो इतने सारे पॉइंट्स लिख सकते हो, अगर कोई ना आए तो ये भी लिख सकते हो कि दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे में भी रेल का उपयोग हुआ था। वैसे मजाक कर रहे हैं, है ना, पर आप लिख सकते हो कि आम जनता एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंच जाए, इसका भी उपयोग होता है रेलवे में। अरे, अगला है कि संघवाद क्या है। संघवाद क्या है? देखो संघ का मतलब ही होता है कि सेंट्रल, और सेंट्रल में दो चीजें आ रही हैं, अभी देखो ध्यान से समझना। संघवाद संवैधानिक राज संचालन की संचालन की उस प्रवृत्ति का प्रारूप है जिसके अंतर्गत विभिन्न राज्य और संविदा द्वारा एक संघ की स्थापना करते हैं। यानी एक क्या बनाते हैं, संघ बनाते हैं, और इस संविदा के अनुसार एक संघीय सरकार और अनेक राज्य सरकारें संघ की विभिन्न इकाइयां हो जाती हैं। यानी कि जो संघीय सरकार है और अनेक राज्य सरकारें हैं वो संघ की विभिन्न इकाइयां बन जाती हैं। किसके थ्रू? इस संघवाद के थ्रू। क्या-क्या विशेषताएं होती हैं इनके, क्या-क्या लक्षण होते हैं? इस सत्ता का बंटवारा, इसको समझने की कोशिश करना। संविधान स्पष्ट रूप से शक्तियों को तीन स्तर पर बांटती है। कौन-कौन से? केंद्र या संघ सूची, राज्य सूची और तीसरी है समवर्ती सूची। ये इंपॉर्टेंट है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रक्षा को किस सूची में रखा गया है, तो संघ सूची में रखा गया है। आपसे पूछा जा सकता है कि समवर्ती सूची में किसको रखा गया, तो शिक्षा को रखा गया है, है ना। संघ सूची के अंतर्गत देखो यहां से कितने क्वेश्चन बनेंगे। संघ सूची के अंतर्गत क्या-क्या आता है? प्रतिरक्षा यानी कि डिफेंस, किसके अंतर्गत? संघ सूची के अंतर्गत। विदेशी मामले आते हैं संघ सूची के अंतर्गत, यानी कि फॉरेन अफेयर्स आते हैं। बैंकिंग भी आती है संघ के अंदर, संचार भी आता है संघ के अंदर, मुद्रा जैसे राष्ट्रीय महत्व के विषय आते हैं, है ना। संघ सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार केवल केंद्र सरकार को होता है। केंद्र सरकार मतलब भारत का प्रधानमंत्री, है ना। राज्य सूची में कौन-कौन आता है? पुलिस आएगी, व्यापार आएगा, कृषि आएगी। किसमें आएगी? राज्य सूची में। ये पॉइंट नोट कर लो, काम आएंगे सब। राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार केवल राज्य सरकारों को होता है और शिक्षा समवर्ती सूची में आएगी। ये पॉइंट भी नोट कर लेना। अब आता है हमारे पास समवर्ती सूची। इस सूची में शिक्षा है, इस सूची में वन है, इस सूची में मजदूर है। ये संघ, मजदूर संघ एक ही में है, मजदूर संघ।
संघ का मतलब ग्रुप, ऐसे समझ लो, मजदूर संघ, ऐसे विषय आते हैं। इस पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र और राज्य दोनों सरकारों को है। किसको है? केंद्र सरकार को भी है और राज्य सरकार को भी है। शासन की तीन स्तरीय व्यवस्था, संघीय व्यवस्था के अंतर्गत अलग-अलग स्तर की सरकारें एक ही स्तर के नागरिकों पर शासन करती हैं। ठीक, इतने पॉइंट्स आप याद रखोगे। असमान अधिकारों का वितरण, सभी प्रशासनिक इकाइयों को समान अधिकार प्राप्त नहीं होता है, सबको अलग-अलग होता है। ठीक, संघीय व्यवस्था में सबको साथ लेकर चलना होता है, परंतु सभी इकाइयों को बराबर का अधिकार नहीं होता, सबको अलग-अलग अधिकार होता है, सबके अलग-अलग सिस्टम बटे होते हैं। ठीक, इस संघवाद में सरकार की दोनों स्तरों की सहमति, संघीय शासन व्यवस्था में संविधान के मौलिक प्रावधानों का कोई एक स्तर की सरकार अकेले नहीं बदल सकती। यानी कि संघीय शासन व्यवस्था में संविधान के जो मौलिक प्रावधान हैं उनका, उनको कोई एक स्तर की सरकार अकेले नहीं बदल सकती, इसके लिए सबको एक साथ मिलना होगा। यह व्यवस्था भारत में ही है, यहां पर संसद अकेले व्यवस्था में बदलाव नहीं कर सकता, सारे संसदों का अकेले, आ, सारे संसद को मिलना होगा, डिसीजन तब लेना होगा। ठीक, और क्षेत्र अधिकार, संघीय व्यवस्था में संवैधानिक प्रावधानों और कानून के क्रियान्वयन को देखरेख में न्यायपालिका महत्वपूर्ण क्या करती है, भूमिका निभाती है। केंद्र और राज्य सरकारों के बीच शक्तियों के बंटवारे में संबंध में कोई विवाद होने पर फैसला उच्च न्यायालय लेता है। कौन लेता है? हाई कोर्ट लेता है। अगर कोई विवाद हो जाएगा किसके बीच में? केंद्र और राज्य सरकार के शक्तियों के बंटवारे में कोई हो जाएगा तो कौन लेगा डिसीजन? उच्च न्यायालय लेगा, यानी हाई कोर्ट। यहां से आपका बनेगा क्वेश्चन, ठीक है, उच्च न्यायालय लेगा या सर्वोच्च न्यायालय लेगा। बोलो, क्लियर है यहां तक? मुझे नहीं लगता कि यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत होगा। ठीक, कितने क्वेश्चन कर चुके हम लोग? अब देखो, अब यहां से जो क्वेश्चन बचेंगे इनमें आपको बहुत ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये क्वेश्चन हमने मॉडल पेपर में किए थे। तो पांच क्वेश्चन मैं आपको स्क्रीनशॉट लेने का मौका दे दूं, चलेगा? बोलो भैया, क्या मैं पांच क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट दे दूं, चलेगा? हाँ, इसका पीडीएफ ऐप में फ्री में मिलेगा, मैं भी बता दूंगा कि कहां पे मिलेगा, कैसे मिलेगा, जाके ऐप से डाउनलोड कर लेना।
बोलो, स्क्रीनशॉट ले ले दे दे, है ना। देखो अब आता है भारत में महिलाओं के प्रति भेदभाव। अब महिलाओं के प्रति भेदभाव, ये क्वेश्चन तो आपके पेपर में बनना मान के चलो कि तय है। एक क्वेश्चन महिलाओं के प्रति, साक्षरता दर, अनपेड कार्य, ये मैंने एक कराया था आप लोगों को, ट्वेंटी क्वेश्चंस कराए थे, उसमें ऐड था। मजदूरी में अंतर होता है, भेदभाव हो रहा है। लिंग, शिशु लिंगानुपात की 940 महिलाएं हैं, 1000 पुरुष हैं। इसके बाद भारतीय समाज में जाति प्रथा, अभी ये मैंने कल कराया क्वेश्चन, ठीक, जाति प्रथा वाला कराया मैंने क्वेश्चन। फिर उसके बाद है कि लोकतांत्रिक शासन प्रणाली में होने वाले चार लाभ। चार लाभ कौन कौन से हैं? जवाबदेह उत्तरदायी सरकार, पारदर्शिता और निर, निर्णय, वैध सरकार, और उसके बाद आर्थिक वृद्धि, वृद्धि और विकास, असमानता और गरीबी में कमी। यह है लोकतांत्रिक सरकार के लाभ कि अगर लोकतांत्रिक सरकार होगी तो असमानता और गरीबी नहीं हो पाएगी, ठीक है, आपकी आर्थिक वृद्धि और विकास होगा, वैध सरकार होगी, एक ऐसी सरकार बनेगी जिसमें बिना किसी डर के, बिना पक्षपात के लोग अपना डिसीजन ले पाएंगे, ठीक। इसके बाद है तृतीयक क्षेत्र। अब देखो ये एक अच्छा क्वेश्चन है और ये 2023 में आया है। कल आपको याद होगा, कल मैंने आपको प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र समझाया था। प्राथमिक क्षेत्र में वे चीजें आती हैं जो कि उत्पादन का आधार है, जैसे मत्स्य, कृषि, याद करो MCQ कराया था कल मॉडल पेपर में, गुड़, गुड़ वाला जो ऑप्शन था हमारा, ठीक है, तो मत्स्य, कृषि ये प्राथमिक है। द्वितीयक में कौन आता है? द्वितीयक में मैंने बताया था कि जो इस पे आ, इस उत्पादन पे आधारित है, जैसे छोटे छोटे लघु उद्योग। फिर कुछ ऐसी सरकारी चीजें हैं जिनको हम तृतीयक क्षेत्र में लाते हैं। देखो अब ये तृतीयक क्षेत्र क्या होते हैं? जो प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्रों के विकास में मदद करते हैं, जैसे बैंक, वो तृतीयक क्षेत्र में आएगी, ये तृतीयक क्षेत्र में शामिल किया गया है। जैसे परिवहन, भंडारण, संचार, बैंकिंग, ये तृतीयक गतिविधियों के कुछ उदाहरण हैं। यहां से क्वेश्चन आपके पेपर में बन सकता है मुन्ना। चूंकि ये गतिविधियां वस्तुओं के अतिरिक्त सेवाओं का सृजन करती हैं, ठीक, तृतीयक क्षेत्रों को सेवा क्षेत्र कहा जाता है क्योंकि ये हमें सेवा प्रदान करती हैं, ठीक। ये कुछ एग्जाम्पल्स लिखे गए हैं यहाँ पे, इनकी विशेषताएं यहाँ पर हैं। मैंने आपको तृतीयक क्षेत्र का मतलब आपको समझा दिया है, बाकी समझना आसान है। फिर है बहुस्तरीय कंपनियां विभिन्न देशों से उत्पादन प्रक्रिया को एक दूसरे से जोड़ती हैं। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और इसके बाद आता है हमारे पास उपभोक्ता के कुछ अधिकार। ये 2024 का आपका क्वेश्चन बन सकता है।
उपभोक्ता के पांच अधिकार कौन कौन से? सुरक्षा का अधिकार, सूचना पाने का अधिकार, हमने एक दिन मॉडल पेपर में कराया भी था, चुनने का अधिकार और सुनवाई का अधिकार और शिकायतें निपटाने का अधिकार। इतने सारे क्वेश्चंस थे हमारे जो हमने आपको कराए। ठीक है, वापस आते हैं। अब कुछ बच्चे हमारे ऐसे हैं जो मॉडल पेपर के लिए परेशान हैं, तो ध्यान से मेरी बात को समझना। मैंने आप सभी को मानचित्र का एक स्पेशल वीडियो दे रखा है, जिसने भी ये मानचित्र का वीडियो नहीं देखा है, ये बात मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बोली थी, अभी भी मैं बोल रहा हूं कि जिन्होंने भी मानचित्र का वीडियो नहीं देखा है वो सारे के सारे बच्चे इसको जरूर देख लेंगे, मानचित्र का वीडियो। बोलो बच्चे, क्लियर है इतनी बात? दीजिए मैम। आप लोगों के लिए एक छोटी सी शायरी मैं बोलना चाहता हूं। एक बच्चे ने लिखकर भेजा है, कदम थक जाएं पर इरादे थकने मत देना, कदम थक जाएं पर इरादे थकने मत देना, मंजिल की राह में, मंजिल की राह से खुद को भटकने मत देना। और बेस्ट ऑफ लक आप सभी को आपके एग्जाम के लिए, लेकिन अभी हमारा काम खत्म नहीं हुआ है। कल बोर्ड पेपर में किन चीज़ों का ध्यान रखोगे, कितनी देर में आपको पेपर में कौन सा क्वेश्चन हो जाना चाहिए, टाइम मैनेजमेंट क्या होना चाहिए, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, क्या होगा, इसके बारे में कंप्लीट वीडियो सुबह पाँच बजे मिलेगा आपको। तो सुबह पाँच बजे उस वीडियो के लिए इंतजार करना, ठीक है। इंग्लिश के वीडियो, इंग्लिश वाले के पेपर वाले दिन सुबह पाँच बजे आप लोगों को करेक्ट टाइम पर वीडियो इसलिए नहीं मिल पाया था, मैं आपको बता देता हूँ। उस वीडियो को अपलोड करने के लिए मैं रात में तीन बजे तक जगा, पर फिर भी वो वीडियो अपलोड ना हो पाया। मैं फ़ोन को ऐसी जगह पर रख के आया कि वीडियो अपलोड हो जाए। फिर मैं साढ़े चार का अलार्म लगा के सो गया और मेरा फ़ोन में अलार्म बजा तो, पर फ़ोन बेड के नीचे गिर गया था तो पता नहीं चला। फिर उसके बाद मैं पाँच पचास पे उठता हूँ, मैंने देखा, मैं बाहर गया, वीडियो अपलोड किया, तब जाके वो छः बीस पर वीडियो दे पाया था मैं। बट इसमें ऐसा नहीं होगा, इंटरनेट पूरा अवेलेबल है, सारी चीज़ें। और अगर ऐसा हुआ भी तो रात में ही चाहे घर से बाहर जाना पड़े, पर अपलोड करके ज़रूर देंगे, ठीक है। तो फिर से एक बार, कदम थक जाएं पर इरादे थकने मत देना, मंजिल की राह में खुद को भटकने मत देना। अगर पेपर का पैटर्न आपको नहीं पता है तो ये वाला मॉडल पेपर करके जाना, मोस्टली क्वेश्चंस आपको इस मॉडल पेपर से देखने को मिल सकते हैं, ठीक। बाकी क्या आपका टाइम मैनेजमेंट होगा, क्या आपको तैयारी करनी है, कैसे करना है, कल के पेपर कितनी देर में क्या होने वाला है, आपको ऑल द बेस्ट बोलने के लिए कल सवेरे पाँच बजे हम आपको मिलेंगे, ठीक है।
और ये देखकर बहुत अच्छा लग रहा है कि अभी भी हमारे लगभग पचपन सौ बच्चे लाइव हैं। और जब हमने स्टार्ट किया था, देखो रात में बज चुके हैं भाई, अभी बज रहा है लगभग बारह बजने ही वाला है, समझ लो बारह बजने ही वाला है रात का, और पचपन सौ बच्चे अभी भी लाइव हैं। इसका मतलब है कि पढ़ाई जारी है। और खुशखबरी इस बात की है कि अभी इस वीडियो को तीन लाख से ज़्यादा बच्चे इस वीडियो को अभी तक देख चुके हैं, यानी कि तीन लाख वे बच्चे देख चुके हैं इस वीडियो को जिनको चाहत थी, जिनको देखना था। कुछ लोग ऐसे होंगे जो इसको डाउनलोड कर लेंगे अभी क्लास ख़त्म होने के बाद। ठीक बेटा, मैप का वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, मैं बताता हूँ। देखो ये वीडियो पे नीचे क्लिक करोगे ऐसे, ठीक है, एक सेकेंड, देखो इस वीडियो को ऐसे खोलोगे, यहाँ पे देखोगे आप ऐसे, तो यहाँ देखो क्या लिखा है, लिखा हुआ है कि इसका डिस्क्रिप्शन चेक करो, कंप्लीट samajik vigyan लिखा हुआ है, फिर लिखा हुआ है कि complete social science video link. इसके ऊपर ऐसे क्लिक करोगे, जैसे ही क्लिक करोगे देखो आ गया ऐसे। पहला वीडियो मॉडल पेपर है, दूसरा वीडियो दो सौ इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दो सौ लिखा हुआ है उसमें स्पेशल। फिर उसके बाद मानचित्र है, फिर कंप्लीट एसएसटी है, इतिहास है, केवल दो दिन वाला प्लान है, फिर एक मॉडल पेपर है और एक महामैराथन है। ठीक, तुषार दुबे कह रहे हैं गुरुजी एक बार मेरा नाम लेकर आशीर्वाद दे दो। भाई चलो, जो बच्चे अभी तक हैं, अब पाँच हज़ार बच्चों का एक साथ तो नाम लेना पॉसिबल नहीं है, लेकिन फिर भी हम ट्राई करते हैं। Thank you sir, PDF नहीं खुल रहा है, निन्यानवे वाला पेड करना पड़ेगा क्या? नहीं बेटा, अभी अपलोड कहाँ हुआ है पीडीएफ, अभी क्लास खत्म होगी तब अपलोड करेंगे ना उधर। गुरुजी पाँव लागत। <laughs> खुश रहो बेटा। अखंड पांडे, एक बच्चा लिख रहा गुरुजी हमको पॉटी आ रही है, जल्दी से निपट के आओ नहीं तो पेपर छूट जाएगा कल। बदतमीज कहीं। गुरुजी प्रणाम, अपना आशीर्वाद दीजिए। ममता मिश्रा बेटा आशीर्वाद हमारा आपके साथ है, अभिनंदन। दिनेश कुमार, संदीप और गुड नाइट, हमारा नाम ले लो भाई, सब लोग मेरे दिल में हो। सर आंदोलन वाला प्लीज़ बता दो। बेटा आंदोलन बता तो दिया मैंने सारे आज। कौशिकी शर्मा, चलो भाई गुड नाइट सभी को। और आ, कल पेपर दे के आओ, है ना, पेपर दे के आओ। कल कल हम लोग लाइव भी मिलेंगे। कल शाम, कल शाम, कल रात, शाम नहीं, कल शाम सात या आठ, मतलब सात बजे या आठ बजे मैं आप सभी को लाइव मिलूंगा, ठीक है। तो कल हम लोग पूरा निपटा के ऑल द बेस्ट, जाके फोड़ के आना, सुबह वाला वीडियो देख लेना, ठीक है। ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा सुबह वाला, बस पंद्रह मिनट, क्योंकि हमने कुछ छोड़ा नहीं पढ़ाने को। अब सुबह पढ़ा के व्यूज़ थोड़ी ना बटोरना है, बस आपको all best, all the best बोलना है, ठीक है। Thank you, bye, take care. और हाँ, जानकारी पूरी देंगे कि कॉपी कैसे लिखो, टाइम मैनेजमेंट क्या होना चाहिए, है ना, ये सारी जानकारी कल सुबह। Okay, bye.